तो लास्ट क्लास हम लोगों ने बेसिक कॉन्सेप्ट ख़त्म किया था, जिसमें से एक दो पॉइंट जो हम लोगों ने चेक किया था उसमें से वो था हमारा क्या कहते हैं स्वैप पॉइंट। स्वैप पॉइंट क्या होता है बता सकते हैं? हाँ जी, जो फॉरवर्ड रेट और स्पॉट रेट के बीच के जो डिफरेंस है, अगर ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में हो तो क्या होता है? जैसे मान लीजिए अगर स्वैप पॉइंट कहीं पे ये दिया गया हो कि ये 50 है और ये 70 है, ये नॉर्मली पॉइंट्स के टर्म में होते हैं, पैसे के टर्म में भी हो सकते हैं, यानी कि फ्रैक्शनल यूनिट के टर्म में भी हो सकता है। इस ये क्या चीज़ों को बताता है? प्रीमियम को। और अगर कहीं पे ऐसे आ जाए 60 और 40 तो ये क्या चीज़ों को बताता है? डिस्काउंट को। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो फॉरवर्ड रेट की जो स्प्रेड होता है वो हमेशा ज़्यादा होता है। फॉरवर्ड रेट की स्प्रेड ज़्यादा होने की वजह से निगेटिव वैल्यू जब होगा, क्योंकि उसकी फॉरवर्ड रेट की स्प्रेड ज़्यादा होने की वजह से आस्क रेट का डिफरेंस हमेशा बढ़ा जाता है। किससे? बिड रेट से। और ये वैल्यू भी बड़ा है, ये वैल्यू बड़ा है एक ही केस में हो सकता है जब ये क्या हो बताइए, निगेटिव, क्योंकि 40 बड़ा है किससे? 60 से, क्योंकि फॉरवर्ड रेट की स्प्रेड ज़्यादा है। आप मुझे बताइए 40 बड़ा कौन सी केस में हो सकता है? जब ये क्या हो बताइए, निगेटिव 40 और निगेटिव 60 हो तभी पॉसिबल है। इसका मतलब ये आपका डिस्काउंट ही हो सकता है, कुछ और नहीं हो सकता है। वैसे इसमें पीछे बहुत सारा डिस्प्यूट था, बट उस डिस्प्यूट को मुझे डील करने की ज़रूरत नहीं पड़ा है, क्योंकि अभी जो स्टडी मैट इशू किया है नवंबर 2023 की, उस स्टडी मैट में डिस्प्यूट को इंस्टीट्यूट ने क्या कर लिया, अपने आप को करेक्शन कर लिया, ठीक है। नहीं तो पिछले पाँच साल से एक डिस्प्यूट को लेके चलने, पाँच साल क्या सात आठ दस सात आठ साल से इस डिस्प्यूट को लेके चलना पड़ा था, 2011 से। अभी कितने पे हम लोग, 24, कितने साल, 13 ईयर से ये डिस्प्यूट मुझे लेके चलना पड़ता था, डिस्क्लेमर बार बार लिखवाना पड़ता था। लेकिन ठीक है, कम से कम अभी के स्टडी मैट में करेक्शन कर लिया है तो कम से कम हमारा कुछ टाइम सेव हो गया, नहीं तो डिस्प्यूट में ही मेरा चला जाता 15-20 मिनट। मैं बोलता रहा हूँ अगर इंस्टीट्यूट डिस्प्यूट को ख़त्म कर ले, अपने सारे के सारे मिस्टेक्स ख़त्म कर ले, हमारे 25% लेक्चर्स की जो टाइमिंग है ना सेव हो जाता है। 25% यानी कि हमारे जो जितने भी ड्यूरेशन जाएंगे लेक्चर का, समझ के चलना, उसमें 25% टाइम हमारा किसमें वेस्ट होता है। वो मेरा कोई मजबूरी है वो, क्योंकि हम अनसिस्टमेटिक रिस्क को ही क्या कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते, सिस्टमेटिक रिस्क तो हम रिड्यूस कर नहीं सकते। तो वो जो अनसिस्टमेटिक को रिड्यूस करने में, रिस्क को रिड्यूस करने में हमारे 25% टाइम वेस्ट होता है। बट क्या करें, इसके वो बिना कुछ आगे बढ़ नहीं सकते, तो कॉन्फिडेंस ही नहीं आएगा कभी। तो चलो कम से कम इसमें तो टाइम सेव हुई, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने अपने डिस्प्यूट को क्या करा, ठीक किया। चलिए फिर उसके बाद हमने कुछ प्रीमियम डिस्काउंट की बात कर रहे थे, परसेंटेज प्रीमियम डिस्काउंट। याद रखना परसेंटेज प्रीमियम डिस्काउंट जब भी निकालना हो, अगर वो बेस करेंसी वाले पे निकालना हो तो हम लोग क्या करेंगे, forward minus spot divided by spot multiply by hundred. लेकिन परसेंटेज प्रीमियम डिस्काउंट हमेशा एनुअल निकालते हैं, इसलिए डिवाइडेड बाय क्या करोगे, जितना पीरियड दिया होगा इस तरीके से जाओगे। अगर आप प्राइस करेंसी का प्रीमियम डिस्काउंट निकालना है तो spot minus forward divided by forward multiply by hundred और मल्टीप्लाई बाय क्या करोगे, ट्वेल्व डिवाइडेड बाय जितना पीरियड है उसके हिसाब से जा सकते हो। अगर आपको कभी परसेंटेज प्रीमियम डिस्काउंट दिया गया हो तो आप एक चीज़ याद रखना, परसेंटेज प्रीमियम का अमाउंट जो क्वांटिटी जो रेट होगा वो हमेशा क्या होगा बताइएगा, परसेंटेज प्रीमियम जाता है कहाँ से, लोअर वैल्यू बेस से, ये हाई परसेंटेज आएगा हर केस में, जबकि परसेंटेज डिस्काउंट जो आएगा वो सेम एक्सचेंज रेट में जो दूसरे करेंसी के लिए होगा, क्योंकि एक करेंसी अगर वन करेंसी अगर प्रीमियम पे है तो अनदर करेंसी किस पे होगा बताइए, डिस्काउंट पे। लेकिन उसकी डिस्काउंट की जो परसेंटेज होगा ना, एक चेक करना आप, हमेशा छोटा परसेंटेज दिखेगा, क्योंकि डिस्काउंट आता है हायर वैल्यू बेस से, बड़ा वैल्यू यूज करूँगा तो हमेशा आपका परसेंटेज क्या आएगा, आपका छोटा आएगा। लेकिन इंस्टीट्यूट क्या करता है, बहुत अभी रिसेंट पास्ट में, पहले तो नहीं करते थे, लेकिन रिसेंट पास्ट में क्या किया है, इन दोनों को इक्वल यूज करना शुरू किया है, जो कि अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन है, एक्यूरेट कैलकुलेशन ये नहीं है। हमने आपको क्या बताया कि मान लीजिए अगर डॉलर प्रीमियम पे है और डॉलर वन का रेट चल रहा है, मान लीजिए मलेशियन रिंगिट का समथिंग समथिंग दे रखा है। अब इस केस में चार कंडीशन बन सकता है, या तो डॉलर प्रीमियम पे होंगे, या तो डॉलर डिस्काउंट पे होंगे, या तो आपका मलेशियन रिंगिट प्रीमियम पे होंगे, या मलेशियन रिंगिट क्या होगा बताइए, डिस्काउंट पे होंगे। आपको बता दूँ चारों केस में अगर सेम परसेंटेज रख दोगे तब भी आपका जो रेट आएगा ना फ्यूचर का वो सेम नहीं आते हैं। लेकिन हम लोग क्या कर लेते हैं, डॉलर के प्रीमियम अगर फाइव परसेंट है और मलेशियन रिंगिट का प्रीमियम भी, अ, डिस्काउंट हम लोग क्या अज्यूम कर लेते हैं बताइए, ये हम अज्यूम कर लेते हैं फाइव परसेंट। तो अगर ऐसा केस अगर बन गया तो आपको दो रेट जो होगा दो कंडीशन में सेम एक्सचेंज रेट फॉरकास्ट करके लाओगे आप। चाइनीज बोला मैंने अभी, मैं कह रहा हूँ इंस्टीट्यूट क्या कर रहा है, करने लगा है अभी रिसेंट पास्ट में डॉलर के प्रीमियम को मलेशियन रिंगिट का डिस्काउंट अज्यूम करने लगा है। इसका मतलब अगर ये फाइव परसेंट प्रीमियम पे तो इसको भी क्या बोलते हैं बताइए, फाइव परसेंट डिस्काउंट पे। तो अगर ऐसा कंडीशन कभी अगर आएगा, इक्वल कर देते हो उसको, ये और ये इक्वल करके एक्सचेंज रेट निकालते हो। कैसे एडजस्टमेंट करेंगे जब क्वेश्चन में पहुँचेंगे तो बताएँगे आपको। अभी के केस में बता दूँ कि अगर डॉलर प्रीमियम पे जा रहे हैं तो क्या करते हैं फटाफट रेट निकालने के लिए, अगर डॉलर प्रीमियम पे है तो मलेशियन रिंगिट की क्वांटिटी बढ़ा दो, अगर डॉलर डिस्काउंट पे है मलेशियन रिंगिट की क्वांटिटी घटा दो, अगर मलेशियन रिंगिट प्रीमियम पे है डॉलर की क्वांटिटी बढ़ा दो। कितने परसेंट, फाइव परसेंट, क्योंकि उसकी प्राइस बढ़ेगी ना, तो उसकी प्राइस किसमें होगा, ये वाले होगा। तो आपको क्या करना है, one plus point zero five, मान लीजिए अगर ये फाइव परसेंट पे है तो, लेकिन अल्टीमेटली रेट जो निकालना है वो तो एक डॉलर का निकालना है, तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा बताइए, ये अमाउंट इधर जाके डिवाइड हो जाएँगे तो आपका क्या बनेगा, ये डिवाइड हो जाएगा वन प्लस पॉइंट जीरो फाइव। यानी कि हमने क्या बोला था, प्राइस करेंसी का प्रीमियम डिस्काउंट निकालना है तो आप क्या कर दो, डिवाइड कर दो वन प्लस प्रीमियम से या वन माइनस डिस्काउंट से, ठीक है। क्योंकि डिस्काउंट पे अगर मान लीजिए फाइव परसेंट डिस्काउंट पे कोई चीज तो पांच परसेंट घटाना है, मतलब one minus point zero five करना है, याद रखिएगा ना, यानी कि नाइन्टी फाइव परसेंट से आपको क्या करना है, इसमें डिवाइड करना है, क्योंकि ये हमारे लिए क्या बताइए प्राइस करेंसी है, तो इसमें नाइन्टी फाइव परसेंट से डिवाइड कर दोगे तो आपका जो रेट है वो एक्यूरेट वाले आएँगे। लेकिन जब अप्रॉक्सीमेट निकालना है तो देख लेंगे कैसे करना है। ये इतना ही पढ़ा था हम लोग लास्ट क्लास में और कुछ क्वेश्चन सॉल्व किया था। हम एक काम करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, अगला कॉन्सेप्ट आते हैं हमारा interest rate parity theory.
और एक है purchasing power parity. Okay, interest rate parity theory क्या कहते हैं, ध्यान से सुनिएगा। ये कहते हैं कि दो कंट्री के जो इंटरेस्ट रेट होता है, सॉरी एक्सचेंज रेट होते हैं ना, वो इंटरेस्ट रेट पे डिपेंड करता है। क्या बोला मैंने अभी? दो कंट्री के जो एक्सचेंज रेट है, दो कंट्री के जो एक्सचेंज रेट है वो किस पे डिपेंड करता है? इंटरेस्ट रेट पे। अच्छा, यानी कि सबसे पहले हम लोग अभी देखने जा रहे हैं, ये रहा हमारा interest rate parity theory. Parity theory एक चीज कहता है कि देखिए, पैरिटी थियरी ये कहता है कि मान लीजिए इंडिया का इंटरेस्ट रेट, बोलो जब भी मैं बोलूँ कि इंडिया में इंटरेस्ट रेट क्या चल रहा है तो कौन सी इंटरेस्ट रेट बताओगे? इन्फ्लेशन के साथ एडजस्टेड, बट उसका नाम क्या है? जो इंडिया में इंटरेस्ट रेट जो इन्फ्लेशन को एडजस्ट करके जो चलते हैं उस रेट का नाम क्या है? हाँ जी, वो तो इन्फ्लेशन है। सीपीआई जो है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, वो तो किस चीज को इंडिकेट करता है? इन्फ्लेशन को। हमने ज्यादा डील नहीं किया, आपके नोट्स में लिखा होगा कहीं पे कि जब भी अगर कंट्री में इन्फ्लेशन मेजर करना हो तो हम लोग इन्फ्लेशन कैसे मेजर करेंगे, महँगाई कैसे मेजर करेंगे, महँगाई कैसे मेजर करेंगे? कैलकुलेटर महँगा हो गया तो क्या महँगाई बहुत ज्यादा है? टोमेटो पहुँच गया दो सौ रुपये तो महँगाई बहुत ज्यादा है। मैंने डील नहीं किया था इन सारे चीज़ों को, बट नोट्स में आपको लिखा हुआ था, थोड़ा सा टाइम कम था इसलिए हमने उन चीज़ों, मुझे लगा कि ये बेसिक चीज़ें जो आप लोग जानते होंगे, अगर नोट्स पढ़े होंगे तो आपको पता चल गया होगा। एक टोमेटो महँगा हो गया तो इन्फ्लेशन ज़्यादा नहीं कह सकते, महँगाई दर ज़्यादा नहीं कह सकते, क्योंकि सिर्फ टोमेटो हमारे महँगाई को नहीं बताएगा। मान लीजिए टोमेटो महँगा हो गया, सब्जी सस्ता है, दाल सस्ता है, चावल सस्ता है, तो फिर कैसे महँगाई हो गया? इसका मतलब क्या बनाते हैं हम लोग? एक ग्रुप बनाते हैं, और वो ग्रुप अगर रिटेल मार्केट से हो तो उसको बोलते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। इंडेक्स हमेशा ग्रुप ऑफ द कमोडिटीज है, वहां पे कुछ कमोडिटी का ग्रुप बना दिया, उससे हम लोग क्या डिसाइड करते हैं? महँगाई दर, इन्फ्लेशन। अगर ग्रुप की वैल्यू बढ़ गई, मान लीजिए हमने अपने ग्रुप में तीन चार चीज रख दिया, ठीक है जी, हमने इस अपने ग्रुप में क्या कर दिया, तीन चार चीज रख दिए, कोई चीज सस्ता हुआ, कोई चीज महँगा हुआ, तो हम इससे डिसाइड नहीं करेंगे। ग्रुप की वैल्यू अगर बढ़ी, मान लीजिए पूरे ग्रुप की वैल्यू पहले हंड्रेड था, अब इस ग्रुप का वैल्यू हंड्रेड फाइव हो चुका है, मतलब ये सारे सामान फाइव परसेंट महँगा हो गया। इन्फ्लेशन कितना बताइए? फाइव परसेंट। और ये मेजर कहाँ से करते हैं? सीपीआई से। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स या डब्ल्यूपीआई जो होते हैं, होलसेल प्राइस इंडेक्स, ये होलसेल मार्केट का ये महँगाई दर बताता है और ये रिटेल मार्केट यानी कि कंज्यूमर गुड्स को बताता है। तो ये क्या है? इंडेक्स होता है। इंडेक्स हमेशा ग्रुप ऑफ द समथिंग होता है, वो इन्फ्लेशन को मेजर करने के लिए था। समझ में आ गया? जब भी अगर आज देखने जाओगे कि इंडिया में इन्फ्लेशन कितना है तो आपको क्या देखना पड़ेगा? सीपीआई का रेट कितना, कंज्यूमर प्राइस कितना बढ़ा है। समझ में आ गया? इंडेक्स का वैल्यू कितना बढ़ा है। जैसे मार्केट में क्या हुआ ये देखने जाता है हम लोग, तो कभी भी एक स्टॉक रिलायंस के साथ क्या हुआ, एचडीएफसी के साथ क्या हुआ, वो नहीं देखने जाते हम लोग। क्या देखने जाते? निफ्टी सेंसेक्स, क्योंकि वो क्या है बताइए, ग्रुप बनाया गया, फिफ्टी कंपनी का ग्रुप बना दिया नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से, तो बन गया निफ्टी।
बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के जितने भी कंपनी लिस्टेड है उसमें से थर्टी कंपनी को सिलेक्ट कर लिया तो क्या बन गया सेंसेक्स। सेंसेक्स चल रहा है, सेंसेक्स की वैल्यू अलग दिखता है, निफ्टी की वैल्यू अलग दिखता है। वो क्यों दिखता है वो स्टॉक मार्केट जब इससे बात कराएंगे तो आपको वहां पे बताएंगे, अब यहाँ पे उस पर डिस्कशन ना करें। हम ये बात कर रहे थे कि इंडिया की इंटरेस्ट रेट की। आपने ये तो बोला कि इन्फ्लेशन एडजस्टेड इंटरेस्ट रेट देखेंगे, लेकिन इंडिया में इन्फ्लेशन को एडजस्ट किया हुआ इंटरेस्ट रेट कौन सी इंटरेस्ट रेट है? आरबीआई जो देता है। आरबीआई कौन सी रेट करके देते हैं हमें? नहीं, एडजस्ट करके कौन सी रेट कोट करता है? रेपो रेट। लेकिन रेपो रेट जो होते हैं वो बैंक टू आरबीआई के लिए अप्लाई होता है, वो रिटेलर के लिए अप्लाई नहीं होते कभी भी। आप जाओगे एफडी का रेट अगर एफडी करने तो आप देखना रेपो रेट से ज्यादा ही मिलेगा आपको। तो क्यों ज्यादा मिल रहा है? हमें जब भी कभी बोला जाए इंडिया में क्या इंटरेस्ट रेट चल रहे हैं तो किसी बैंक का लोन रेट नहीं बोलोगे, किसी बैंक का डिपॉजिट रेट नहीं बोलोगे, रेपो रेट नहीं बोलोगे, रिवर्स रेपो रेट नहीं बोलोगे, कोई भी रेट नहीं बोलोगे, ट्रेजरी बिल का रेट बोलोगे। क्या बोलोगे? T bill. T bill क्या है बताइए? ट्रेजरी बिल जो आरबीआई इशू करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ पे, और ये आपका रिस्क फ्री रेट की तरह ट्रीट किया जाता है। और आपको बता दूं ट्रेजरी बिल का जो रेट होता है वो नॉर्मली आपको एफडी रेट के इक्वल आपको मिलेंगे। समझ में आ गया? तो जैसे आज अगर मैं पहुंचू, ट्रेजरी बिल कहाँ ट्रेड होते हैं मार्केट में? होता है मनी मार्केट में। कहाँ ट्रेड होता है? मनी मार्केट में। याद रखना मनी मार्केट जो है वो शॉर्ट टर्म की जो जितने भी सिक्योरिटीज होते हैं जिस मार्केट में ट्रेड होता है वो हमारे लिए क्या है? Money market. जैसे आप स्टॉक एक्सचेंज में गए कोई चीज खरीदने बेचने, इसको बोलते हैं कैपिटल मार्केट। ठीक है, तो ट्रेजरी बिल मनी मार्केट में ट्रेड होती है। अब ये देखिए T bill rate in India, तो अब इसमें क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट पीरियड का रेट आएगा इसमें। ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट पीरियड का रेट आता है क्योंकि ट्रेजरी बिल जो होते हैं 91 डेज के पीरियड के लिए इशू किया जा सकता है कम से कम, और ज्यादा से ज्यादा वन ईयर नहीं बोलते, 364 डेज बोलते। मिनिमम 91 डेज, थ्री वन नहीं, थ्री मंथ नहीं बोलेंगे, कितना बोलेंगे हम लोग? 91 डेज। और उधर क्या कहते हैं मैक्सिमम जो जाता है 364 डेज, इससे ज्यादा का टी बिल इशू नहीं होता है। ट्रेजरी बिल क्या है? आरबीआई इशू करते हैं, यानी कि सेंट्रल बैंक इशू करते हैं। यूएस का ट्रेजरी बिल कौन इशू करेगा? वहां के सेंट्रल बैंक, फेडरल रिजर्व, है ना। तो treasury bill central government issue करते हैं गवर्नमेंट के बिहाफ पे, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं, सेंट्रल बैंक इशू करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ पे, और वो उस कंट्री का रिस्क फ्री रेट की तरह ट्रीट किया जाता है। और वो जो आपका रिस्क फ्री रेट होते हैं वो इन्फ्लेशन इंक्लूड करता है। अगर जब भी किसी कंट्री का देखना आपकी जितना इन्फ्लेशन होगा ना उससे ज्यादा ही आपको टी बिल का रेट मिलेगा। समझ में आ गया? मान लीजिए इन्फ्लेशन फाइव परसेंट है तो आपको टी बिल का रेट अगर आपको सेवन परसेंट मिल रहा है, मतलब two percent pure time value है टाइम बीतने की वजह से, और फाइव परसेंट उसके अंदर इन्फ्लेशन है।
समझ में आ गया बात? तो जो प्योर टाइम वैल्यू है तो उसको हम लोग रियल रेट बोलते हैं, प्योर टाइम वैल्यू। जैसे मान लीजिए इंडिया में रियल रेट, रियल रेट है 2% और 5% का इन्फ्लेशन, इसका मतलब 7% के अराउंड क्या होना चाहिए, अराउंड होना चाहिए। ये एक्यूरेट कैलकुलेशन नहीं था जो मैंने बोला है अभी, एक्यूरेट करना सिखाऊँगा। International Fisher effect, I F E Fisher ने कुछ फॉर्मूला दे रखा है, उसके थ्रू मोटा मोटा समझ सकते हो। जैसे अभी मैंने बोला एक्यूरेटली अगर चेक करोगे तो डॉलर अगर 5% प्रीमियम पे है तो रूपी 5% से कम रेट से डिस्काउंट पे जा रहा होगा, लेकिन मोटा मोटा क्या बोल सकते 5% पे। एग्जैक्टली वैसे देखो आप, अगर इन्फ्लेशन 5% है और रियल रेट अगर 2% है तो गवर्नमेंट की जो ट्रेजरी बिल का रेट होगा कितने के आसपास दिखना चाहिए, 7। लेकिन जब एक्यूरेटली कैलकुलेशन करूँगा तो 7 पॉइंट समथिंग आएगा। वो कैसे होगा वो हम बताएँगे अभी आपको, तो इसलिए उधर मत जाए। यानी कि जो टी बिल रेट होता है वो किसको इंक्लूड करता है, इन्फ्लेशन को इंक्लूड करता है। तो जब भी इंडिया में क्या रेट चल रहा है तो क्या बोलोगे, टी बिल का रेट। अभी देखिए टी बिल का रेट कुछ यहाँ पे दिख रहा है, ट्रेजरी बिल ओवर 31 डेज, यानी कि पीछे देखा जाए तो ये मोटा मोटा 7.19% का रेट आपको यहाँ पे दिखा रहा है। ये ना ट्रेजरी बिल्स ये 7.19 बोलो क्या है, परसेंटेज होगा। चलो कोई नहीं, आगे बढ़ के दिखा देते कहीं पे। रेट नहीं लिखा, ये रहा 6.94% कुछ आ रहा था, ये देखो, अच्छा वो कुछ और था, ये रहा 182 days treasury bill rate reported 7.155% per annum in December 2023। वो कितने दिन वाले ट्रेजरी बिल था, 182 डेज। तो मैंने बोला ये वेरी करता है, छोटे पीरियड के टी बिल का रेट छोटा होता है, बड़े पीरियड के टी बिल का रेट बड़ा मिलेगा। अब वो सब क्या है वो आगे के आगे के चैप्टर में बताएँगे। Interest rate risk management chapter में ये सब पढ़ना है आपको, ठीक है, कि छोटे पीरियड के जो भी इंटरेस्ट रेट होता है छोटा होता है, पीरियड लंबा करते जाओ इंटरेस्ट रेट बढ़ता जाता है, लंबा पीरियड में इंटरेस्ट रेट बढ़ता है। अगर 3 मंथ की जो इंटरेस्ट रेट होगी, अभी जाओ ना एफडी करने, 3 मंथ का एफडी करो इंटरेस्ट रेट छोटा, 6 मंथ का एफडी करो इंटरेस्ट रेट बड़ा, तो ये चलते रहते हैं। ये नॉर्मल रूल है मार्केट की। ट्रेजरी बिल का पीरियड कम कर देना, कितना, 10 डेज कर दे, 10 डेज का ट्रेजरी बिल, टी 10 डेज का ट्रेजरी बिल। अभी तो बोला, ध्यान नहीं दे रहे हो आप लोग, 91 डेज से नीचे का ट्रेजरी बिल नहीं हो सकता है, 364 डेज से ज्यादा का ट्रेजरी बिल नहीं हो सकता है, वो पीरियड फिक्स है उसकी। हाँ, बीच में आपको 182 डेज मतलब उसके बीच वाले कम कम हो, कुछ कुछ हो सकते, तो 91 डेज होगा। यहाँ पे कितने दिन का चल रहा है बताइए, 182 डेज, ओके।
91 मल्टीप्लाई बाई 2 कितना हो गया बताइए? 182 डेज मल्टीप्लाई बाई 2 364 डेज, वो 91 के उसमें चलता है वो। हाँ जी, 91 के मल्टीपल में चलता है ये। समझ में आ गया बात? तो वन थ्री सिक्सटी फोर डेज का ट्रेजरी बिल मिल सकते हैं, 182 डेज का ट्रेजरी बिल मिल सकते हैं। तो ये कह रहा है कि अभी दिसंबर में कितने पे आए बताइए? 7.155%। इन्फ्लेशन जाके चेक करना है, इससे नीचे मिलेगा आपको हर टाइम, हर टाइम, क्योंकि इन्फ्लेशन इंक्लूड होकर रिस्क फ्री आता है, जो भी होगा बिल्कुल। तो यानी कि 7.155% क्लियर यहाँ तक। वैसे इसमें स्क्रीनशॉट दिया होगा, इसमें जो हमने जिस टाइम नोट्स बनाए होंगे इसमें कहीं ना कहीं मिलेगा। अब कहाँ मिलेगा छोड़ो उसको, तो हो सकता है वहां पे कुछ और रेट होगा। समझ में आ गया? कहीं पे मिलेगा आपको, जहां मिलेगा वो देख लेंगे हम कितना परसेंट, क्योंकि जहां पे हम लॉजिकली उसको एक्सप्लेन कर रहे होंगे ना रियल लाइफ एग्जाम्पल से, तब ये सारा चीज दिया होगा, उसमें स्क्रीनशॉट ले रखा होगा। ठीक है, अभी हम लोग 7% मोटा मोटा देख ले। चलो एक काम करते हैं, ट्रेजरी बिल इंडिया का आ गया, हम एक काम करते हैं इन्फ्लेशन भी देख लेते हैं। चलो इन्फ्लेशन भी, हाँ, क्योंकि अगले जस्ट आज ही पढ़ेंगे इन्फ्लेशन का भी पैरिटी, तो सारा कुछ यही निपटा लेते हैं। इन्फ्लेशन देखना है तो आपको देखना पड़ेगा सीपीआई इन इंडिया। चलो अभी जो डेटा आएगा हमारे पास दिसंबर 2023 का ही मिलेगा, जनवरी का तो मिलेगा नहीं। तो हमने लिख दिया कि सीपीआई कितना चल रहा है। तो कह रहे कि देखिए मैंने तो सीपीआई सर्च किया है, ऊपर क्या लिख के दे रहे हैं बताइए। यही होता है कि ये चीज आपको पता होगा तो इमीडिएटली डेटा मिल जाएगा, कुछ अंदर जाने की जरूरत नहीं, किसी वेबसाइट पर पढ़ने की जरूरत नहीं, वो पहले ही देता है। गूगल इतना इंटेलिजेंट है, वो हमें जो चीज चाहिए वो पहले सबसे पहले टॉप में समराइज करके देता है। India's retail inflation surge to 5.69% December 2023। इसका मतलब इंटरेस्ट रेट कितना चल रहा था? 7.15 मान ले, चलो 2 मान लेते हैं, 7.2 माइनस 5.7, मोटा मोटा आपका 1.5% का रियल इंटरेस्ट रेट चल रहा है इंडिया में। 1.5% का रियल रेट, मैं फिर से कैलकुलेशन कर रहा हूं, ये मोटा मोटा कैलकुलेशन है, एक्यूरेट नहीं है, पर ये मत बोल देना कि सर आपने तो ऐसे बोल दिया था, हम कैलकुलेशन ऐसे करें। ये मोटा मोटा कि कभी किसी को बोलना हो अगर अप्रोक्सीमेट टर्म में, तो अप्रोक्सीमेट टर्म में बोलेंगे 1.5% रियल इंटरेस्ट है, जिसमें से 5.7% का इन्फ्लेशन ऐड करने के बाद आज टी बिल का रेट कितना चल रहा है, 7.2 के अराउंड चल रहा है। ठीक है, चलिए ये किसकी कहानी थी? इंडिया की। अब हम पैरिटी पढ़ रहे हैं ना, तो किसके साथ चेक करना पड़ेगा? यूएस के साथ, किसी और के साथ भी करना पड़ेगा। तो चलो अभी तो यूएस के साथ ही कंपैरिजन कर लेते हैं अपने आप को। चलिए, तो सीपीआई इन इंडिया बोला था, हम अब सीपीआई कहाँ का ढूंढ ले बताओ? यूएसए का। तो सीपीआई यूएसए का हम लोग चेक करते हैं दिसंबर 2023 का। ठीक है, मिलेगा क्या? हाँ जी, कह रहे कि देखिए inflation as measured by consumer price index rose 0.3% in December and by 3% 2023। उसी का होगा शायद, क्योंकि हमने यूएस लिखा है तो उसी का होना चाहिए ना।
अच्छा कोई बात नहीं, चल गया, कोई इशू नहीं है, ठीक है। ये ले, ये इस पे कर दिया। कहते हैं कि देखिए 3.4% उसी का डेटा होगा, ठीक है। व्हाइट हाउस देख रहे हो ना, इसी गवर्नमेंट के डेटा से उठा रखा है ना, यानी कि उन्हीं का होगा 3.4। अब क्योंकि वहाँ दिख नहीं रहा है तो ये मत समझना किसी और का है। देखो ना वेबसाइट कौन सी उठा रखा है इसने, ठीक है, व्हाइट हाउस तो उसी का है नहीं है। तो 3.4% पे पहुँचा है, बट ये बढ़ने की बात कर रहा है जी, बाई लिखा है December and by 3.5% 2023, by मतलब इंक्रीज बाई बोल रहा है ये, मतलब इन्फ्लेशन कुछ और है। मैं अंदर नहीं जाना चाह रहा, अंदर में इतने सारे कुछ आएगा थोड़ा ना पढ़ने जाऊँगा मैं, मेरे को जो भी मिलेगा ऊपर। रोज 3.4% यानी कि बढ़ने की बात कर रहा है बार बार, ये 3.5% बढ़ा है तो भाई बढ़ के कहाँ पहुँचा है, हद है भाई। हाँ जी, ये कुछ कह रहा है कि नवंबर एंड 6.4% at the beginning of 2023, meanwhile the, क्योंकि इन्फ्लेशन ज़्यादा है वहाँ के अभी, अभी तो जाके जो है ना एक साल से डेढ़ दो साल से जो है ना इंटरेस्ट बिल्कुल चेंज नहीं हुई है। सीपीआई ईयर ऑन ईयर जो दे रहा है आपका 2023 पॉइंट शेयर वही है, increase to 3.4% in December from 3.1, और वहाँ भी था भी ना बढ़ा था, वो लैंग्वेज गलत लिखा था क्योंकि 0.3% बढ़ने के बाद इतने पे जाना चाहिए तो बाई नहीं लिखना चाहिए 3.4 से। ओके ठीक है, 3.4 के अराउंड, यानी कि मोटा मोटा हम कह सकते हैं यूएस में कितना चल रहा है बताइए। अच्छा वहाँ का टी बिल रेट भी तो चाहिए, कहाँ का, यूएस का हमें टी बिल रेट भी चाहिए। चलो तो अब हमें चाहिए T bill rate, T bill rate in US. चलिए तो हम लोग पहुँचते हैं ट्रेजरी बिल का रेट वहाँ पे जो चल रहा है, देखो कितने के आसपास चल रहा है। 1 मंथ ट्रेजरी बिल रेट जो आपका चल रहा है 5.5 के अराउंड, यानी कि 1 ईयर ट्रेजरी बिल जो भी है। पीछे का मैं नहीं जाना है, पीछे का आपको कुछ माइनस वगैरह दिखा रहा होगा, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। अभी जो चल रहा है कितने का बताइए, मोटा मोटा 5.5 के अराउंड। चलो तो इसको हम लोग यहाँ पे समराइज करते हैं। यूएस में क्या चल रहा है बताइए, यूएस के टी बिल रेट लेते हैं जो कि मोटा मोटा कितना चल रहा है 5.5%, यहाँ पे कितना चल रहा है 7.2 है, चलो 7% कर लेते हैं, ठीक है। ये हो गया टी बिल का रेट। सीपीआई यानी कि इन्फ्लेशन की जो रेट चल रहे थे इधर चल रहे हैं हमारा 5.7% के अराउंड, और उधर जो सीपीआई चल रहे हैं आपका मोटा मोटा 3.5 के अराउंड, मोटा मोटा रखेंगे, ठीक है। चलो 3.4 ही रख लो, कोई बात नहीं। हाँ जी, तो एक चीज देखना, उनका रेट अगर इन्फ्लेशन कम है तो उसने अपने वाले पे, किस पे, उन्होंने अपने रियल पे कितना ऐड किया, 3.4, तो कहाँ पहुँचा उसका? रिस्क फ्री रेट पे। तो 5.5 माइनस 3.4 अगर चेक करें तो मोटा मोटा 2% वहाँ का रियल रेट हमें चेक कर रहा है, और यहाँ पे हमें जो है रियल रेट अप्रॉक्सीमेटली कितना दिख रहा था, 1.5% के अराउंड। वैसे रियल रेट नॉर्मली वही डेढ़ दो परसेंट के आसपास हर कंट्री का आपको मिलता है रियल रेट, जिसमें इन्फ्लेशन को हटा देते, एक्सक्लूड करते, तो रियल रेट होता है वो। इन्फ्लेशन हटा दे अगर किसी इंटरेस्ट रेट में तो क्या बोलते हैं उसको, रियल रेट, और इन्फ्लेशन डाल दे तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग? अभी फिलहाल तो टी बिल बोलो, बाद में हम बदलेंगे उसको नॉमिनल रेट भी बोलेंगे, लेकिन वो बहुत दूर बोलेंगे जब हम लोग पहुँचेंगे कैपिटल बजटिंग के अराउंड, यानी कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट, तब रियल और नॉमिनल की बात करेंगे, तब तक तुम कितने अपने आप को इंप्रूव कर चुके होंगे, ठीक है। अभी फिलहाल तो आप लोग रियल और ट्रेजरी बिल यानी कि रिस्क फ्री रेट से बोल सकते हो। ये दोनों पे- हम जो अभी पढ़ने जा रहे, क्या पढ़ने जा रहे, देखो इंटरेस्ट रेट पैरिटी थियरी, यानी कि ये कहते हैं कि दो कंट्री के एक्सचेंज रेट जो होता है ना, इस पे डिपेंडेंट होता है। ट्रेजरी बिल 5.5 चल रहा है, कितना बड़ा है, जबकि एक डेढ़ दो परसेंट के रेट चलने वाले यूएस आज कितने पे चल रहा है, 5.5। ऐसे ही चलते रहे कुछ साल तक, और ये धीरे धीरे क्या हो जाए बताइए, 5-6 के आसपास आ जाए, तब मजा आएगा। तो धीरे धीरे आपके करेंसी में इम्पैक्ट इसको दिखना शुरू होगा। अभी ऐसे ऐसे चल रहे थे, अभी स्ट्रेट हुई है, और नीचे अगर जाना है तो इसको क्या होना पड़ेगा, और बड़ा होना पड़ेगा, ठीक है। तो बहुत बार क्या होता है, हम अगर अच्छा ना कर पाए तो सामने वाले का बुरा अज्यूम करके भी हम अपने आप को क्या हो जाते हैं, अच्छा हो जाते हैं। तो ये भी अच्छी एक पॉइंट है कि ये बुरा हो जाए तो हमारा इकोनॉमी क्या हो जाएगा बताइए, उसके कंपैरिजन में तो और अच्छा है ना हमारा फिर। हाँ जी, तो चलिए अब आते हैं पैरिटी की क्या कहता है कॉन्सेप्ट। पैरिटी की कॉन्सेप्ट क्या कहते हैं, देखो अभी आपके दिल में क्या आ रहा होगा, यहाँ से बोरिंग कर लेते हैं, सस्ता है, और यहाँ पे डिपॉजिट कर देते हैं। बोलोगे ट्रेजरी बिल, हाँ इतना ही आपका फिक्स डिपॉजिट रेट भी मिलेगा। तो बोलोगे उतने पे लोन कहाँ मिलेगा, जाइए आप ट्रेजरी बिल मार्केट में जाइए, ट्रेजरी बिल आप इशू नहीं कर पाओगे, लेकिन कोई दूसरा सिक्योरिटी इशू करके आप लोन ले लो, बट थोड़ा सा लोन यहाँ ज्यादा होगा तो कोई बात नहीं, इधर डिपॉजिट भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा मिलेगा। आप मान लो कि अगर इस रेट पे लोन ले पाते तब की बात कर रहे हैं, ठीक है, अगर लोन ले पाते तो यहाँ लोन ले लो और यहाँ क्या कर दो बताओ, डिपॉजिट कर दो, कितना मजा आता। कहते कोई मजा नहीं आएगा, क्योंकि जब वो पैसे वापस लेके जाओगे ना तब तक आपके करेंसी यहाँ पे डिप्रिसिएट कर चुका होगा उतने परसेंट से, कितने परसेंट से, डेढ़ परसेंट, वन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। इसको थोड़ा दूर दूर रखते हैं हम लोग, ये जो है ना ये वाले को थोड़ा हटा देते, साइड कर देते, बीच में हमें डिस्टर्ब कर रहा है कौन, तुम्हारा नंबर थोड़ा देर बाद आएगा भाई, तुम अपना इधर रहे अभी थोड़ा देर, तुम्हारा नंबर कब आएगा, थोड़ा देर बाद आएगा। इसको थोड़ा कलरफुल कर देते हैं ताकि हमारे सामने रहेगा, दोबारा मुझे गूगल पे ना जाना पड़े। आइए, पैरिटी क्या कहता है कि एक्सचेंज रेट जो होते हैं वो एक करेंसी प्रीमियम पे जाएगा, दूसरा करेंसी डिस्काउंट पे जाएगा, कितने परसेंट से जाएगा, जितना इसके बीच में गैप है। यानी कि ये क्या कहना चाह रहा है कि जो रूपी करेंसी है ना, वो आने वाले टाइम पे डिप्रिसिएट करेगा कितने परसेंट से, 1.5% से। लेकिन अगेन बात कर रहा हूँ, ये सारे कैलकुलेशन क्या चल रहा है, अप्रॉक्स, जो भी कुछ बोल रहा है सब अप्रॉक्स चल रहा है। इंस्टीट्यूट खुद अप्रॉक्सीमेट में आंसर देना शुरू किया अभी नवंबर 23 के आरटीपी में, एमटीपी में एक क्वेश्चन डाला था, सब अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन करके दिया है। ठीक है, अच्छी बात है, मजे आ गए फिर तो। करो अप्रॉक्सीमेट में तो इतना ही होगा, कितना आएगा 1.5। एक्यूरेट में थोड़ा चेंज होगा, 1.6 हो सकता है या 1.4 हो सकता है, वो देख लेंगे अभी। यहाँ कहते हैं कि डॉलर करेंसी क्या होगा पता है, अप्रिसिएट करेगा। हम कहते हैं क्यों करेगा भाई, और वो भी कहते हैं कितने परसेंट से, 1.5% अप्रॉक्स, क्योंकि आपको पता है एक करेंसी का डिप्रिसिएशन दूसरे करेंसी के अप्रिसिएशन के इक्वल नहीं होता है। परसेंटेज डिस्काउंट हमेशा छोटा होता है, याद रखना। इसके अगर एक्यूरेटली कैलकुलेट करोगे तो एक का प्रीमियम जितना आएगा डिस्काउंट उससे थोड़ा छोटा ही है, हाँ, डिस्काउंट बड़ा से आएगा, हाँ डिस्काउंट थोड़ा छोटा ही आएगा। लेकिन इंस्टीट्यूट कहते हैं ठीक है मोटा मोटा ये करेंसी 1.5% अप्रिसिएट करेगा, ये करेंसी 1.5% डिप्रिसिएट करेगा। अब आपके दिमाग में आएगा ऐसा क्यों, क्योंकि पैरिटी ये कहता है कि अगर यहाँ पे किसी ने पैसे अगर डाला बैंक में या टाइम वैल्यू के साथ, आज के जो 100 रुपये हैं, चलो मान लीजिए किसी के पास आज 800 रुपीज था, ठीक है, तो 1 ईयर बाद वो कितना बनने वाला है, जल्दी बताओ। आज के जो अमाउंट है कोई 800 रुपीज मान लो, वो आपका 1 ईयर बाद का कितना बनेगा, तो आप क्या बोलोगे 800 प्लस 7% कितना क्या बताइए, 856। तो कहते देखो अगर वहां पे किसी के जेब में अगर टेन डॉलर होंगे ना किसी के पास, मान लीजिए किसी के पास यहाँ रुपी 800 था, तो वो 1 ईयर बाद 856 बनेगा। तो कहते देखो वहां पे अगर किसी के जेब में डॉलर 110 है तो वो 1 ईयर बाद जो बनने वाला है ना 10 प्लस 5.5%, तो कहते देखो ये तो डॉलर 105.50 बनता है, सॉरी 10.55, हाँ जी हाँ जी 10.55 बनता है। तो अब आप मुझे बताइए पैरिटी थियरी क्या कहता है कि देखो अगर ये दोनों अमाउंट 1 ईयर बाद इक्वल हो जाए ना, तो ना किसी को फायदा होगा ना किसी को नुकसान होगा।
नहीं समझे बात। इसका मतलब ये हो गए कि कोई इंसान अगर यूएस में लोन ले या डिपॉजिट ले, उनकी जो रिपेमेंट होगा कितना बताइए, 10.55 अगर लोन लिया है तो, और अगर डिपॉजिट किया है तो इतना आपका विड्रॉवल होगा। अगर ये अमाउंट जो लोन के लिए रिपेमेंट करोगे 10.55 इधर वाले, और जो वहाँ की अमाउंट है 856, अगर ये दोनों इक्वल हो जाए तो किसी भी कंट्री में लोन लेना और डिपॉजिट लेना कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं। चेक करके देख लो आप, नहीं समझ आया? आप मुझे बताइए, यूएस में लोन लेते तो वन ईयर बाद कितना पेमेंट करते? 10.55। और अगर कोई इंडिया में लोन लेता तो वो कितना पेमेंट करता? 856, यही करता। तो अब मुझे बताइए, अगर ये दोनों रेट को अगर मैं इक्विलिब्रियम पे ला दूँ, यानी कि पैरिटी, पैरिटी का मतलब होता है समान, एक जैसे हो जाना, यानी कि कोई 5.5 पे लोन ले या कोई 7% पे लोन ले या कोई 5.5 पे डिपॉजिट करे या इधर कोई 7% पे डिपॉजिट करे, ये दोनों सेम हो जाएगा एक केस में जब ये अमाउंट और ये अमाउंट इक्वल हो जाए, क्योंकि जितना अमाउंट उसका फ्यूचर वैल्यू हमारा भी कितना है बताइए, उतना ही फ्यूचर वैल्यू। तो ये देखिए, इसको आप लिंक करके भी चेक कर सकते हो, अभी मैं करा देता हूं। पहले मुझे बताइए आज के रेट पे देखो ये जो है ना, अच्छा हाँ ये क्यों इक्वल हुआ, क्योंकि ये भी तो आज के इक्वल ही था ना, इसीलिए ये कितने का रेट चल रहा था ये देखो, अगर मैंने ये लिखा था तो मैंने पहले पैरिटी पे बना रखा था कि ये देखो ये आज का रेट बताता है। आज का रेट कैसे बताता है बताओ, ये देखो ना, dollar ten is equal to rupee कितना बताइए, 800। अगर ये इक्वल हो, यानी कि इसका मतलब ये हो गया कि डॉलर टेन का लोन लेना यूएस में, रुपी का 800 लोन लेना, दोनों अगर एक जैसा हो, क्योंकि एक्सचेंज रेट तो आज 80 का अगर चल रहा है, इसको हम बोलते हैं spot rate. Dollar one equal to rupee कितना हो गया बताइए, 80। तो अगर ऐसा है तो ये भी आपका इक्वल ही है, ये भी आपका इक्वल ही है। कैसे देखो ये कितना बन रहा है, dollar ten point five five is equal to rupees eight fifty six. तो डॉलर वन अगर रखोगे तो rupee eight fifty six divided by ten point five five, तो ये आपका जो रेट आएगा rupees eighty one point one three seven. ये अगर रेट अगर आ जाए ना तो कहीं पे लोन लेना कहीं पे डिपॉजिट करना किसी के लिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि दो कंट्री के इंटरेस्ट रेट पैरिटी पे है। लेकिन अगर मार्केट में ये इंटरेस्ट रेट ना हो तो मिसमैच है, फिर हम लोग यहाँ पे प्रॉफिट कमा सकते हैं। फिर, फिर एक कंट्री में बोरोइंग करके दूसरे कंट्री में डिपॉजिट करने से फायदा हो सकता है, और वो फायदा अगर रिस्क फ्री हो जाए तो उसको बोला जाता है आर्बिट्रेज।
यानी कि अगर ये मिसमैच हो जाए, हम क्या कह रहे हैं, आज की रेट अगर 80 है ना, तो वन ईयर बाद का रेट अगर इतना हो जाए तो किसी को कोई फायदा नुकसान नहीं होगा, कहीं से बोरोइंग कहीं से डिपॉजिट करो आप, क्योंकि वो पैरिटी पे है। पैरिटी का मतलब ये हो गया कि यूएस में 5.5 का रेट होना और इंडिया में 7% रेट होना, both are same in equivalent term. कोई बात नहीं, मैं चेक करके दिखा देता हूँ, ले लो लोन, चलो लोन ले लो, कोई बात नहीं। मैं गया यूएस बैंक में, ठीक है, कितने का लोन लेना चाहते हो, फटाफट ले लो। 5 लाख डॉलर, इतना अमाउंट मत लिया करो, कैलकुलेशन में टाइम लग जाएगा। थाउजेंड डॉलर ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। कौन है, कोई भी है, मिस्टर एबीसी जो भी है, कोई इशू नहीं है। लोन लिया, लेके आए इंडिया में, क्या किया बताइए, इन्वेस्ट किया, कितना इन्वेस्ट किया, कैलकुलेशन करो, थके हुए से नहीं दिखनी चाहिए। हाँ जी, eighty thousand, one thousand multiply by eighty, तो चलो 80,000 आपने यहाँ पे डिपॉजिट किया, क्योंकि हमारा स्पॉट रेट जो चल रहा था dollar one equal to rupee कितना बताइए, 80, सही यहाँ तक, ओके। अब मुझे बताइए क्या ये विड्रॉवल होगी? विड्रॉवल करोगे, कितना अमाउंट आएगा बताओ? 7% चल रहा है ना इंडिया में, तो 80,000 प्लस 7%, वन ईयर का टाइम फ्रेम था मेरा, 85,600। अब ये पैसे ले जाकर रिपेमेंट नहीं करोगे? करो। मार्केट में क्या रेट चल रहा है वन ईयर का फॉरवर्ड रेट, एक साल बाद का रेट बताओ। हमने बोला तो है कि वन ईयर बाद का ये रेट होना चाहिए, कितना बताइए, 81.137। तो ये देखो 81.137 डॉलर कितना आ गया बताइए, 1055। अब मुझे बताइए इसी अमाउंट से उन सब पहले वाले की लोन को रिपेमेंट करोगे ना आप, करो रिपेमेंट। कितना रिपेमेंट करना था पहले, उसको पहले रिपेमेंट करो आप, रुको, पहले जो आपने लोन लिया था इसको देना कितना है पहले ये चेक करो आप, देना कितना है आपको। आप मुझे बताइए आपकी जो लोन लिया था आपको पेमेंट करना है 1055 डॉलर, और आपके इधर से आए कितने, 1055, तो बचा क्या आपके पास? कुछ भी नहीं, क्योंकि ये पैरिटी पे था। इसका मतलब अगर ये एक्सचेंज रेट मार्केट में प्रिवेल ना करे तो क्या हो जाएगा बताइए, फिर आर्बिट्रेज हो जाएगा। फिर इसको बोलते हैं आर्बिट्रेज, अगर मिसमैच है तो। अगर कोई एक्सचेंज रेट पैरिटी पे ना हो तो उसको हम लोग कहते हैं क्या है, आ, मतलब मिसमैच है, आर्बिट्रेज कर सकते हैं। ये फेयर था, ये उचित हमने निकाला अभी, ये फेयर रेट है। क्या मार्केट में यही रेट प्रिवेल कर रहा होगा?
होना जो चाहिए और जो होता है उसमें डिफरेंस होता है। आपकी मार्क्स जो आना चाहिए और जो आते हैं उसमें डिफरेंस होता है। हम कह रहे हैं ये रेट होना चाहिए तो पैरिटी पे होगा, कोई जरूरी थोड़ा ना है कि कंट्री पैरिटी पे हो, ना भी तो हो सकता है। इसका मतलब क्या ये वन ईयर बाद का रेट हमें पता होता है कि नहीं होता है? होता है, होता है। तो ये वन ईयर का रेट देखने जा सकते हैं हम लोग, देख सकते हैं, लेकिन उसके लिए ये भी तो आज का होना पड़ेगा ना। तो हमने पहले ही गड़बड़ कर ली, दो रेट उठाया मार्केट से और एक ले लिए तुक्केबाजी पे, फिर एक कैलकुलेशन हमारा बढ़ गया एक और एक्स्ट्रा। कोई बात नहीं, कर लेते फिर से दोबारा। इस एग्जाम्पल को यहीं छोड़ते हैं, यहीं पे एक दूसरे वैल्यू से रिप्लेस करते हैं, ठीक है। चलिए एक रिप्लेसमेंट करेंगे अगर हम लोग, पाँच मिनट खराब हो गई, मैंने पहले क्यों नहीं देखा रेट, बताओ, गड़बड़ हो गई। कोई बात नहीं, आइए इधर चलते। अब हम लोग कहाँ चले बताओ? एनएससी पे। ओके, एनएससी पे गए, रेफरेंस रेट पे क्लिक किया। आज कितना रेट चल रहा है बताओ? नहीं, पिछले दिन भी यही था, आज भी यही है। अच्छा, मार्केट ओपन नहीं हुआ, हाँ जी, क्योंकि हमने ओके हाँ उस सैटरडे संडे देखे वो, बिल्कुल सैटरडे को देखा था ना, तो सैटरडे तो चेंज होगा नहीं, इसलिए वो सेम ही रेट है। और देखो अमाउंट भी कब का दे रहा है वो, fifteenth of January, twenty fifth of January का। ओके, तो eighty three point one one five five, okay eighty three point one one five five यहीं पे रखते हैं। डॉलर वन का कितना बताइए, eighty three point one one five five. तो उसके मुताबिक कितना बनता वो भी चेक कर लेते हैं। अच्छा, आपने कैसे किया था पता है? ये देखो, ये जो आपने काम किया था, चलो मैं फॉर्मूला बता देता हूँ पहले, फॉर्मूला बन जाएगा। देखो कैसे, ये कैसे आया था फ्यूचर का रेट, आपको मैं बता दूँ। आ, मैं इस रेट को ना दोबारा कॉपी करता हूँ, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बस पाँच मिनट की काम है और पैरिटी आपका खत्म। मैंने ये कर लिया कॉपी, बस अब मुझे क्या करना है पता है, अमाउंट ही तो बदलने है ना, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ अमाउंट बदल के। ये देखो, मुझे बताइए पहले का अमाउंट कितना रखना पड़ेगा मुझे। ये जो अमाउंट था मेरा कितना था पता है आपको? ये जो निकाला था पहले वाले रेट के साथ, 80 के साथ अगर मैं चलूं तो ये ऐसे किया हुआ था। देखो 800 में पहले आपने 7% ऐड किया था, चेक करो आप, और फिर डिवाइडेड बाई क्या किया था पता है, टेन डॉलर में आपने 5.5% ऐड किया था, तभी तो आया था ये। इसका मतलब जब हमने 80 का रेट लिया था तो ये सिचुएशन था ना। अभी जो हमारा केस बन रहा है, जो हमने रेट बदला है थोड़ा सा, क्योंकि मैंने पहले रैंडमली वो स्पॉट रेट ले लिया तो वो गलती कर लिया था, मुझे मार्केट का रेट लेते तो मैं तो आपको थोड़ा थोड़ा सा आपको मैच करा के दिखाता। तो अब मेरे को फिर से दोबारा एक और एग्जाम्पल फ्रेम करना पड़ रहा है। तो मैं वहां पे क्या करता पता है, 800 नहीं लेता फिर, अगर इधर की डॉलर हंड्रेड होता, टेन होता, तो यहाँ का 800 नहीं होगा, कितना होगा बताओ?
ये जो रेट होना चाहिए था एट थ्री टेन है ना, eight three one point one five five. अब इतना कैलकुलेशन तो समझ आएगा ना। मैं अगर ये टेन डॉलर रखता तो स्पॉट रेट अगर मैं eighty three point one one five रखूं, वन वन फाइव फाइव था शायद, तो ये अमाउंट एट हंड्रेड नहीं होता ना स्पॉट रेट के बेसिस पे, कितना होता फिर ये? एक पूरा एग्जाम्पल ही बदलना पड़ेगा, यहाँ रख के भी कुछ नहीं कर सकते। कोई बात नहीं, ये तो पहले कर लो, हाँ कर देंगे। डिवाइडेड बाई कितना हो गया बताइए, इतना हो जाएगा। ये कितने बढ़ते हैं हमारे, सेवन परसेंट, और उसको तो हमने टेन ही रखा है, one plus point zero five five, ये वाले केस बनता आपका, है ना। तो आप मुझे बताइए कितना रेट बन गया ये, eighty three, eight three one point one five five plus seven percent, ये बन रहा होगा आपको eight eight nine point three three five eight five divided by, वो तो वही चल रहा है ten point five five divided by ten point five five, ये चल रहा है क्या बताइए, eighty two point eighty four point two nine seven two, ये लगता है कि होना चाहिए था, है ना। यानी कि मैं अगर सिर्फ एग्जाम्पल यहाँ पे बदलूं, मेरे को दो दो एग्जाम्पल लेना पड़ गया, एक गड़बड़ी से मेरा पाँच मिनट निकल गया। बताओ मैंने कितना लोन लिया बताओ, लोन तो वही लूँगा, कितना बताओ, डॉलर वन थाउजेंड लेके आए कहाँ बताइए, इंडिया। लेकिन स्पॉट रेट क्या चल रहा था बताओ, कि डॉलर वन का rupees eighty three point one one five five था, I think one one five five, eighty three one one five five. Okay, तो चलते हम लोग यहाँ पे। आ, कितने अमाउंट इंडिया में डिपॉजिट करोगे, eight three one one five point five, withdrawal करोगे सेवन परसेंट इंटरेस्ट के साथ, ठीक है। तो eight three one one five point five plus seven percent, eight eight nine three three point five eight five. जब वापस लेके जाओगे, मैंने क्या बोला, ये रेट पैरिटी पे वाले है, ये पैरिटी वाले रेट है, तो इतने रेट अगर होगा तो यहाँ की अमाउंट एग्जैक्टली वही आएगा जितना पेमेंट करना है। मतलब यहाँ की अमाउंट आपका कितना आएगा बताइए, वन जीरो फाइव फाइव इतना डॉलर बनेगा। चेक करके देख लो और बाद वाले को, पहले वाले को क्या करोगे, रिपेमेंट करोगे, आपके जेब में क्या बचेगा, कुछ भी नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ की जो रेट था ना वो एग्जैक्टली पैरिटी वाले रेट था, और कोई जरूरी नहीं है कि मार्केट में पैरिटी प्रिवेल करे। ये तो हम, ये तो नोशनल कैलकुलेशन था ना कि इतना अगर रेट होता फॉरवर्ड वन ईयर बाद का, तब जाके दोनों कंट्री के जो इंटरेस्ट रेट और जो एक्सचेंज रेट है वो पैरिटी पे होता। क्या रियल लाइफ पैरिटी पे चलता है? नहीं भी चल सकता है। तो वो मुझे चेक करना है। ये एग्जांपल लेने का एक ही रीजन था, मुझे पैरिटी रियल लाइफ को चेक करा के दिखाना है, और रियल लाइफ का एक साल बाद का रेट अवेलेबल है, बताया तो था। बैंक में जाइए अभी एक साल बाद का रेट मिलेगा। अब बोलोगे बैंक चले हम लोग, अभी जरूरत नहीं है, फॉरवर्ड और फ्यूचर सेम तो है। एक्सचेंज में वन ईयर बाद का रेट नहीं मिलता है, दिखाया तो था पिछले दिन, अब भूल गए होंगे तो बात अलग है। हाँ जी, तो मुझे बताइए अगर मैं रेट रखूं कितने का बताइए, dollar one equal to eighty four point two nine seven two, यही था ना? ओके, चेक करके देखो, अगर आपका ये अमाउंट है इसको इतने से डिवाइड करके यहाँ पे आ जाओ, क्योंकि डॉलर का क्वांटिटी तो कम बनेगा ना। एनर्जी दिखनी चाहिए। फाइव एट फाइव निकल करके देख लेते, मैं फिर भी एक बार चेक कर लेता हूँ, राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस थोड़ा बहुत हो सकता है, नहीं है राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस, क्योंकि हमने बड़ा अमाउंट लिया है ना, टोटल अमाउंट, इसीलिए। क्या हुआ बताइए पैरिटी पे? इसका मतलब पैरिटी ये कहता है कि वन ईयर बाद का रेट ये होना चाहिए। एक चीज नोटिस करिएगा, आज का रेट कितना था बताना पहले, यहाँ पे एटी का, वन ईयर बाद का रेट कितना दिख रहा है एटी वन, यानी कि जो डॉलर वन का एटी था वो डॉलर वन का एटी वन हो, हो जाए तो पैरिटी पे आएगा। इसका मतलब कौन सी करेंसी अप्रिसिएट हो रहा है यहाँ पे, प्राइस किसका बढ़ रहा है चेक करो, मिक्स मत करना। Dollar is eighty, dollar is at eighty one, तो मुझे बताइए डॉलर का प्राइस बढ़ रहे, डॉलर महँगा हो रहा है, यानी कि जिस कंट्री का इंटरेस्ट रेट छोटा वो क्या होना पड़ेगा, अप्रिसिएट होना पड़ेगा, नहीं तो पैरिटी पे नहीं जाओगे। तो पैरिटी थियरी क्या कहता है, जिस कंट्री का इंटरेस्ट रेट छोटा है उस कंट्री का करेंसी अप्रिसिएट होता है। अरे क्वांटिटी से भी मैच कर लो ना, जहां की इंटरेस्ट रेट बड़ा होता है ना वहां की इन्फ्लेशन ज्यादा है, यानी कि वहां पे मनी ग्रो करता है ज्यादा, क्वांटिटी धीरे धीरे क्या होता जाएगा, बढ़ेगा, ज्यादा क्वांटिटी बढ़ना करेंसी को डिप्रिसिएट करता है। वेरी सिंपल, एक लाइन की कहानी, ज्यादा दिमागी मत लगाओ। करेंसी की क्वांटिटी अगर बढ़ रहा है तो वीक हो रहा है, समझ में आ गया? मान लीजिए आप कहते हो, मैं कहता हूँ आप अपना मोबाइल दो, मैं आपको तीन सामान के साथ क्या करता हूँ, मैं अपना मोबाइल भी देता हूँ, कैलकुलेटर भी देता हूँ, रजिस्टर भी देता हूँ, आप दे दो, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है बताइए, मेरा क्वांटिटी ज्यादा है, आपकी मोबाइल एक है, इसका मतलब आपकी मोबाइल की वर्थ क्या है बताइए, ज्यादा है, तभी तो मैं तीन सामान दे रहा हूँ आपके एक मोबाइल के लिए। थोड़ा देर बाद कहते हो नहीं चार चौथा सामान और दो, एक पेन भी डाल दो इसके अंदर, ये भी डाल दिया, इसका मतलब ये इसकी वैल्यू क्या हुई बताइए, गिरी है।
तो क्वांटिटी बढ़ना मतलब क्या होता है? डेप्रिसिएट करना। तो जिस कंट्री की इंटरेस्ट रेट बढ़ा है उस कंट्री की फ्यूचर में जो अमाउंट हो रही है ना वो बढ़ रहा है ज्यादा, तो इसका मतलब वो करेंसी क्या होगा बताइए? डेप्रिसिएट। एक लाइन की लॉजिक है, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं इसके अंदर। जिस कंट्री की इंटरेस्ट रेट बढ़ा है वो करेंसी क्या होता है बताइए? डेप्रिसिएट करता है। और जिस कंट्री में इन्फ्लेशन ज्यादा होगा उसकी इंटरेस्ट रेट बढ़ा होगा ही होगा। इसका मतलब दोनों पैरेलली चल रहा है। अब जिस कंट्री में इन्फ्लेशन ज्यादा है उसकी करेंसी डेप्रिसिएट करता है, या एक और भी चीज बोल सकते हो कि जिसमें इन्फ्लेशन ज्यादा है उसके इंटरेस्ट भी बढ़ा है, हाँ या ना? तो जिस कंट्री में इंटरेस्ट रेट बढ़ा है उस कंट्री का करेंसी डेप्रिसिएट करेगा। और इंटरेस्ट रेट में बोलूं तो कौन सी, कौन सी इंटरेस्ट रेट? ट्रेजरी बिल। या तो कुछ और दे दे, वो कुछ नहीं बोलेगा तो हम लोग किसको लेके चलेंगे? ट्रेजरी बिल को कंपैरिजन करके चलेंगे। ओके, तो चलिए, तो हमने क्या देखा कि ये डेप्रिसिएट हो रहा है। अब ये तो था हमारा एक नोशनल कैलकुलेशन, ये है हमारा रियल लाइफ की कैलकुलेशन, क्योंकि हमने आरबीआई का रेट उठाया। एक काम करते हैं, ये चेक करके देखते हैं कि मार्केट में ये रेट मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। याद रखना, दिस इज फेयर होना चाहिए, जो है कुछ और हो सकता है, क्योंकि क्वेश्चन में दो दो फॉरवर्ड रेट आपको होगा, एक फॉरवर्ड रेट दिया रहेगा, एक फॉरवर्ड रेट से आपने निकलवाएगा। अब बोलो सर दे तो रखा है, निकलवा क्यों रहा है? वो उच-, वो दे रखा है, वो जो बैंक में या एक्सचेंज में चल रहा है, आपको पूछ रहा है निकालो, मतलब आपको ये बोलता है कि फेयरली बताओ, थियोरेटिकली बताओ कि क्या होना चाहिए। फिर क्वेश्चन में बोलेंगे अच्छा आप मुझे बताओ, आप बैंक में जाके ना फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लिए, आपने सही किया या गलत किया ये बताओ, मतलब वो डिसीजन मेकिंग है। समझ में आया बात? जैसे मान लीजिए इसका एक फेयर प्राइस है, हम कहते हैं इसका फेयर प्राइस है फाइव हंड्रेड रुपीज, ठीक है। क्या कोई जरूरी है मार्केट में फाइव हंड्रेड में ही मिलेगा? आप गए एक दुकानदार के पास, स्टेशनरी वाले के पास, उसने आपको सिक्स हंड्रेड रुपीज कोट किया और आप खरीद के लेके आ गए। आपने सही किया गलत किया? गलत किया। कैसे पता चला? क्योंकि आपने उचित प्राइस से कंपैरिजन किया। उचित प्राइस हमेशा डिसीजन मेकिंग के लिए होता है, भूलना मत। यहाँ बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है। कॉन्सेप्ट बहुत छोटा सा है, बहुत आसान है, लेकिन क्वेश्चन के अंदर बहुत ज्यादा घूमते रहते हैं। और एमसीक्यू इस टॉपिक पे बहुत बनता है, बहुत बनता है। सीएमए के अंदर जो एमसीक्यू आ रहे हैं ना दो दो मार्क्स वाले, वो मैक्सिमम क्वेश्चन तो सिर्फ किस पे बना रखा है उसने, पैरिटी पे। क्योंकि पैरिटी के अंदर जो होते हैं ना, आसानी से कोई भी एमसीक्यू बन जाता है और उसके अंदर लॉजिक बहुत सारे इन्वॉल्व है, तो लॉजिकली उठा लिया और आपको उसके अंदर फंसा दिए। समझ में आ गया? क्योंकि यहाँ दो दो चीज आता है, इसमें खिचड़ी बहुत ज्यादा पकता है, एक उचित एक एक्चुअल, एक उचित और एक एक्चुअल, क्योंकि इसी से लिंक होता है वो, आर्बिट्रेज। आर्बिट्रेज जो भी पढ़ोगे ना इसी से लिंक होगा। अब वो आर्बिट्रेज एक बड़ा सा टॉपिक है और इसमें अगर थोड़ा सा भी डाउट रह गया, पकड़ में नहीं आया, तो आर्बिट्रेज में गड़बड़ हो जाएगा फिर। क्योंकि जब हम जो सोचते हैं और जो होते हैं उन दोनों में जब डिफरेंस आता है तो वहां पे एक आर्बिट्रेज कमाने की मौका मिलता है। समझ में आ गया बात? हमने सोचा सोचा नहीं, उचित कहीं से लाया, हमने कैलकुलेट किया, पेपर पे निकाला, इसकी उचित वैल्यू कितना होना चाहिए, 500। मार्केट में कितने का चल रहा था, 600। अब बिना सोचे समझे खरीद के ले आए, ठीक है। अब क्वेश्चन में बोलेगा कि आपके एक क्लाइंट है, वो गया कैलकुलेटर खरीद के आया 600 पे, आप बताइए उनको उन्होंने सही किया या गलत किया? हम क्या बोलेंगे? गलत किया। क्यों गलत किया भाई? भाई तुम्हें 500 इसका उचित प्राइस होना चाहिए था, तुमने 600 में खरीदा, मतलब तुमने गलत किया। समझ में आ गया? ऐसे ही मिलेगा यहाँ पे, बोलेंगे ये मार्केट का एक फॉरवर्ड रेट दे देगा। क्या बोलेंगे? कस्टमर गया इस फॉरवर्ड रेट पे ना डॉलर खरीद लिया, डॉलर बेच लिया, सही किया या गलत किया आपसे पूछेंगे। इसका मतलब हमें किससे कंपैरिजन करना पड़ेगा? फॉरवर्ड से। और फिर देखेंगे फॉरवर्ड क्या मतलब फेयर से, फेयर कितना है, एक्चुअल कितना है, कंपैरिजन करेंगे और फिर सोचेंगे। महँगा खरीदना बेकार बात होता है, सस्ता बेचना भी बेकार बात होता है, उस तरीके से डिसीजन लेंगे। चलिए एक काम करते हैं, ये हमने सोचा कि होना चाहिए, दिस इज फेयर. फेयर समझते हो ना? फेयर उचित। मार्केट में मिलेगा, चलते हैं मार्केट में, कहाँ जाओ बताओ? एनएससी में। मैं यहाँ पे सर्च करूँगा, ऊपर में जाके क्या लिखूँगा बताइए? यूएसडी आईएनआर, ठीक है। मैंने यहाँ पे फिफ्टी मिनट्स लग गए इसमें, फिफ्टी नहीं लगना चाहिए, इसको आधे घंटे में खत्म करना चाहिए इसको, ज्यादा टाइम लग गए, कोई नहीं। हाँ जी, ये कुछ फ्यूचर है, फ्यूचर का रेट ढूंढ रहे हो ना, लेकिन आज मिलेगा वो रेट, क्योंकि शर्त आज लगाओगे आप, वन ईयर बाद क्या होगा किसी को नहीं पता है। लेकिन फॉरवर्ड और फ्यूचर में क्या डिफरेंस है? रेट आए आज तय हो जाता है, डिलीवरी कब होता है बाद में, क्योंकि स्पॉट की डिलीवरी क्या होता है, टी प्लस वन या टू अगर एक्सचेंज में है तो, और अगर ओटीसी में है तो इमीडिएट। एक्सचेंज में क्या होता है कि आप टी प्लस वन ईयर का डिलीवरी के लिए सिलेक्शन कर सकते हो, that is the future contract. तो मैंने बोला आज कॉन्ट्रैक्ट करूँगा, कब के लिए? एक साल बाद के लिए। मैं गया यहाँ पे यूएसडी, मैंने बोला एक्सपायरी मुझे बता दो। मैं देखो यहाँ पे लास्ट वाला एक्सपायरी ले लिया ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर, ठीक है। अब मैं कहता हूँ भाई तुम लोग लड़े कितने पे रहे थे, मैंने प्लस पे साइन पे क्लिक किया था। देखना लड़ाई जो हो रही थी 84.5 के अराउंड, कितने के अराउंड? 84.5 के अराउंड ये लोग लड़ रहे थे। जो लड़ाई करके जो लास्ट में जो प्राइस डिसाइड हुई थी, दैट प्राइस वाज 84.4975। कितने का गैप है, चलो देखते हैं हम लोग। हमने अभी सोचा किसका रेट होना चाहिए था 84.3 के अराउंड, और मार्केट में कितना चल रहा है 84.5 के अराउंड। 20 पैसे का गैप है, ये 20 पैसे का आर्बिट्रेज आप कर सकते हो। लेकिन ये 20 पैसे इतना छोटा है कि जो ब्रोकरेज, ट्रांजैक्शन कॉस्ट, इस सब में क्या हो जाएगा आपका, निकल जाएगा। तो बहुत छोटा मार्जिन है, इत्तू सा, इत्तू सा डिफरेंस कमाने के लिए कोई जाता नहीं है। और होता भी क्या है देखना आप, जब लोन लेने जाओगे ना तो 5.5 पे लोन मिलेगा ही नहीं।
वो तो टी बिल रेट है ना। आपको लोन हमेशा किस पे मिलेगा बताओ? उससे ज़्यादा पे मिलेगा। तो जैसे उससे थोड़ा ज़्यादा हो गया तो क्या हो गया, ये जो आपका डिफरेंस था ना अभी, वो खत्म हो गए, गायब हो गए। तो रियल लाइफ में आर्बिट्रेज कमाना इतना आसान नहीं है। इसका मतलब हमने जो फॉरकास्ट किया था इतना भी बेकार नहीं था। समझ में आ गया बात? इतना भी बेकार नहीं था जो हमने फॉरकास्ट किया है। लेकिन याद रखना, इतना मैच भी क्यों किया था? क्योंकि आपने कोई भी डेटा यहाँ पे तुक्केबाजी से नहीं लाए थे। याद रखना, अगर तुक्केबाजी किया होता तो शायद मैच नहीं होता। इसीलिए मैंने जो टाइम लगा के जो आपको सारे डेटा ढूंढा था, इसीलिए ढूंढा था कि आज क्या चल रहा है, जो चल रहा होगा ना उसी के मुताबिक एनएससी चल रहा होगा। एनएससी कहीं आसमान से टपक के नहीं आए, हमारे जैसे लोगों का ही सोच से वो प्राइस बनती है। कौन सी प्राइस? ये, ये जो प्राइस बनती है ना, ये वाले प्राइस जो अब यहाँ पे दिख रहा है, ये हमारे जैसे लोगों का भीड़ ही तो है ये। और ये भीड़ किसको देखता है? उसी दोनों रेट को। समझ में आ गया बात? अगर जब प्राइस मिसमैच होती है ना, तो डिमांड सप्लाई वहां पे इस तरीके से बढ़ जाता है या घट जाता है कि इक्विलिब्रियम पे आके रुक जाता है। अब सोचो, मान लीजिए किसी एक जगह पे छह सौ रुपये का कैलकुलेटर चल रहा है, कहीं पे एक पांच सौ रुपये, और ये लोगों को अगर पता चल जाए तो पांच सौ वाले खरीदने के लिए भीड़ लग जाएगा और छह सौ वाले बेचने का भीड़ लग जाएगा। तो जब छह सौ पे सप्लाई बढ़ेगा तो प्राइस क्या हो गया बताइएगा? गिरेगा। और जहां फाइव हंड्रेड है वहां अगर महंगा होगा तो क्या होगा? प्राइस बढ़ेगा, फिर आके रुकेगा एक ही लेवल पे जो उसका इक्विलिब्रियम है। यहाँ पे ऐसे ही होता है। अगर कहीं पे लगे कुछ मिसमैच है तो लोग मिसमैच को इनकैश करने के लिए भीड़ बढ़ जाता है। सस्ता होता है तो खरीदने की और महंगा होता है तो बेचने की। बेचेगा तो सप्लाई बढ़ेगा, प्राइस गिरेगा, खरीदेगा तो डिमांड बढ़ेगा। ये आप लोगों ने बच्चों ने पढ़ा भी होगा। एमएम अप्रोच की आर्बिट्रेज CA इंटर में, एमएम अप्रोच, कैपिटल स्ट्रक्चर, दो कंपनी सेम कैपिटल एम्प्लॉयड, बस कैपिटल मिक्स अलग है, तो कहते हैं दोनों की मार्केट वैल्यू सेम होनी चाहिए। बट मोदिग्लियानी एंड मिलर ने बोला कि मार्केट में अगर डिफरेंट है तो उस केस में मिसमैच को आप इनकैश कर सकते हो, सस्ता खरीदो महंगा बेचो। लेकिन फिर बोला this arbitrage process is temporary process for short run, because जैसे ही अगर कोई सामान सस्ता होगा डिमांड बढ़ जाएगा, डिमांड बढ़ेगा तो डिमांड बढ़ने से उसकी प्राइस क्या हो जाएगा बताइए, बढ़ जाएंगे। और जो चीज़ महंगा होगा उसका सप्लाई बढ़ेगा तो क्या होगा बताइए, घटेगा, और फिर जाके रुकेगा कहाँ पे, इक्विलिब्रियम लेवल पे। बचपन में ये पढ़ते आ रहे होंगे। याद रखना आर्बिट्रेज जो होते हैं वो शॉर्ट रन प्रोसेस होता है। रियल लाइफ में आर्बिट्रेज की अलग अलग डिपार्टमेंट होते हैं बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट बैंकर के पास। क्या करते हैं पता है, सॉफ्टवेयर बनाते हैं मिसमैच को इनकैश करने के लिए। वो मिसमैच किया, इमीडिएट प्राइस लॉक करते हैं। वो कुछ सेकंड का प्रोसेस होता है, क्योंकि ज़्यादा देर तक वो बच नहीं सकता, क्योंकि अल्टीमेटली मार्केट कहाँ पे रुक जाता है, पैरिटी पे आके। तो हमारा जो यहाँ पे जो आपको एग्जैक्टली जो मैच मैच हो रहा था ये सारा कुछ इसलिए क्योंकि हमने किससे लिंक किया था, रियल लाइफ के डेटा से। तो क्या अब इसको कंक्लूड करें हम लोग, क्योंकि थर्टी मेरे को ज़्यादा लगा दिया टाइम, क्योंकि मैंने प्लान करके आया था इसको हाफ एन आवर से ज़्यादा नहीं देना मुझे, क्योंकि टाइम के लिमिटेशन है ना, ज़्यादा टाइम लगा के कर नहीं सकते कुछ।
आ, ये देखिए नॉर्मल बैच में फ्री रहते हैं, आराम से करते रहते हैं तसल्ली से, क्योंकि वहाँ पहले से माइंडसेट होता है ना कि हमें तो तसल्ली से पढ़ना है। या माइंडसेट अलग, हर चीज सारे के सारे प्रॉब्लम किसके बताए, माइंड की नहीं, माइंडसेट की। हम माइंडसेट को कैसे बना के रखते हैं, एग्जैक्टली सब कुछ वैसे ही चलता है। कभी-कभी क्या होता है, आपको सेम चीज में इरिटेशन होने लग जाता है, सेम चीज में मजा आने लग जाता है। उसका रीजन ये होता है कि आप पहले एक्सपेक्टेशन कहाँ बना के बैठे हो, सबसे पहली बात ये होता है। अगर आपने एक्सपेक्टेशन यहाँ रखे हो और ये मिला अगर आपको, तो तकलीफ होगा। अगर आपने एक्सपेक्टेशन ही यहाँ रखा है और ये मिले ना, तो आपको खुशी मिलती है। सबसे पहली बात ये होता है। तो ये पूरे लाइफ में कहीं पे भी आप इसको मैच करके देख लेना, एक्सपेक्टेशन जहाँ ज्यादा होगा और कम मिलेगा तो क्या होगा बताइए, हमेशा गुस्सा आता है, तकलीफ होता है, इरिटेशन होता है। एक्सपेक्टेशन उतना रखो ही मत, तो कभी तकलीफ होता ही नहीं है। समझ में आ गया बात? वापस आइए। आ, हम अभी बात कर रहे थे कि पैरिटी की। अब कंक्लूड करता हूँ क्या, देखिए जिस कंट्री, एक काम करता हूँ रीड ही करा देता हूँ ना। अब देखो, according to IRPT exchange rate of two currency depends upon interest rate of those currencies. ठीक है, exchange rate of two countries country currency depends upon interest rate of those currency. ठीक है, मतलब करेंसी का इंटरेस्ट रेट बोलो या कंट्री का इंटरेस्ट रेट बोलो, एक ही बात है। Currency with higher interest rate depreciates. Clear है यहाँ तक? कोई दिक्कत? No. Future currency in future and currency with lower interest rate क्या होगा बताओ? अप्रिसिएट। पढ़ूँगा तो टाइम लगेगा, आप लोग रीड करते रहिएगा, क्योंकि रीड करने में जाएगा डेढ़ दो पेज पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ होगी, तो टाइम लग जाएगा। वो रीड करने वाले काम कर लेना, हम यहाँ से समराइज कर दे रहे हैं छोटे छोटे करके। अगर कहीं मिस्टेक मिलेगा तो आप मुझे बता दीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा टाइम हम यहाँ स्पेंड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि टाइम हम ऑलरेडी दगा चुके हैं। ध्यान से देखना, जिसका इंटरेस्ट रेट बड़ा होगा वो क्या होगा बताइए? डेप्रिसिएट। जिसका इंटरेस्ट रेट छोटा होगा वो अप्रिसिएट। आपको बता दूँ, अप्रोक्सीमेट प्रीमियम डिस्काउंट जो होते हैं ना, वो दोनों इंटरेस्ट रेट का डिफरेंस होगा। आप चेक करके देख लो। ये कितना पे रेट बताइए? 81.137, वो कितना था बताइए? 80। कितना परसेंट महँगा हो रहा है बता सकते हो? हाँ जी, जल्दी करो, ये सब निकालना सीख चुके हो आप, आप प्रीमियम डिस्काउंट सीख चुके हो आप। 1.137 डिवाइडेड बाई 80 मल्टीप्लाई बाई 100, 1.42। हमने क्या बोला था पहले बताइए कि अप्रोक्सीमेटली, ये देखो यहाँ पे लिखा था हमने कि अप्रोक्सीमेटली डॉलर करेंसी इतने परसेंट से महँगा होगा। एक्यूरेटली कितना है बताइए? 1.42। तो ठीक है, मैच हो रहा है, ओके। यानी कि इसीलिए अप्रोक्सीमेट वर्ड लिखा था। एग्जैक्टली बोला जाए कितना है तो निकाल के चेक करना पड़ेगा। अच्छा, अब मैंने बोला कि अप्रोक्सीमेटली इतना डिप्रिसिएट कर रहा है, लेकिन ये कुछ और होगा, आप निकालना चाहो निकाल सकते हो। ये है प्राइस करेंसी। प्राइस करेंसी का अप्रिसिएशन डिप्रेशन अगर निकाल रहे हैं तो बेस में क्या लेते हैं? फॉरवर्ड रेट। तो एक काम करो, वही 1.137 डिवाइडेड बाई इतना कर देना, 81.137।
मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, 1.40, यानी कि देखो ध्यान से, ये अप्रोक्सीमेट था, एक्यूरेट कितना है पता है? 1.40% एक्यूरेट है। इधर एक्यूरेट कितना था बताइए? ये था 1.42% का प्रीमियम था, एक्यूरेट था, ठीक है। ये निकाल भी सकते हैं हम लोग, कैसे निकालेंगे पता है? अरे ये प्रीमियम डिस्काउंट जो था ये यही तो था जो दोनों की जो प्रोपोर्शन है। आप मुझे बताओ, ये तो स्पॉट रेट है, इन दोनों कंट्री के इंटरेस्ट रेट ही तो प्रीमियम डिस्काउंट था, प्रोपोर्शन था। आप चेक करके देखो, ये देखो प्रीमियम डिस्काउंट अगर कभी निकालना हो डॉलर पे, ध्यान से सुनना, एक और नया फॉर्मूला मैं आपके सामने दे रहा हूं। तो वन प्लस रुपी का रेट डिवाइडेड बाय वन प्लस, यानी कि जिसका प्रीमियम डिस्काउंट निकाल रहे हो ना उसकी इंटरेस्ट रेट को बेस में डाल दो। हाँ जी, कितना आ रहा है बताइए? जीरो फाइव फाइव, ये आपका वन पॉइंट जीरो फोर टू आ रहा होगा, जो फोर पॉइंट टू परसेंट कर रहे थे ना आप लोग, इतना ही आ रहा होगा, चेक करो आप। क्योंकि डॉलर कितने प्रीमियम पे था बताओ, डॉलर के प्रीमियम कितना था? वन पॉइंट फोर, सॉरी मतलब हाँ, वन, सॉरी सॉरी वो गड़बड़ हो गया है, वन पॉइंट फोर टू है ना, एक सेकेंड, वन पॉइंट फोर टू है, वन पॉइंट फोर टू परसेंट है, तो जीरो वन फोर टू आ रहा होगा, चेक करो आप, यही आ रहा है ना। इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान से सुनना, एक्यूरेटली अगर प्रीमियम डिस्काउंट निकालना हो तो दोनों के इंटरेस्ट रेट का प्रोपोर्शन कर देना, one plus rupee rate divided by one plus dollar का रेट, ये जो होगा ना एक्यूरेट होगा। और अगर अप्रोक्सीमेट निकालना है तो डिफरेंस ले लो। डिफरेंस कैसे, तुम्हारा रेट हमारा रेट दोनों का डिफरेंस अप्रोक्सीमेट आ गया, एक्यूरेटली निकालना है तो दोनों के रेट का वन प्लस करके प्रोपोर्शन कर दो। लॉजिक भी बता दिया क्यों हो रहा है ऐसा, क्योंकि देखो यहाँ पे जो आपने प्रीमियम डिस्काउंट था, मुझे बताओ जितना से आप ये जो मल्टीप्लाई कर रहे थे, ये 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 देखो, ये जो है ये 83 पॉइंट में जो भी आपने मल्टीप्लाई किया, ये प्रोपोर्शन ही तो आपका प्रीमियम डिस्काउंट था, क्योंकि वो तो स्पॉट रेट है ना। देखो मैंने भी एक फॉर्मूला भी देने जा रहा हूं आपको, क्या मैं इसको ऐसे बोल सकता हूं, ये spot rate multiply by one plus premium discount, बोलोगे ये वन प्लस ये इतना आ गया ना, अरे तो इसमें से एक काम करो ना, ये माइनस वन करना पड़ेगा, क्योंकि ये तो वन प्लस प्रीमियम डिस्काउंट है, इसमें से एक हटा दो तो क्या बन जाएगा आपका इतना, ठीक है। अगर आप लोग प्रीमियम डिस्काउंट निकालोगे रूपी पे तो क्या होने वाला है पता है, रूपी बेस में जाएगा, फिर वन प्लस पॉइंट जीरो सेवन जाएगा, और ऊपर क्या जाएगा बताइए, जीरो फाइव फाइव। चेक करके देखो, आपको मैं बता दूं ऊपर कितना आया था, four two, four point two percent, one point four, four G, one point four zero percent आया था ना, इतना ही आएगा, चेक करके देख लो आप।
आएगा ही आएगा, कहीं और नहीं जा सकता क्योंकि हम पहले निकाल के बैठे हुए हैं ना। कैसे देखो आप, अभी जब आप निकाले थे तो आपने रुपी का डिस, आ, डिस्काउंट कितना बोला था बताओ? एक्यूरेटली बोला था 1.4 परसेंट, तो यही 1.4 आना चाहिए ना। ये देखो रुपी का जो डिस्काउंट अगर आपको निकालना है ना तो आप क्या करो, डॉलर का रेट डिवाइडेड बाय रुपी का रेट, देखो 1.4 परसेंट आ गया। कुछ लोग अभी कैलकुलेशन करें, चलो ठीक है करते one point zero five five divided by one point zero seven और माइनस वन। अच्छा कुछ गड़बड़ हो रखी थी, एक सेकेंड। अच्छा ठीक है, वो डिस्काउंट है ना, तो डिस्काउंट तो निगेटिव में आएगा ना, ठीक है। वो मैंने उसको प्रीमियम के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ लिया था, नहीं गलत है। आ, ये आएगा आपका समथिंग माइनस वन करने के बाद इतना आएगा आपका, ठीक है। तो आप देख लो कितना समथिंग माइनस वन करने से आएगा, one point zero five five divided by one point zero seven, ये आ रहा होगा आपका point nine eight five nine eight. कोई बात नहीं, मुझे ये पता था, रिजल्ट मुझे मालूम था कि माइनस में 1.4 परसेंट आएगा। वेरी सिंपल, माइनस आ रहे मतलब डिस्काउंट, और कितना परसेंट बताया 1.4 परसेंट, तो अभी आपने निकाला भी था। ओके, तो अब कंक्लूड कर ले, दोनों कंट्री के जो इंटरेस्ट रेट का, सॉरी उसका जो डिफरेंस है इंटरेस्ट रेट का, वो क्या है बताइए? Premium discount. अब आप मुझे बताना, अगर जब पहले की बात करो, अभी जैसे 2000, जब ये 2008 के बाद जब रिसेशन में गया यूएस, तो अपने इंटरेस्ट रेट क्या कर चुका था पता है? जीरो जीरो। पंद्रह तक 2000, 2015 में जाके फर्स्ट टाइम उसका इंटरेस्ट रेट बढ़ा है। 2008 में जब लेमन ब्रदर बैंकरप्ट हुए और जब रिसेशन में गए यूएस, तो 2008 से 2015 कितने साल हो गए बताइए? सेवन ईयर। सेवन ईयर तक ट्रेजरी बिल की जो उसकी जो गवर्नमेंट की जो रेट है वो कितने परसेंट के आसपास गए? जीरो के आसपास, ठीक है। और 15 में जाके फर्स्ट टाइम रेट बढ़ी है। अब मुझे बताइए, इसका मतलब हमारे करेंसी ज्यादा डिप्रिसिएट किया होगा किस पीरियड में? उस आठ से लेके पंद्रह के बीच में। अब जाके चेक करना, समझ में आ गया बात? इसका रीजन ये है क्योंकि आपने इंटरेस्ट रेट कर लिया जीरो, भाई कितना बड़ा, अभी आज अगर यूएस में इंटरेस्ट रेट जीरो हो जाए तो देखो कितना गैप आ जाएगा, सात परसेंट की गैप आएगी, मतलब डॉलर करेंसी सेवन परसेंट क्या हो गया बताइए, अप्रिसिएट करेगा, और रूपी करेंसी सेवन परसेंट डिप्रिसिएट करेगा। यानी कि गैप जितना कम हो करेंसी पे उतना कम प्रीमियम डिस्काउंट जाएगी। समझ में आ गया बात? तो अभी कुछ सालों से गैप क्या है, बहुत कम है, इसीलिए करेंसी क्या हो रहा है बताइए, बहुत कम, ना के बराबर डिप्रिसिएट हो रही है। समझ में आ गया? और अगर मान लीजिए आने वाले कुछ टाइम पे ये पहुंच जाए दस परसेंट पे, अपना छोड़ देते हैं, क्योंकि बहुत बार जब अपना नहीं हो पाते हैं तो हम क्या करते हैं, दूसरे के तरीके से सोचते हैं। हम कहते हैं यूएस भाई साहब तो कितने पे चले जा, दस परसेंट पे।
तो क्या बोलेंगे, इंडिया की तरक्की हो रही है। नहीं, इंडिया की तरक्की नहीं हो रही थी, वो तो वो <laughs> हमें यूएस बर्बाद हो रहा था, इसीलिए आपको क्या लग रहा है हमारे अपनी तरक्की दिख रही है आपको, है ना जी। ओके, तो अभी आप समझो, चलो तो चलो अब एक काम करते हैं, ये तो हो गया। अब मान लीजिए फॉरवर्ड रेट मुझे निकालना है, तो फॉरवर्ड रेट कैसे निकालूं बताओ। जो स्पॉट रेट है उसमें अगर मैं वन प्लस प्रीमियम डिस्काउंट से मल्टीप्लाई कर दूं तो बन जाएगी बात, बताओ ना। प्रीमियम, अगर प्रीमियम पे जा रहे कोई करेंसी तो प्रीमियम बढ़ा दो, डिस्काउंट पे जा रहे घटा दो, यही तो हमने पढ़ा था अभी। तो डॉलर अगर प्रीमियम पे जा रहे तो अभी इसको आपने कल क्या किया था बताइए, अभी जो वन प्लस प्रीमियम है कैसे निकाला था बताना। वन प्लस प्रीमियम जो निकाला था, वन प्लस रूपी का rate divided by one plus dollar का रेट, ठीक है। तो बस यही पैरिटी का फॉर्मूला बन गया, यानी कि जो स्पॉट, लेकिन एक चीज याद रखना, स्पॉट रेट कैसे होना चाहिए, रूपी पर डॉलर होना चाहिए। अगर डॉलर बेस करेंसी है तो बेस में यहाँ डॉलर जाएगा, और अगर मैंने इसको उल्टा कर दिया, रूपी पर डॉलर अगर सॉरी डॉलर पर रूपी कर दिया, तो याद रखना बेस में क्या डाला आपने, बेस करेंसी मतलब पर यूनिट करेंसी रूपी है। याद रखना मैं हमेशा इसको ऐसे ही पढ़ता हूँ, रूपी नहीं नहीं रूपी पर डॉलर पर रूपी पढ़ता हूँ, क्योंकि मोर देन 80% क्वेश्चन के अंदर ना थियोरेटिकल कोटेशन है क्वेश्चन के अंदर। जो ऑफिशियल कोटेशन था ना आईएसओ कोड वाले जो मैंने कल बताया था, वो बहुत कम जगहों पे कुछ क्वेश्चन में जो रिसेंट में आया है, क्योंकि पहले तो थियोरेटिकल कोटेशन ही होता था। नए नए क्वेश्चंस वगैरह जो आए हैं ना, तो नए लोग जिसको मार्केट की नॉलेज है, जिनको ऑफिशियल कोटेशन पता है, उन लोग क्या कर रहा है बताइए, ऑफिशियल कोटेशन आ रहा है आईएसओ कोड के साथ। जैसे गूगल पे सर्च करने जा रहे हैं, अगर ये गूगल पे सर्च करूँ तो क्या होगा बताइए, अगर ये गूगल पे सर्च करूँ तो मुझे आईएसओ कोड के साथ करना पड़ेगा और लिखना पड़ेगा यूएसडी आईएनआर। तो आप मुझे बताइए यूएसडी आईएनआर अगर मैं लिखूं, ठीक है, तो ये क्या है, इसका मतलब बताइए, रूपी पर डॉलर है यहाँ पे, रूपी पर डॉलर है। तो हम जब भी इसको इंटरप्रेट कर रहे हैं ना, तो मैं थियोरेटिकल इंटरप्रिटेशन लेके चलता हूँ, ध्यान से सुनना आप लोग, ठीक है। क्या पढ़ता हूं मैं इसको, डॉलर पर रुपीज, वन रुपी के बदले, इसका मतलब बेस में क्या है बताइए, रुपी, तो यहाँ क्या डालना पड़ेगा, रुपी, और यहाँ क्या डालना पड़ेगा, डॉलर। खत्म हो गया हमारा क्या बताइए, आईआरपीटी, ठीक है। अब कॉन्सेप्ट पढ़ते रहिएगा, मैं कॉन्सेप्ट रीड नहीं कर रहा, मैं चलता हूँ सीधा क्वेश्चन पे। अब ये देखो फॉर्मूला बस देख लो आप, एक बस ये देख लो आप कि रूपी पर डॉलर अगर मैंने लिया तो रूपी लूंगा ऊपर, डॉलर लूंगा नीचे। पीआईआर का मतलब पीरियोडिक रेट, क्योंकि अभी मैंने वन ईयर का लिया था ना, अगर सिक्स मंथ का केस बनेगा तो, तो सिक्स मंथ का रेट लेना पड़ेगा ना मैं। और अगर मैंने डॉलर पर रूपी लिया तो, डॉलर जाएगा ऊपर, रुपी में जाएगा बेस, बेस में। देखो इसका क्या मतलब है, देखो रुपी पर डॉलर, इसका क्या मतलब है बताओ, डॉलर पर रुपी। चलो खत्म हो गई ये सारे चीज। लॉजिक बिहाइंड जो भी बता रहे थे यही सब एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर कहीं पे मिस्टेक्स वगैरह होगा तो आप मुझे बता दीजिएगा। ये देखो रियल लाइफ डेटा यहाँ पे ले रखा है, उस टाइम की बात करें जब हमने ये डेटा उठा रखा है, जब नोट्स बना रहे थे तब की बात है। ये नोट्स बनी है जुलाई 2023 में, तो वहाँ पे देखना, वहाँ पे टी बिल रेट चल रहे थे 6.7%, ठीक है, यानी कि 3.35% सिक्स मंथ के लिए था। टी बिल रेट यूएस में चल रहा था 5.3%, अभी हमारा कितना है बताइए, 5.5, और इधर हमारे था 7% लिया था हमने, वैसे 7.2 दिख रहा था हमें, थोड़ा सा दोनों में ज़्यादा ही है। ओके, स्पॉट रेट आरबीआई का उस टाइम चल रहा था कितना, ये वाले रेट, अभी जो हमारा चल रहा था 83.1155, तो कोई बात नहीं, यहाँ से आप लिंक कर लेना, कौन सी बड़ी बात है। ये सारा चीज़ हमने लिंक करके दिया है, ये देखो इवन हमने स्क्रीनशॉट भी दे रखा है उस टाइम का, ठीक है, कि इस डेट के लिए, क्योंकि जहाँ हम बैठे थे वहाँ के 6 मंथ का एनालिसिस करा हुआ है, तो एक्सपायरी डेट ये था और ये वाले रेफरेंस रेट था आरबीआई का, और ये था 6 मंथ का, जैसे अभी दिखाया था ना स्क्रीन। तो अब आपको समझ आ रहे होंगे। तो अब, अब इतना तो पॉसिबल है ही नहीं कि अब मैं रिसेंट स्क्रीनशॉट से इस नोट्स को क्या करूँ, अपडेट कर पाऊँ। कोई बात नहीं, ये सारा कुछ मैंने दिखा के वेरीफाई करा दिया है, ठीक है। यहाँ पे फिर कुछ एनालिसिस करके दिखा रखा होगा कि एक साल वाले क्या है, कैसे है, वो सारा चीज एनालिसिस करके यहाँ पे दिखा रखा है। ये रहा देखो, ये मैंने इवन मैंने बोला ना कि गूगल पे सर्च करके भी डाल रखा है ताकि आपको पता चले कि मैंने कहाँ से डेटा सब उठा रखा है, क्योंकि रियल लाइफ का डेटा ले रखे है ना इसमें, तो जो कोई पढ़ेगा उसको अब क्या हो जाएगा, सारा कुछ अपना लिंक कर लेगा कि देखो वहाँ पे 5.29 चल रहे थे 6 मंथ वाले टी बिल रेट, और यहाँ पे कितना चल रहे थे, जो भी कुछ है लिंक करके सारा एनालाइज करके दिखा दिया। अब बात करें थे हम किसकी, प्रीमियम डिस्काउंट की। प्रीमियम डिस्काउंट जो हमने अभी निकाला था वो इंटरेस्ट रेट को यूज करके यूज किया था, याद रखना। एनएससी में जो रेट कोटेड है उसका प्रीमियम डिस्काउंट अलग था। अभी जो हमने four point one point four two percent या 1.4% जो हमने निकाला था वो कौन सी वाले रेट था, फेयर या एक्चुअल? फेयर। इंटरेस्ट रेट को डिफरेंस से फॉरकास्ट किया था, एनएससी में तो कुछ और चल रहा है। एनएससी का प्रीमियम डिस्काउंट सेम है या अल-, अलग है जी बताओ महापुरुष। 90 डिग्री पे बैठना होता है क्लास में, बाबा रामदेव क्या बोलते हैं, 90 डिग्री पे बैठोगे तो बुढ़ापे थोड़ा लेट आएगा, अगर 120 डिग्री पे बैठेंगे तो क्या होगा बताइए, बुढ़ापे थोड़ा जल्दी आ जाएगा। हाँ, तो इसलिए 90 डिग्री पे बैठा करिए। बताओ मैंने कुछ पूछा अभी, हमारे मार्केट में क्या प्रीमियम डिस्काउंट वही है जो हमने फॉरकास्ट किया है? नहीं, मुझे बता दीजिए मार्केट में कितना है। ये लो आपके सामने सब कुछ पड़ा हुआ है, ये लो आपके सामने सब कुछ पड़ा हुआ है, मुझे कैलकुलेट करके दो। हमने जो निकाला 1.42% that premium discount, premium on dollar is fair premium forecasted by using interest rate of two countries.
1.42% और रुपी के लिए कितना पड़ा फॉरकास्ट किया था हमने? 1.4। वो फेयर था, किसको देख के हमने फॉरकास्ट किया था? इंटरेस्ट रेट को। आपके पास देखो दो रेट भी था आपके पास, दिस इज, ये जो रेट है कौन सी बताओ? आरबीआई का रेफरेंस रेट, आरबीआई का रेफरेंस रेट 83.115, आपके मार्केट में कितना चल रहा है बताइए? 84 पॉइंट समथिंग। ये जो प्रीमियम डिस्काउंट है एक्चुअल है, फेयर और एक्चुअल में जिस दिन भूल गए, गए आपके आईआरपीटी। ज्यादा टाइम लग गई, करो ना जल्दी, थोड़ा सा निकालो ना, मेरे को हड़बड़ी हो रही है। <laughs> हड़बड़ी करना ही पड़ेगा, तो सब गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि टाइम पे खत्म करना है ना इसको। कितना आ रहा है? 1.70। जबकि देखो हमारा फेयर क्या कहता था? 1.42 प्रीमियम ऑन डॉलर। अब यही सब मुसीबत आएगा क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन में आपको क्या बोलेगा? कैलकुलेट प्रीमियम डिस्काउंट। अब आप क्या बोलोगे, सर कौन सी वाले, इंटरेस्ट रेट को देख के या एक्सचेंज रेट को देख के? एक्सचेंज रेट को अगर देखूं तो कुछ और आ रहा है, इंटरेस्ट रेट को देखूं कुछ और आ रहा है। तो इंटरेस्ट रेट को देख के जो हम निकाल रहे हैं वो कौन सी है? फेयर। इसको देख के जो निकाल रही है क्या है? एक्चुअल। बोलोगे एक्चुअल कैसे हो गया? ये मार्केट का रेट एक्चुअल है नहीं, तो डिफर करेगा कि नहीं करेगा? अब कभी-कभी क्वेश्चन में क्या होता है पता ही नहीं चल रहा होता है कि वो फेयर पूछ रहा है वो एक्चुअल पूछ रहा है, तो कोई बात नहीं, दोनों निकाल के दे देंगे। आप एक चीज में बार-बार क्या कह रहे हो, अगर आप लॉजिकली सोच चुके हो कि हो क्या रहा है तो आप अपने हिसाब से अप्रोप्रिएट कुछ भी सॉल्यूशन दे दो, कुछ नहीं जाने है। हमेशा इंस्टीट्यूट कहते हैं अप्रोप्रिएट सॉल्यूशन दीजिए, मार्क्स मिलेंगे आपको। ठीक है यहाँ तक? ओके। तो यही चीज हमने यहाँ पे बोला है कि देखो आप जब प्रीमियम डिस्काउंट निकालने जाओगे तो हमने यहाँ पे क्या बोला है कि देखो हम निकाल रहे हैं प्रीमियम डिस्काउंट ऑन डॉलर, ये रहा, किस पे निकाल रहे हैं बताइए? डॉलर पे। तो आप क्या कर सकते हो, डॉलर बेस में one plus P R of rupees, one plus P R of dollar और माइनस वन। माइनस वन क्यों कर रहे हैं बताओ? क्योंकि ये वन प्लस प्रीमियम आ रहा है, वन प्लस प्रीमियम है तो वन हटा दिया तो क्या बच गया बताइए? Premium discount. अब एक काम करो, इसमें से एलसीएम ले लो, इन दोनों में एलसीएम ले लो one plus P R dollar का, तो क्या होगा पता है, इससे इसमें मल्टीप्लाई हो जाके ऊपर चला जाता है न्यूमरेटर पे, एलसीएम लेने आता है। तो इसको क्या करो, एलसीएम लेंगे तो ये लाइन बढ़ा बड़ा कर देंगे, ये नीचे आ गया तो माइनस रहेगा और जो वन था ना वन में इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो minus one plus P I R F किसका बनेगा बताइए? डॉलर का। इतना मैथमेटिक्स आ गया तो काम खत्म। जैसे होता क्या था, कुछ लोगों को इतना मैथमेटिक्स भी नहीं आ रहा होता है। अब मान लीजिए एक्स बाई टू वाई है और माइनस वन होगा, तो इसको कैसे कर सकते हैं पता है? टू वाई को एलसीएम, एलसीएम ही बोलते थे हम लोग, ठीक है, और ये हो गया एक्स माइनस, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दो टू वाई, ये जो वैल्यू है ना वो यही वैल्यू है।
बोलो कैसे? सेग्रीगेट करके देखो। सेग्रीगेट कैसे करेंगे? X divided by two y minus two y divided by two y, और ये देखो two y two y cancel होके वन बच गए। तो वही काम हमने किया है। तो क्या आप चाहो तो एक और काम कर सकते हो कि देखो अब आप मुझे बताइए ये माइनस वन है और ये प्लस वन है, कैंसिल हो गया, तो क्या यही वाले फार्मूला बन गया? देखना आप ध्यान से, ये माइनस हो जाएगा फिर, तो क्या बचा बताइए? P I R of rupee minus P I R of dollar, ये देखो P I R of rupee minus P I R of dollar divide one plus P R, यानी कि जो अभी आपने पढ़ा था ना कि दो कंट्री का जो इंटरेस्ट रेट डिफरेंस है वो क्या है बताइए? प्रीमियम डिस्काउंट, लेकिन वो अप्रोक्सीमेट टर्म में था, यानी कि ये जो न्यूमरेटर दे रहा है ना आपका P I R of rupee minus P I R of dollar, seven percent minus five point five percent, that is the approximate. अगर एक्यूरेट करना हो तो क्या करो आप, सीधा वन प्लस डॉलर के रेट से डिवाइड कर दो। यानी कि क्या किया हमने, ये देखो ये था ना आपका अप्रोक्सीमेट, इसको डिवाइड करो कितने से, one plus point zero five five से, देखना पहुंच जाओगे यहाँ पे। इतने सारे रास्ते हम इसलिए देख के रखते हैं कि कब किसकी जरूरत पड़ जाए नहीं पता चलेगा हमें। तो हमने क्या बोला कि 1.5 तो अप्रोक्सीमेट था, इसी अप्रोक्सीमेट को एग्जैक्ट बना लो जी। तो क्या करो बताओ, 1 प्लस किसका प्रीमियम डिस्काउंट है, डॉलर का, तो एक काम करो 1 प्लस डॉलर के रेट से डिवाइड कर दो इसको, कहाँ पहुंच गया बताइए, देखिए 1.42 पहुंच गया। एक काम करो, इस ये भी कर सकते थे आप, ये है आपका अप्रोक्सीमेट, इसको एक्यूरेट बनाना है ना, किसका प्रीमियम डिस्काउंट है बताओ, रुपी का, नो रुपी का, रुपी का डिस्काउंट है ना। एक काम करो इसको डिवाइड करो वन प्लस पॉइंट जीरो सेवन से, देखो वहां पहुंच जाओगे। क्या बात है, मैजिक चल रहा है। सीधा डिफरेंस ले लिया अप्रोक्सीमेट, जिसका प्रीमियम डिस्काउंट है उसके रेट से डिवाइड कर दो वन प्लस पॉइंट जीरो से, तब भी क्या हो जाएगा बताइए, डिस्काउंट पे। लेकिन ये जो यूज किया आपने इंटरेस्ट रेट को, ये सब फेयर आ रहा है। एक्यूरेट निकालना है तो रेट देखो, अब आप बोलो कैसे रेट देखेंगे और फिर निकालेंगे जैसे एनएससी पे जाके। चलिए तो होप ये भी आपको क्लियर हो गया। अब ये प्रीमियम डिस्काउंट हमने निकालने का फॉर्मूला दिया। ऐसा भी हो सकता था, पता है ये रुपी पे था, रुपी पे करेंगे तो ये जाएगा रुपी, हाँ देखो डॉलर माइनस रुपी निगेटिव आ गए 1.5%, रुपी वाले रेट से डिवाइड कर देना, या डॉलर ऊपर रुपी नीचे, बिल्कुल सही है। आप चाहो तो एक और काम कर सकते हो, जो रेट हमने यूज किया था उससे क्या फेयर रेट आ रहा था, कहाँ गए कहाँ गए कहाँ गए, ये रहा ये रहा ये रहा, ये देखो ध्यान से, ये फेयर रेट था नहीं कि नहीं था? अगर मैं इस रेट को यूज करके जो मैं प्रीमियम डिस्काउंट निकालूंगा वो भी तो फेयर है। क्यों फेयर है? उचित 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 क्यों है बताओ?
क्योंकि ये इंटरेस्ट रेट को यूज करके फॉरकास्टेड फॉरवर्ड रेट है, ना कि एनएससी का मार्केट का एक्चुअल फॉरवर्ड रेट नहीं है। तो अगर आपने इसको यूज करके प्रीमियम डिस्काउंट निकाला तो वो भी तो फेयर ही है। इसका मतलब एक और रास्ता आ गया हमारे पास। अरे तो इतने सारे रास्ते कुछ भी यूज कर लेंगे। अब यह मैंने क्या लिखा है यहाँ पे कि देखिए, now confusion arises which method to be use to calculate premium discount. मैं इस मेथड से जाऊँ या मैं इस मेथड से जाऊँ, बताइए। मैंने रिजर्व वो नहीं दिया। If forward rate is given and asks to calculate premium discount, then क्या करोगे बताइए? यही वाले फॉर्मूला यूज कर लो क्वेश्चन में अगर फॉरवर्ड रेट गिवन है तो। अगर क्वेश्चन में फॉरवर्ड रेट नहीं गिवन है और आपको सिर्फ क्या दे रखा है बताइए, इंटरेस्ट रेट, तो फिर if forward rate is not given but interest rates are given and asks to calculate premium discount, then use this formula. इसे माइनस वन करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, है ना। इतना माइनस वन और इतना माइनस वन, वैसे नहीं भी लिखेंगे तो समझ में आ गई कि वन प्लस प्रीमियम डिस्काउंट है। ठीक है, यहाँ तक। अब आते हैं परचेजिंग पावर। एक काम करते हैं, पहले कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सॉल्व क्या करेंगे, तो क्वेश्चन तो बहुत आसान है, तो पाँच मिनट में क्वेश्चन, क्वेश्चन खत्म हो जाता है। परचेजिंग पावर भी खत्म करते हैं पहले, फिर बात करेंगे बाद में। ये देखो, अब कौन सी आगे बताइए, परचेजिंग पावर पैरिटी थियरी, इसी को बोलते हैं इन्फ्लेशन रेट पैरिटी थियरी। अब बात वही आ गई, inflation rate parity theory, IRPT ही बन रहा है कि नहीं बन रहा है? तो नॉर्मली कंफ्यूजन हो जाएगा, आईआरपीटी का मतलब क्या है, इंटरेस्ट रेट का पैरिटी या इन्फ्लेशन का पैरिटी। इसीलिए लोगों ने पीपीपीटी बोलने लग गया कि परचेजिंग पावर का पैरिटी वो इन्फ्लेशन का पैरिटी है। ठीक है, इंडिया का इन्फ्लेशन कितना? गलत, इन्फ्लेशन पूछा है, जागो जागो ग्राहक जागो। 5.7 था, 5.69 था शायद, मैंने 7 बोला था हमने, कोई बात नहीं, ये रहा, हमने रखा है ऊपर सर्च करके। कहाँ गए भाई, कहाँ गए, कहाँ गए, हटाया नहीं था मैंने, ये रहा देखो 5.7 और सीपीआई इसका कितना था, 3.4। ओके, 5.7 एंड 3.4 था, नहीं लाइन लग रहा है ना, बट 4 है ये। <laughs> हाँ जी, ये कितना बताओ, 5.7, ये कितना है, 4। अच्छा आप मुझे बताइए, ये भी वही कॉन्सेप्ट कहता है, इसमें कुछ भी डिफरेंट नहीं है, सिर्फ इंटरेस्ट को रिप्लेस करते जाओ किससे, इन्फ्लेशन से, आगे परचेजिंग पावर।
लेकिन कैलकुलेशन की मेथड थोड़ा बदल जाता है, क्योंकि पहले आपने लोन लेके कैलकुलेशन किया था, अब यहाँ लोन कैसे लोगे? कोई बात नहीं, तब भी हो जाएगा। देखो प्राइस से कंपैरिजन करेंगे, परचेजिंग पावर किस चीज को बताता है? प्राइस से। तो वन ईयर बाद के सामान का प्राइस निकालेंगे और उसको पैरिटी पे डालेंगे, पहुंच जाएंगे वहीं पे हम लोग। इसका मतलब क्या हुआ, देखो एक एक करके मैं बोलते जाता हूँ, अब मुझे टाइम नहीं लगेगा। ये करेंसी डिस्काउंट पे जाएंगे, ये करेंसी प्रीमियम पे जाएंगे। कितने प्रीमियम डिस्काउंट? अप्रॉक्सीमेट टर्म में बोल सकते हैं। इसकी प्रीमियम ये जाएगा डिस्काउंट पे, ठीक है, कितना अप्रॉक्सीमेटली? तो ये कहता है 5.7 माइनस 3.4, अप्रॉक्सीमेटली कहते हैं two point two point three percent discount पे जाएंगे, ठीक है। तो बोलोगे कॉन्ट्राडिक्शन आ गई, अब तो इंटरेस्ट रेट कुछ और कहता है, इन्फ्लेशन कुछ और कहता है। कहते हैं हाँ वो तो होगा ही, वो तो होगा ही। इन्फ्लेशन अपने हिसाब से बोलेगा, वो अपने हिसाब से बोलेगा, और मार्केट अपने हिसाब से चलेगा। क्या क्या लगता है मार्केट में इंटरेस्ट रेट पैरिटी प्रिवेल कर रहा है? अगर होता तो एग्जैक्ट मैच करता ना, एग्जैक्ट तो नहीं हो रहा है, तो कोई बात नहीं, यहाँ से भी एग्जैक्ट मैच नहीं होगा। समझ में आ गया बात? तो इन्फ्लेशन कुछ और बोलता है, इंटरेस्ट कुछ और बोलता है। लेकिन अगर इंटरेस्ट और इन्फ्लेशन अगर एग्जैक्टली सेम होता तो फिर आपका डिफरेंस नहीं आता। यहाँ पे क्या है कि दोनों के बीच का गैप में डिफरेंस है। यहाँ पे गैप चल रहा है 2.3 की, वहां पे गैप चल रही थी 1.5 की। समझ में आ गया बात? तो इसकी वजह से आपको अभी यहाँ पे थियरी कुछ और बोलेगा। ओके, ये थियरी क्या बोलता है बताइए कि ये प्रीमियम पे जाएगा। कितने प्रीमियम पे जाएगा जी? अप्रॉक्सीमेटली 2.3% पे। मैं कहता हूं एक्यूरेटली बताओ, तो कहते हैं देखो एक्यूरेट जो जाएगा ना, जिसका है उससे पहले रेट से डिवाइड कर दो, ठीक है। 2.3 डिवाइडेड बाय 1.034, ये कहता है कि एक्यूरेटली अगर चेक करोगे तो 2.22% जाना चाहिए। इसके लिए चेक कैसे निकाला हमने? दोनों का डिफरेंस डिवाइडेड बाय 1 प्लस उसी का रेट, उसका रेट कितना चल रहा है बताओ? थ्री थ्री फोर ना, तो 1.034 ले लिया मैंने, ठीक है यहाँ तक ओके। इसका एक्यूरेटली कितना जाएगा बताइए? इसका जाएगा 2.3 डिवाइडेड बाई 1.057, ये जा रहा है आपका मोटा मोटा 2.18%। और मैंने बोला भी था परसेंटेज डिस्काउंट हमेशा छोटा रेट होगा प्रीमियम से, क्योंकि इसका बेस होता है बड़ा, इसका बेस होता है छोटा, इसकी वजह से आपका ऐसे चलता है। ये कह रहा है कि जब भी अगर आपको फॉरवर्ड रेट निकालना हो या एक्सपेक्टेड रेट निकालना हो तो स्पॉट रेट मल्टीप्लाई बाय, कह रहे किसका निकाल रहे हो, अगर डॉलर का निकाल रहे हो तो वन प्लस इन्फ्लेशन रेट किसका लेना बताओ, रुपी का, क्योंकि बेस में डॉलर है तो डॉलर को बेस में ही रखना इधर भी। इन्फ्लेशन लेना किसका बताइए, डॉलर का। इस तरीके से आपका फ्यूचर का रेट जो है ना वो फॉरकास्ट कर सकते हो, इन्फ्लेशन का पैरिटी बोला।
हम कहते हैं ये कैसे बना जी? कहते लो बना देता हूं अभी। ये कहता है कि प्राइस से मैच होती है हमारा, किससे? प्राइस से। हम कहते कैसे? कहते ये देखो, एक कंट्री में मान लीजिए ये है कोई प्रोडक्ट, परचेजिंग पावर पैरिटी क्या कहता था कि स्पॉट रेट मान लीजिए हमने अज्यूम करा है फिलहाल 82 का। इसका मतलब क्या हुआ कि कोई सामान अगर यूएसए में डॉलर ट्वेंटी का है तो वो सामान इंडिया में 1640 का होगा। चेक करके देखो, तभी जाके दोनों क्या हुआ बताइए, इक्वल हुई, क्योंकि परचेजिंग पावर पैरिटी कहता ही यही है कि सेम सामान दो कंट्री में क्या होगा, एक ही रेट पे होगा। तो ये आपका कितना आ गया बताइए, 1640 और ये है 20, दोनों को इक्वल कर दिया तो डॉलर वन का इतना डिवाइड बाई इतना 82 रेट आ गई। तो ये हमने बोला है स्पॉट रेट है जो कि इंडिया में कोट किया गया है। अब एक काम करते हैं, दोनों कंट्री का इन्फ्लेशन ले लेते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ इन्फ्लेशन ले रखा है कुछ 5% का, कहाँ पे बताइए, इंडिया में मैंने 5% ले रखा है और वहां पे 3% है। ठीक है, कोई बात नहीं, 2% का गैप है और अभी भी हमारा भी कितना चल रहा था बताइए, टू पॉइंट समथिंग परसेंट है, तो चलेगा, मोटा मोटा लॉजिकली रेट ले रखा है, कोई इशू नहीं है। तो आप मुझे बताइए यूएस में जो वही सामान होगा वो 3% महंगा होगा क्योंकि इन्फ्लेशन सामान को महंगा करता है, है ना। तो कितना पे पहुंचा बताइए, 20.60। और आप मुझे बताइए यही सामान इंडिया में कितने का होगा, यही सामान का प्राइस हो जाएगा 1722। तो परचेजिंग पावर पैरिटी क्या कहता है, 1 ईयर बाद इन दोनों की प्राइस क्या होनी चाहिए बताइए, सेम होना चाहिए। तो ये देखो आप 20.66 इक्वल टू 1722, हमारा एक्सचेंज रेट आ गया कितना बताइए, 83.5299। आप एक काम करो, इसको ना थोड़ा सा फॉर्मूला का शेप देते हैं, कैसे मुझे बताइए, ये 1722 कैसे आया बताइए, आज के one six five zero, अ, फोर जीरो पे 5% ऐड करके, तो ये देखो 1640 पे 5% ऐड किया। ओके, आप मुझे बताइए कैसे आया, 20.60 कैसे आया बताइए, आज की प्राइस पे 3% ऐड करके, तो ये देखो आज की प्राइस पे 3% ऐड कर दिया। अब एक काम करते हैं, इसको थोड़ा अलग कर देते हैं, इसको अलग कर दो तो क्या ये 82 था, यही तो स्पॉट रेट था बताइए, क्योंकि आज की प्राइस ये दोनों यही तो स्पॉट रेट डिसाइड करके दिया था। तो ये देखो ये बन गया हमारा स्पॉट रेट और मल्टीप्लाई बाय देखो क्या बना आपका, 1 plus inflation rate in India divided by 1 plus inflation rate in USA. और यही तो 1 प्लस प्रीमियम डिस्काउंट था, क्योंकि आज के रेट को बढ़ा रहा हूं कितने परसेंट से, जितना परसेंट का प्रीमियम है, तो 1 प्लस उतना परसेंट प्रीमियम नहीं बन गया। तो यही चीज हम बोल रहे हैं कि spot rate multiply by inflation का रुपी, इन्फ्लेशन इनका बताइए डॉलर। कुछ भी डिफरेंट था पैरिटी, इंटरेस्ट रेट पैरिटी में और इन्फ्लेशन रेट पैरिटी में कुछ भी नहीं, बस डिफरेंस बस एक चीज का था कि ये डिसाइड जो हुई थी ना, ये प्राइस को इक्वल करके वो डिसाइड हुआ था फ्यूचर के वैल्यू को डिसाइड करके, बस इतना ही डिफरेंस है और कुछ नहीं है, फॉर्मूला तक सेम है। ठीक है, अब यही चीज हमने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब ये प्रीमियम डिस्काउंट फिर वही काम आएगा जो हमने बताया अभी कि दोनों के जो इंटरेस्ट रेट का डिफरेंस है उसमें डॉलर के रेट से क्या करो, 1 प्लस करके डिवाइड कर दो, या 1 plus P R of rupee divide by 1 plus P R of dollar minus one.
ठीक है यहाँ तक। और या तो आप चाहो तो रुपी का निकालना चाह रहे हो तो बेस में लेना रुपी, और यहाँ भी बेस में क्या रख सकते हो रुपी, क्योंकि ये दोनों एक ही चीज है। एक में हमने क्या किया, प्रोपोर्शन माइनस वन किया है, और एक में एलसीएम लेके इसको ऊपर कर दिया, तो ये दोनों का डिफरेंस आ जा रहा है, बाकी कोई भी डिफरेंस नहीं है। आप एक चीज याद रखना, कुछ लोग ये सोचते हैं कि सर एक चीज जान लिए तो क्यों पांच चीज मैं जानूं। मैं कहता हूँ गली घर जाने का एक गली देख लिया तो पांच गली क्यों देखे, पांच गली इसलिए देखो ताकि भंडारा जब हो रहा होगा तो हमें दूसरे गली से घर जाना पड़े, ऐसा ना हो कि मुझे वही भंडारा के टेंट में बैठना पड़ जाए। समझ में आ गया बात? तो मैं इतने सारे मेथड्स इसलिए दे रहा हूँ, अब तो और भी ज़्यादा जरूरी है जानना, क्योंकि एमसीक्यू में तो फटाक से कैलकुलेटर पे आंसर निकालना है, टिक आपको टाइम सेव करेगा। समझ में आ गया बात? अब जहां पे जो इन्फॉर्मेशन हमें दिखेगा वही कर लेंगे। अब मान लीजिए कहीं पे दोनों कंट्री का इंटरेस्ट रेट दिखता ही नहीं हमें, इन्फ्लेशन दोनों का दिया नहीं, दोनों का एक क्वेश्चन है ऐसा जिसमें दोनों का डिफरेंस पता है और दोनों का इंडिविजुअल रेट नहीं पता है, और कहते प्रीमियम डिस्काउंट बताओ, तो वही डिफरेंस ही बोलना पड़ेगा ना मुझे, एक्यूरेट दिखा दे ही नहीं सकते हम, क्योंकि एक्यूरेट अगर निकालना है तो आपको पता है किसी न किसी एक रेट के बेस से डिवाइड करना पड़ेगा, वन प्लस समथिंग, रेट दिया ही नहीं है, कोई बात नहीं, दोनों के डिफरेंस अप्रोक्सीमेट होता है कि नहीं होता है, बोल देंगे। जितना दो कंट्री के इंटरेस्ट रेट का डिफरेंस या इन्फ्लेशन का डिफरेंस है वही क्या हमारे लिए प्रीमियम डिस्काउंट। ठीक है, सरदर्द कर रहा है मेरा, क्या करूं? हाँ क्या ले लूं? अच्छा ब्रेक ले लूं, तो ब्रेक से सरदर्द, सरदर्द ठीक हो जाता है। मेरे सरदर्द उस वाले नहीं है, मेरा सरदर्द ये है कि डेढ़ घंटे क्यों लगी इसमें, ठीक है, इसलिए सरदर्द हो रही है और कुछ नहीं है। आ, चलो कोई नहीं, आ, कहाँ पहुंच गए, एक घंटे अट्ठाईस मिनट लग गई भाई। चलो कोई नहीं, इसको भी खत्म करते हैं, फिर ब्रेक लेते हैं, देन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तीनों कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा। तीन है इस पे based, interest rate parity theory, exchange rate determination theory पे तीन कॉन्सेप्ट था हमारा। कितने पेज था ये देखो ना, पेज भी तो बहुत थे ना, नहीं नहीं आता, ये देखो, एक है IRPT, interest rate parity theory, PPPT, purchasing power parity theory, international Fisher effect IFE. IFE क्या कहता है कि इन दोनों के बीच में ना, किसके, इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन रेट के बीच के रिलेशनशिप बताता है कौन, आईएफई, इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट। जो अभी बोला था ना मैंने कि जिस कंट्री की इन्फ्लेशन ज्यादा होता है उस कंट्री की टी बिल रेट यानी कि रिस्क फ्री रेट क्या होता है, ज्यादा होता है। ये किसने बोला है? ये फिशर ने बोला है, फिशर। इसीलिए उस फार्मूला का नाम बोल गया फिशर फार्मूला। फिशर की फार्मूला पे जब भी जाओगे तो एक ही चीज को लिंक करता है, किसको, इंटरेस्ट रेट को रियल रेट और इन्फ्लेशन को लिंक करके ट्रेजरी बिल का रेट बताता है। ओके, तो एक काम करते हैं, इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट में क्या हो रहा है देखो। अभी हमने क्या बोला था याद करना कि रियल रेट में ऐड कर दो, क्या बताइए, इन्फ्लेशन तो कहाँ पहुंच जाएंगे, रिस्क फ्री यानी कि ट्रेजरी बिल रेट पे। ये अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन था। अब एक्यूरेट सिखाता हूं। एक्यूरेट कहता है वन प्लस रियल रेट ले लेना, इसमें बढ़ाना किससे बताइए, इन्फ्लेशन से, और तब जो जाके बनेगा ना ये बनेगा वन प्लस रिस्क फ्री, बस खत्म, और कुछ नहीं करना है। मतलब अमाउंट में मत बढ़ाना, रेशियो में बढ़ाना। बोलोगे ऐसा क्यों भाई? कहते देख लो, ये देखो ऐसे क्यों होता है। फिशर ने बोला कि देखो मान लीजिए किसी कंट्री में रियल रेट, रियल बता दिया ना मैंने क्या होता है, मान लीजिए इंडिया में रियल रेट दो वन पॉइंट फाइव परसेंट है, कितना है जी, वन पॉइंट फाइव परसेंट का रियल रेट है। आज कोई सामान अगर हंड्रेड रुपीज का है तो मुझे बताइए वन ईयर बाद उस सामान का वैल्यू क्या होना चाहिए? कहते one zero one point five zero होगा एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन। सोच के देखो क्यों बताओ। Real rate is pure time value rate. Money कितने से ग्रो करेगा, प्योर इन्फ्लेशन को छोड़ के मनी जो ग्रो करेगा 1.5% से। समझ में आ गई बात? इसका मतलब ये हमारा अमाउंट कितना होने वाला है बताइए, 101.50 एक्सक्लूडिंग इन्फ्लेशन। फिशर ने क्या बोला कि अच्छा जी एक चीज बताओ, अगर किसी कंट्री में इन्फ्लेशन जो है अगर वो 5.5 कितना था, 5.7 ना, 5.7, अगर ये 5.7% का इन्फ्लेशन होगा तो ये जितने भी अमाउंट होंगे ना कंट्री में जो सर्कुलेट हो रहे हैं, सारे अमाउंट 5.7% से बढ़ के जो आएगा तब वो इन्फ्लेशन इंक्लूड होंगे। यानी कि जो 5.7% की जो एडजस्टमेंट करनी है ना आपको, वो सिर्फ 100 पे नहीं। कुछ लोग ये मानते हैं कि सर 100 पे इन्फ्लेशन एडजस्ट होगी ना, और जो वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे जो ग्रो करके बना है उसके लिए टाइम वैल्यू अलग, सॉरी परचेजिंग पावर अलग चल रहा है। आपको जो सामान खरीदने की जो पावर है वो परचेजिंग पावर डिसाइड करके देता है। तो मुझे बताइए जो सामान जिसके जेब में पहले से सौ रुपये था उसके लिए परचेजिंग पावर अलग है, और जो वन पॉइंट फाइव रुपी जो ग्रो हुआ है टाइम वैल्यू के नाम से उसकी परचेजिंग पावर अलग है या परचेजिंग पावर सेम होगा दोनों का? मतलब किसी एक पर्टिकुलर टाइम पे मनी की वैल्यू सेम रहता है, है ना। तो जो वैल्यू हंड्रेड की है मनी की, वही वैल्यू वन पॉइंट फाइव की भी है। इसका मतलब इन्फ्लेशन जो इंपैक्ट डालेगा not only one hundred rupees but on total one zero one point five zero rupees, ये फिशर का कहना है। इसका मतलब इन्फ्लेशन को साथ अगर हम पहुंचे तो कितना हो गया बताइए, रियल तो पहुंचेगा, हाँ रियल तो लेके हमारा फ्यूचर वैल्यू आए, ये रियल कैश फ्लो चाहिए, रियल अमाउंट में ये इन्फ्लेशन डालना है मुझे, तो कहते हैं पूरे 5.7% सारे पे डलेगा, तो कितना पहुंचा बताइए? 101.5 प्लस 5.7%, ये आ रहा होगा 107.2855। तो कहते देखो इसका मतलब गवर्नमेंट को ना इतने अमाउंट कंपनसेट करना चाहिए अगर कोई इंसान 100 रुपीज बैंक में डिपॉजिट करे तो। मतलब वो क्या क्या कहना है कि अगर कोई बैंक में 100 रुपीज डिपॉजिट करेगा, ठीक है, तो उस केस में उनको क्या करना पड़ेगा कि गवर्नमेंट को ना इतना इंटरेस्ट देना पड़ेगा, मतलब इतना अमाउंट वापस करना पड़ेगा एक साल के बाद, ताकि वो इंसान गरीब ना हो। अगर इतना सामान नहीं दोगे ना, तो इतना पैसे ना दोगे तो वो सामान ही नहीं खरीद पाए, क्योंकि इन्फ्लेशन जितना है एटलीस्ट उतना तो देना चाहिए उसको, है ना। तो इन्फ्लेशन इंक्लूड करके इतना अमाउंट पे करे, इसका मतलब गवर्नमेंट को क्या रिस्क फ्री रेट सेट करना पड़ेगा बताओ? गवर्नमेंट को रिस्क फ्री रेट क्या सेट करना पड़ेगा? कहते आर परसेंट का रेट फिक्स करना पड़ेगा। तो हम कहते ठीक है, hundred multiply by one plus R is equal to one zero seven point two eight five five. तो मुझे बताइए आर कितना आ गया? Seven point two eight five five percent, two three कर दूं, बोलो सेवन पॉइंट मोटा मोटा टू थ्री परसेंट। तो कहते हैं ये टी बिल रेट होना चाहिए। ये किसका मानना है? फीसर का। तो फीसर ने फॉर्मूला दिया, क्या फॉर्मूला दिया बताइए कि क्या करो, one plus real rate, total जो अमाउंट बनेगी ना, देखो one rupees principal real rate add कर दिया, तो जो फ्यूचर वैल्यू बना, यही होता है future value, one plus real rate, मान लीजिए रियल रेट है 1.5%, तो पॉइंट जीरो वन फाइव यहाँ पे लोगे आप, तो 1.015 हो गए। इस पूरे अमाउंट पे इन्फ्लेशन से बढ़ा दो, तो जो अमाउंट बना वो principal plus risk free rate पूरा होना चाहिए। ठीक है, फॉर्मूला याद रह जाएगा। और लॉजिक क्या है, वही है जो हमने अभी यहाँ पे बना के दिया। अब करके देखो ना, वही अमाउंट बनेगा। एक काम कर लो ना, यहाँ से निकाल लो ना, हमने एक रेट लिया था ना अभी 1.5 और 5.7, तो कैसे निकालेंगे risk free? One plus point zero one five, ये आ गया। इसको मल्टीप्लाई करना है 1.057 से, ये जो अमाउंट आ रही है क्या है बताइए, फ्यूचर वैल्यू, तो वही तो हमने निकाला यहाँ पे, यही तो बोला रखा था। हाँ, तो सेवन पॉइंट, तो यही बोला फीशर ने कि देखो जी, फीशर ने बोला, फीशर ने बोला, फीशर ने बोला, फीशर ने बोला, ये बात बोला उसने। देखो कि जो हमारा रेट है ना, वन प्लस रियल में वन प्लस इन्फ्लेशन एडजस्ट करना क्या बच जाएगा, one plus nominal risk free rate बोलते हैं, नॉमिनल रेट भी बोलते हैं, रिस्क फ्री रेट बोलते हैं, जो बोलना है बोलो, नॉमिनल रिस्क फ्री रेट।
ठीक है यहाँ तक। तो ये एग्जाम्पल जो हमें बता रखा था यहाँ पे भी दे रखा है, उस चीज़ों को देखते रहेंगे। बाकी कुछ कैल हाँ अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन भी बोला हुआ है यहाँ पे कि अगर मान लीजिए किसी कंट्री में रियल रेट वन परसेंट चल रहा है और इन्फ्लेशन फाइव परसेंट चल रहा है, तो आप मोटा मोटा टर्म में बोल सकते हो कि उस कंट्री में रिस्क टी बिल रेट कितना चल रहा होगा, सिक्स परसेंट के अराउंड। तो यही मैंने बोला है कि अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन कभी करना हो आपको तो one percent plus five percent six percent हमारा क्या होता है अप्रॉक्सीमेट, क्योंकि इंस्टीट्यूट कई बार आपको अप्रॉक्सीमेट कैलकुलेशन किया है, आगे मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, सीधा अप्रॉक्सीमेटली ऐड कर दिया भाई, जितना रियल है उसमें इन्फ्लेशन ऐड करके रिस्क फ्री बना देता है। If investor of all country requires the same return, interest rate differential between two countries may be the result of the differential of inflation. ये कुछ लिखा है, पढ़ लीजिएगा एक बार। If investors of all country requires the same real return, अगर वो रियल रिटर्न सेम चाहता हो हर कंट्री के इंसान, क्योंकि रियल रिटर्न जो है ना वो तो क्या है बताइए, एक तो प्योर टाइम वैल्यू है ना, तो टाइम वैल्यू तो हर कंट्री का सेम ही चलना चाहिए। तब कहते हैं कि अगर हर कंट्री का रियल रेट अगर सेम हो तो interest rate differential between countries may be result of differential in inflation. जैसे हमने अभी टू परसेंट लिया था रियल, वन पॉइंट फाइव लिया था ना, हमने वन पॉइंट फाइव लिया था रियल ऑफ इंडिया, और इन्फ्लेशन कितना चल रहा है बताइए, फाइव पॉइंट सेवन। तो हमारा रिस्क फ्री आ गए थे ना, चलो नीचे ऐड कर देता हूँ, रियल में हमने ऐड कर दिया, क्या बताओ, इन्फ्लेशन फाइव पॉइंट सेवन कितना हो गया, one point five plus five point seven कितना आ गया बताइए, सेवन पॉइंट टू परसेंट। ये रिस्क फ्री होना चाहिए, टी बिल का रेट होना चाहिए, और देखना टी बिल रेट है भी इतना मार्केट में, है ना। तो कहते हैं अगर वहाँ भी रियल सेम होता ना, कहाँ पे, यूएस में, तो वहाँ का भी वन पॉइंट फाइव होना चाहिए था, लेकिन वहाँ की इन्फ्लेशन कितना चल रहा है, थ्री पॉइंट फोर। तो मुझे बताइए वहाँ का टी बिल रेट कितना होना चाहिए था यूएस वाले का, हाँ जी, तो वन पॉइंट फाइव प्लस थ्री पॉइंट फोर ये आ रहा है आपका फोर पॉइंट नाइन, सही है। तो कहते हैं अगर हर कंट्री का लोग रियल अगर सेम चाहे ना, तो जितना उसके इंटरेस्ट रेट में डिफरेंस होंगे उतना ही इन्फ्लेशन का भी डिफरेंस होगा, ये बोलना चाह रहे हैं। देखो ना आप इन्फ्लेशन में कितना डिफरेंस है, और आप देखना यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा पता है, अभी के केस में चाहे आप आईआरपीटी यूज करो चाहे आप पीपीपीटी यूज करो, आप एक चीज क्या मिलेगा पता है आपको, फॉरवर्ड रेट जो आप फॉरकास्ट कर रहे हो ना, वो दोनों ऑलमोस्ट एक ही पॉइंट पे जाएगा, क्योंकि अभी के केस में इन्फ्लेशन भी प्रीमियम उतना ही बोलेगा, इन्फ्लेशन इतना ही प्रीमियम बोलेगा और इंटरेस्ट भी उतना ही प्रीमियम बोलेगा।
अभी क्या पढ़ा, दो कंट्री के इंटरेस्ट रेट का डिफरेंस क्या होता है? Premium discount. जब दो कंट्री का रियल रेट सेम है ना, तो बोलोगे तो अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन है, तो एक्यूरेट कर लेना, डेसिमल का डिफरेंस आएगा, और कौन सी बड़ी बात है। एनालिसिस करने के लिए हम अप्रोक्सीमेशन से काम चला लेते हैं, क्योंकि एनालिसिस है वो। एक्यूरेट कर लेंगे तो क्या होगा, थोड़ा सा डेसिमल ऊपर नीचे हो जाएगा। तो क्या अभी के केस में इन्फ्लेशन से जो प्रीमियम डिस्काउंट निकालोगे क्या सेम आएगा? आएगा। जो इंटरेस्ट रेट से जो प्रीमियम डिस्काउंट निकालोगे वो भी सेम आएगा, 2.3। तो मुझे बताइए, जब दोनों बेस मतलब दोनों जो input data same premium discount दे रहा है, तो स्पॉट रेट पे अगर मैं प्रीमियम डिस्काउंट एडजस्ट करूँ तो क्या आएगा? फॉरवर्ड रेट। महँगा हो रहा है, सस्ता हो रहा है, प्रीमियम डिस्काउंट यही तो है ना। तो कोई सामान महँगा हो रहा है तो प्राइस बढ़ा दो, तो जब प्राइस बढ़ाओगे तो ये भी कह रहा है कि 2.3% बढ़ना चाहिए, इंटरेस्ट रेट भी क्या कह रहा है, 2.3 बढ़ना चाहिए। तो क्या आईआरपीटी और पीपीपीटी दोनों एक ही रिजल्ट देगा कि नहीं देगा? देगा। यही चीज यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। क्या है देखिए यहाँ पे लिखा होगा, देखो क्या, hence expected forward rate forecasted using interest rate and inflation rate remains same. थोड़ा बहुत का डिफरेंस आएगा, चलेगा, क्योंकि हम अप्रोक्सीमेट में बात कर रहे हैं ना अभी, इसीलिए। जैसे मान लीजिए इंटरेस्ट रेट 7 है और यूएस का 5% है, इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल कितना है बताइए, 2%, और यहाँ पे 3 और 5 होगा तो इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल कितना बताइए, 2। अभी एक काम करो, इधर से निकालो तभी वही फॉरवर्ड रेट आएगा, इधर से निकालो तभी वही फॉरवर्ड रेट आएगा। बात समझ में आ गई? इसका मतलब हमने जो अभी निकाला था ना उसमें फॉरवर्ड रेट थोड़ा बदल रहा था, क्यों पता है? क्योंकि दोनों कंट्री की रियल रेट सेम नहीं है, इसलिए। अगर दोनों कंट्री का रियल रेट सेम करते तो क्या बन जाएगा आपका, सेम बन जाएगा, ठीक है। तो हमारा एक कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है। अब इस पे बेस्ट क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, तो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम लोग 10 मिनट के ब्रेक के बाद। तो हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं फटाफट। इसके क्वेश्चन तो स्टार्ट होने से पहले ही खत्म हो जाता है, कुछ आता ही नहीं इसमें। The US dollar is selling in India, US dollar is selling in India at rupees seventy two point five zero. क्या स्पॉटेड दे रहा है? अच्छा, स्पॉटेड दे रहे डॉलर वन का rupee seventy two point five zero. If the interest rate for 3 month borrowing in India is 6%, कितना है बताइए? Interest rate for a 3 month borrowing in India is 6% per annum. याद रखना, अगर ये 3 मंथ बोरोविंग बोल रहा है तो कोई जरूरी नहीं कि ये रेट 3 मंथ का होगा, क्योंकि आपको पता है अगर आप 3 मंथ के डिपॉजिट करने जाओगे तो रेट अलग मिलेगा और 6 मंथ के लिए रेट अलग मिलेगा। तो पीरियड, क्योंकि पीरियड बदलने से रेट बदलता है, इसीलिए रेट के साथ पीरियड लगाते हो लोग, क्योंकि जब सिक्स मंथ के बोरोइंग में जाएँगे तो रेट अलग मिलेगा। कभी फील ना आए तो जस्ट लाइक आप एफडी के लिए फील कर लो, क्योंकि एफडी करते तो सबको पता होता है कि थ्री मंथ का एफडी रेट अलग मिलेगा, सिक्स मंथ का थोड़ा ज़्यादा मिलेगा, वन ईयर का थोड़ा और ज़्यादा मिलेगा। समझ में आ गया बात? लाइव वाले वीडियो ऑडियो वीडियो कंफर्म करेंगे एक बार। <clears throat> इसका मतलब ये हो गया कि सिंपल सी बात, अगर ये जो बोरोविंग का पीरियड दे रहा है तो सिर्फ पीरियड इसलिए बता रहा है कि उस पीरियड का ये रेट चल रहा है, लेकिन रेट हमेशा क्या होता है पर एनम, जब तक स्पेसिफिकली ना बोल दे कि this is for three month. समझ में आ गया बात? अब कह रही कि सेम रेट यूएस में कितना चल रहा है, 2.75। Do you expect dollar will be at premium और at discount in the foreign Indian forex market? जल्दी बताएँगे, प्रीमियम पे डिस्काउंट पे। डॉलर जो होगा ना वो किस पे होना चाहिए, प्रीमियम पे होगा, क्योंकि डॉलर का इंटरेस्ट रेट क्या बताइए, छोटा है। What will be the expected three month forward rate क्या होगा फॉर डॉलर इन इंडिया, क्योंकि इंडिया में किसको कोट करता है, डॉलर को। तो अगर रेट पूछ रहा है तो पहले रेट लेंगे हम लोग कौन सी बताइए, आज का रेट, और इसमें प्रीमियम डिस्काउंट से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे, यही है ना, मतलब वन प्लस प्रीमियम या वन प्लस डिस्काउंट। तो वन प्लस प्रीमियम क्या होता है बताइए, वन प्लस किसका प्रीमियम जाएगा इस पे, डॉलर का रेट है ना, तो डॉलर का प्रीमियम जाएगा, मतलब डॉलर बेस में हमारे लिए, तो one plus point zero six, लेकिन सिक्स नहीं ले सकते क्योंकि सिक्स एनुअल रेट है, तो हमें आई चाहिए, तो थ्री डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, ठीक है, और डिवाइडेड बाई, अब लेंगे डॉलर का रेट, तो one plus point zero two seven five multiply by three divided by twelve, जो भी अमाउंट आएगा वो हमारे क्या बन जाएंगे, रेट बन जाएंगे। आप लोग कैलकुलेशन कैसे कर सकते हो, इसको पहले सेव कर दो, <clears throat> ठीक है, इसको पहले क्या कर दो बताइए, सेव कर दो, कहाँ पे, मेमोरी में, और फिर ये वैल्यू निकालो और divided by MRC multiply by इतना, आपका आंसर सीधा आ जाएगा। कुछ लोग बोलेंगे सर इसका वैल्यू निकाल के लिख लेंगे, इसका निकाल के लिख लेंगे, टाइम ज़्यादा जाएगा, चाहे थर्टी सेकेंड ही गया एक्स्ट्रा, बीस सेकेंड भी एक्स्ट्रा गया वो फालतू ही है। तो ये किसी को अगर मेमोरी अगर यूज नहीं करने आता है तो मैं इस चैप्टर के बाद जब मैं टाइम वैल्यू बढ़ाऊँ पढ़ाऊँगा, क्योंकि टाइम वैल्यू भी कराऊंगा आपके बैच में, पहले तो प्लान किया था कि नहीं करेंगे लेकिन ठीक नहीं होगा, बल्कि क्वेश्चन में कहीं पे थोड़ा सा कंजूसी कर लेंगे लेकिन कॉन्सेप्ट में कोई कंजूसी नहीं करेंगे। तो वहाँ पे मैं सारे कैलकुलेटर यूज वगैरह बताऊंगा, हाफ लेक्चर लगा के कैलकुलेटर यूज भी आपको बता देंगे, कोई इशू नहीं है। वैसे सारा इस पर लिखा हुआ है, इस पर जब जाके चेक करोगे तो एक एक चीज़ लिखा हुआ है, चाहो तो अभी से भी थोड़ा सा प्रैक्टिस आप लोग कर सकते हो। कितना आ गया, <clears throat> आवाज़ नहीं आई, एटलीस्ट कैलकुलेटर पे तो सॉल्व कर ही लो अभी। हाँ जी, इतना आ गया। अब बोलोगे हो जाएगा, नहीं, यही कैलकुलेशन पे सबसे बड़ी दिक्कत होती है। हम एग्जाम में यही मिस्टेक करते हैं जिसकी वजह से मार्क्स जीरो हो जाते हैं, इसलिए कैलकुलेटर अब कम से कम यूज करना शुरू करो। <clears throat> अब कह रहे what will be the rate of forward premium और डिस्काउंट। लो वही तो होगा, प्रीमियम और डिस्काउंट का रेट पूछ रहा है तो ठीक है। वन, ये जो आपने निकाला था ना, ये जो निकाला था उसमें से माइनस वन कर दो, ये आपका आ जाएगा कितने दिन के लिए, थ्री मंथ के लिए। लेकिन एनुअल देना होता है प्रीमियम डिस्काउंट। जब भी हम प्रीमियम डिस्काउंट दे तो कैसे बताइए, एनुअल। या तो एक काम और कर सकते हो आप, क्या पता है, फॉरवर्ड रेट निकाल चुके हो, स्पॉट रेट है, सीधा निकाल लोगे तब भी वही रेट आएगा, ये निकालोगे तब भी वही आएगा, और इन दोनों के डिफरेंस से जाओगे तब भी वही रेट आएगा। तो कैसे निकाल सकते हो, चलो मेरे को ज़्यादा आसान ये लग रहा है, कैलकुलेशन में थोड़ा कम टाइम लगेगा। 73.09 माइनस 72.50 ये ना, डिवाइडेड बाय 72.50 मल्टीप्लाई बाय 100। लेकिन याद रखना ये कितने दिन का है, थ्री मंथ का। जब आप कैलकुलेशन करोगे ना तब याद आएगा, इसको मल्टीप्लाई करने की ध्यान रहेगा, नहीं तो ध्यान ही भूल जाते हैं हम लोग। मल्टीप्लाई बाय 12 डिवाइड बाय 3, ठीक है। तो जितना भी आएगा आ गया, अब करते रहिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर टू के बी पे देखते हैं क्या कह रहे हैं। A laptop bag is provide priced at dollar one zero five at New York. New York में ये चल रहा है डॉलर वन जीरो फाइव का। The same bag is priced at four thousand two hundred fifty in Mumbai. Mumbai में कितने का प्राइस है बताइए, फोर थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी का। कह रहे कि determine exchange rate in Mumbai. क्या करेंगे बताइए, मुंबई में किस चीज़ का रेट कुछ कोट होता है, मुंबई में डॉलर का। तो क्या करेंगे बताइए, dollar one zero five is equal to rupee four two five zero. इसका मतलब डॉलर वन कितना हो जाएगा, फोर टू फाइव जीरो कितना, forty point four seven four seven six two. याद रखना जब भी एक्सचेंज रेट निकालना हो कोशिश करो फोर डिजिट में जाने दो, क्योंकि फोर डिजिट और टू डिजिट दोनों रूल होता है, लेकिन ज़्यादा अप्रॉक्सीमेशन हो जाएगा टू डिजिट में। तो कोशिश करो जब भी एक्सचेंज रेट हो तो आप कितने डिजिट में निकालो, फोर डिजिट में। एक आदत बना लो। वैसे कुछ लोग बोलेंगे कि हम थ्री डिजिट में निकाल ले तो मार्क्स नहीं देगा, हंड्रेड परसेंट देगा अगर स्पेसिफाइड नहीं है तो। अगर क्वेश्चन में कहीं पे स्पेसिफाइड है तब अगर डिजिट बदलोगे तो मार्क्स नहीं मिलते, अदरवाइज मिलते हैं। लेकिन फिर भी हम एक कॉमन प्रैक्टिस रखते हैं कि एक्सचेंज रेट को हमेशा कितने में इंटर, अ, राउंडिंग ऑफ करें, फोर डिजिट में। If over the next one year, <clears throat> अगले वन ईयर में price of the bank increase by seven percent in Mumbai, अच्छा मुंबई में सेवन परसेंट से प्राइस बढ़ गई, and four percent in New York, determine the price of the bag at Mumbai and New York. Price पूछ रहा है तो इन्फ्लेशन ऐड करने नहीं आएगा। आप मुझे बताइए मुंबई में प्राइस क्या चलेगा, फोर थाउजेंड 250 प्लस कर देना सीधा, प्लस कैलकुलेटर ऐसे यूज करना सीखो आप लोग कि किसी चीजों को मुझे कितने परसेंट बढ़ाना है बताइए, 7%। तो आप क्या करना पता है, 4250 प्लस 7 और परसेंट कर लो, हो गया। यानी कि इसका मतलब मल्टीप्लाई हो चुका है कितने परसेंट से, मतलब सॉरी मल्टीप्लाई हो चुका है वन प्लस पॉइंट जीरो सेवन से। तो ये आ गया हमारा 4547.50। अब यूएस की बात हो रही थी, यूएस में प्राइस थी 105 की और इन्फ्लेशन है 4%, तो प्लस कर दिया हमने 4%, 109.20। सही यहाँ तक? ओके। तो कहते हैं आपको डिटरमिन द एप्रिसिएशन और depreciation in rupee in 1 year from, sorry इसमें और भी कुछ था, also determine exchange rate prevailing at New York for rupee 100। क्या मतलब हुआ बताइए, यानी कि न्यूयॉर्क में क्या प्राइस होगा कितने रुपी के लिए, 100 रुपये के लिए, क्योंकि न्यूयॉर्क में कभी भी डॉलर को कोट नहीं किया जाएगा, है ना। तो क्या करेंगे बताइए, हम लिखेंगे रूपी फोर फाइव, करो करो करो, rupee four five four seven point five zero is equal to dollar one zero nine point two zero. तो रूपी 100 अगर हमें रखना है तो आएगा डॉलर में 109.20 divided by four five four seven point five zero multiply by hundred, ये मेरे हिसाब से आएगा 2.4013। सही आ रहा है? देखो 2.4013। और लास्ट में क्या बोला है, डिटरमिन द अप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन इन रूपी में निकालना है आपको in 1 year from now, एक साल बाद के लिए रूपी का प्रीमियम डिस्काउंट। तो एक चीज याद रखना, नहीं 100 है ना, यहाँ मिस्टेक कर रहे हैं, ये 100 होगा। 1 के निकाला आपने, अब उसमें किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 100 से। तो अब आप मुझे बताइए, रूपी का प्रीमियम डिस्काउंट हमसे पूछा है तो रूपी का रेट चाहिए हमें। अब मुझे बताओ, यहाँ पे रूपी का रेट निकाला आपने, वहाँ डॉलर का रेट निकाला, अब यहाँ प्रीमियम डिस्काउंट निकाल ही नहीं पाओगे आप। तो एक काम करो, या तो इसको क्या करो, डॉलर में कन्वर्ट करो, या इसको रूपी में कन्वर्ट करो, दोनों में से किसी भी हो सकता है। पूछा किसका है उसने, रूपी का, तो ज़्यादा बेटर नहीं है इसको भी रूपी में कन्वर्ट कर ले। तो इसको रूपी में कन्वर्ट करो, ये ऑलरेडी रूपी में है। और याद रखना एक और भी चीज़, यहाँ अगर रूपी 100 है तो यहाँ भी रूपी 100 निकालोगे ना तो एक ही बार F minus S divide by S से काम चला सकते हो, नहीं तो फिर काम नहीं चलेगा फिर, क्योंकि यहाँ 100 रुपीज़ का रेट है, यहाँ पे 1 रुपी का रेट लेके कैसे निकालोगे आप, कंपेरेबल तो होना चाहिए ना आपका। तो इसीलिए या तो इसको भी 1 रुपी करो, इसको भी 1 रुपी करो, या इसको भी 1 डॉलर करो, फिर आप बेस करेंसी में फॉरवर्ड रेट लेना, जैसे प्राइस करेंसी के लिए निकाल रहे थे, क्योंकि बेस करेंसी का फॉर्मूला अलग यूज करते हैं, प्राइस करेंसी का अलग। अब पढ़ते तो लॉजिकली, लेकिन एक बार एटलीस्ट जब फाइनल आंसर तक पहुंचना है तो कुछ तो हम लोग एक रूल बना के चलते हैं ना, उसी को फार्मूला बोल देते हैं। तो मुझे बताइए रूपी 100 कितना हो गया, <clears throat> डॉलर <clears throat> फोर्टी पॉइंट नहीं नहीं one divided by forty point four seven six two multiply by hundred, ये आ रहा होगा two point four seven zero six आ रहा होगा, है ना। तो मुझे बताइए ये चल रहा है आज का रेट, ये चल रहा है फ्यूचर का रेट, <clears throat> दोनों का डिफरेंस क्या बताए? प्रीमियम डिस्काउंट। तो एक काम करिए, two point four zero one three minus two point four seven zero six divided by two point four zero one three multiply by, नहीं गड़बड़ कर दिया, टू जीरो वन थ्री नहीं होना चाहिए था। हाँ जी हाँ जी, डिस्काउंट पे है कौन, रूपी डिस्काउंट पे है, क्योंकि रूपी अभी महँगा था, रूपी क्या हो रहा है बताइए, सस्ता हो रहा है, डिस्काउंट पे है, तो ये आएगा आपका two point four zero one three minus two point four seven zero six divided by, कहाँ से सस्ता हुई है, two point four seven zero six multiply by hundred. और ये आपका कितने दिन का आएगा, पूरे एक साल का, क्योंकि वन ईयर के लिए, तो इसमें कोई ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय कुछ करने की जरूरत नहीं है। रेट आ जाएगा आपका minus two point eight zero five percent का। देखना आप लोगों को कितना आ रहा है, टू पॉइंट एट जीरो फाइव, ठीक है यहाँ तक, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू के सी पे। The rate of inflation in India is eight percent per annum and in the USA is four percent. वैसे देखा जाए तो अप्रोक्सीमेटली कितना परसेंट प्रीमियम डिस्काउंट होगा इसमें, फोर परसेंट का, क्योंकि फोर परसेंट का गैप है तो फोर परसेंट का प्रीमियम डिस्काउंट आना चाहिए। Current spot price for US dollar in India is rupees forty six. What will be the expected rate after one year and after four year applying the purchasing power parity theory? <clears throat> जब फोर ईयर बाद की बात होती है ना, और यहाँ पे यूज क्या कर रहे हैं हम लोग, परचेजिंग पावर। मतलब परचेजिंग पावर कहते हैं कि फोर ईयर बाद जो प्राइस होगी कमोडिटी की, किसी भी कमोडिटी की, दो कंट्री में क्या होना चाहिए बताइए, इक्वल। और आपको पता है आज की जो स्पॉट रेट होंगे उसी को बेस बना के हम फोर ईयर बाद के लिए सोचते हैं। स्पॉट रेट कितना है बताइए, फोर्टी सिक्स। तो मुझे बताना एक कंट्री में कोई सामान फोर्टी सिक्स का होगा आज, तो दूसरे कंट्री में वो सामान कितने का होगा, वन का। कोई मुझे बता सकते फोर ईयर बाद इंडिया में उस सामान का प्राइस कितना होगा? हाँ ज्यादा तो होगा, ये तो बढ़िया आंसर था, निकाल के बताओ ना। हाँ जी, कितना आ रहा है, कितने साल बाद पूछा है मैंने, फोर ईयर बाद। एक साल बाद में तो कोई दिक्कत है ही नहीं, मैं फोर ईयर बाद के लिए मैं कुछ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इंडिया की इन्फ्लेशन कितना चल रहा है, एट परसेंट। तो आठ परसेंट से इन्फ्लेशन है, और कितने साल बाद का मैंने प्राइस पूछा है आपसे, फोर ईयर बाद का। मुझे बताओ ना रुपी, कितना रुपी का प्राइस चल रहा होगा <clears throat> जो सामान आज फोर्टी सिक्स का होगा, <clears throat>
Sixty two point five.
इतना पहुँच जाएगा। अच्छा, सिक्सटी टू पॉइंट,
Point seven.
देख रहे हो, यहाँ पे भी गड़बड़ी कर रहे हो आप लोग, दो आंसर दे रहे हो। बताओ कितना आ रहा है? चलो देखते हैं लाइव वाले क्या कह रहे हैं। हाँ जी, लाइव वाले सब कह रहे हैं 62.58। आप में से भी कुछ लोग का 62.58 है, कुछ 60 पॉइंट कुछ कह रहे थे ना कुछ लोग। हाँ 60 पॉइंट कह रहे थे, कैसे कह रहे थे बताइए? डायरेक्ट नहीं होता है। इन्फ्लेशन जो होती है ना वो एनुअली कंपाउंडिंग होके जाता है। मतलब क्या हो गया देखो, 46 प्लस 8% 1 ईयर बाद की प्राइस होगी, प्लस 8% 2 ईयर बाद की प्राइस होगी, प्लस 8% 3 ईयर बाद के प्राइस होंगे, प्लस 8% 4 ईयर बाद के प्राइस हो गए। 62.58 बिल्कुल सही बोला है। क्या मैं इसको ऐसे बोलूं कि हमने जो ये कैलकुलेशन किया है वो ऐसे किया है, 46 मल्टीप्लाई बाय 1 प्लस 0.08 का पावर 4 बोले तो कोई दिक्कत है क्या? नहीं ना। तो आपको पता है यही चीज मैं फॉर्मूला में बार बार दे रहा था। पावर एन को मैंने एक्सप्लेन नहीं किया था ना। अब यहाँ पे जाइए, देख रहे हो कहाँ गए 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 कहाँ गए, ये देखो यहाँ, ये तो प्रीमियम डिस्काउंट था। ये देखो यहाँ पे हमने जो फॉर्मूला में देखो ये पावर एन क्यों जा रहा था, अब होप आप आपको समझ आ रहा होगा। उस टाइम मैंने एक्सप्लेन नहीं किया था। जब कंपाउंडिंग होके जाते हैं ना तो जैसे इन्फ्लेशन हो गई, अब चार फोर ईयर बाद की अगर बात करेंगे तो 4 ईयर तक एक एक करके ऐड ऐड होते जाते हैं, तो उस पर जाके पावर एन हो जाएगा। हमने बताया था ना कि 46 को अभी आप 8% ऐड करो, फिर अगले बार एट, एट, एट परसेंट ऐड करो, फिर 8% ऐड करो, फिर 8% ऐड करो, 4 साल हो गए। 8% ऐड करने का मतलब क्या है बताइए? वन प्लस पॉइंट जीरो एट से मल्टीप्लाई करना, फिर मल्टीप्लाई करेंगे कितने से बताइए? 0.08 से, फिर मल्टीप्लाई करेंगे कितने से? जीरो एट से, फिर मल्टीप्लाई करेंगे कितने से? वन प्लस पॉइंट जीरो एट, क्या 4 हो गई? तो बस खत्म। हाँ जी, हाँ, हम्म, सिंपल। ऐसे मैं आपको आगे बताऊंगा कैलकुलेटर यूज के अंदर मल्टीप्लाई इक्वल टू करते हैं ना तो ये होता है सीधा स्क्वायर। बस जब भी कभी आप मल्टीप्लाई इक्वल टू कर रहे हो ना तो आप पढ़ना शुरू करो स्क्वायर क्यूब समथिंग। पावर कितना निकालना है? 4, तो स्क्वायर आ गया। अगले बार करोगे क्या आएगा बताइए? क्यूब। अगले बार करोगे क्या आएगा? पावर 4। तो आपको ऐसे पढ़ना है, कितने बार इक्वल टू प्रेस करना है वो नहीं पढ़ना है, मिस्टेक हो जाएगा। नहीं, कितने बार इक्वल टू करना है वो नहीं, वो, वो सोचना ही नहीं, काउंटिंग करना ही नहीं मैंने कितने बार इक्वल टू प्रेस किया है। समझ में आ गया बात? और ये डाउट सिर्फ आपको नहीं है, बहुत बार पीछे भी ऐसे हो रखा है। और कुछ कैलकुलेटर ऐसे मार्केट में जो ये आता ही नहीं है, ये आता ही नहीं है।
उसमें जब टू टू टाइम्स जब इक्वल टू प्रेस करोगे ना, तब जाके वो लॉक होती है। ये ऑटो फ़ंक्शन की ये जो जो भी कमाल है रे नहीं ये सब कुछ, ये ऑटोमेटिक सेव होता है कुछ इसमें फ़ंक्शन, वो ऑटो सेव की वजह से ये चीज़ हो रहा है। बट नए फ़ंक्शन के साथ जो कुछ कैलकुलेटर आए उसमें ऑटोमेटिक लॉक नहीं होता है, तो उसमें वो जो मल्टीप्लाई प्रेस किया ना, दो बार प्रेस करना होता है। तो अभी हम उस पर बहस ना करें। अगर किसी का नहीं आ रहा है तो आप मेरे से, आ रहा है कोई जिसका नहीं आ रहा है? मतलब वो कैलकुलेटर जो है ना वो थोड़ा सा लेस पॉपुलर है, जहाँ भी जाओगे यही कैलकुलेटर मिलता है, तो ये आपको चल जाता है। अगर नहीं आ रहा है किसी का, मान लीजिए कोई रिकॉर्डेड देखोगे कल नहीं आएगा, तो आप मेरे से पूछ लेना, और कैलकुलेटर खरीदने की जल्दी मत करना, तो मिस्टेक हो जाएगी अभी। जब तक मैं कैलकुलेटर वाले टाइम वैल्यू पे ना पहुँच जाऊँ, कैलकुलेटर मत खरीदना कोई अभी। बढ़े आगे हम लोग अब, चलो, क्योंकि जीटी होना चाहिए कैलकुलेटर में। हाँ चलो मैं एक काम कर सकता हूँ, अगर किसी को लग रहा है कैलकुलेटर खरीदने जा रहे हैं तो आप खरीद लेना। कैसियो का एक तो ये तो है ही, अरे आजा भाई ये, ये नहीं मिलता है। हाँ वो उसमें जीटी है ना, हाँ परफेक्ट, ये वाले M D M J twelve D, but उसमें बहुत सारे वो भी है। कैसियो का एम जे ट्वेल्व डी, ये वाले कैसियो, ये सस्ता भी है और बढ़िया भी है। कैसियो एम जे ये मिलता है आपको, मेरे वाले नहीं मिलता है। ट्वेल्व डी अगर कोई खरीदने का प्लान कर रहे हो उसके लिए ये, ऐसा नहीं कि मेरे कुछ ने पैसे दे रखा है। और होते हैं कुछ लोग ऐसे ही होते हैं। बहुत बार क्या होता है, लोग जो होते हैं ना वो देख के जाके खरीद लेता है, और जब खरीद के लाते हैं ना ऑनलाइन तो उसके पास एग्जैक्टली वो मॉडल नहीं मिलेगा। तो ये सब थोड़ा ध्यान रखना, या तो ऑफलाइन खरीदो और या तो बस ये चेक करना, ठीक है। इसमें जीटी होना चाहिए सबसे पहली बात है ना। और ऊपर जो आपको ये कुछ वो आ रहा है उस बीच में कुछ एम जे ट्वेल्व डी, अब है क्या इसमें देखना कितने डिफरेंसेस मिलता है। कैसियो का एम जे, ये सस्ता भी है क्योंकि चार सौ में मिल जाता है। ये सब जो है फाइव हंड्रेड से ये तो मिलता ही नहीं है, इसके बड़े वर्जन मिलता है सिक्स हंड्रेड में। एम जे क्या है ट्वेल्व डी, अब देखना फंसता कैसे है। ट्वेल्व डी और छोटा सा ए लिखा होगा, वो गया उल्टा फंक्शन है जो मैंने बोला ना नहीं निकल के आता है। वो ट्वेल्व डी अगर मिलेगा ना सब कुछ सेम, शकल सूरत सेम दिखेगा, और ट्वेल्व डी ए जिस पे लिखा हुआ है उसको वो कैलकुलेशन नहीं हो पाएगा जो भी मैंने यहाँ पे कराया है, और वो बहुत फंसता है, आगे जाके बहुत परेशान होते हो, फिर कैलकुलेटर बदलता ही है वो। तो ये काम आपको नहीं करना है। इतना ही नहीं, यहाँ पे लिखा होगा वन ट्वेंटी डी, उसमें भी नहीं करना है। वन ट्वेंटी डी में वो नहीं है, जीटी नहीं है, शकल सूरत सब कुछ सेम है। वन ट्वेंटी डी में जीटी नहीं है, वन ट्वेल्व डी ए में जीटी है लेकिन वो फंक्शन उल्टा है। तो इसलिए आपको एम जे ट्वेल्व डी ही लेना है, डी ए और ये सब नहीं। एक बार प्लस भी आता है, ट्वेल्व डी प्लस करके आता है, वो भी उल्टा फंक्शन वाले, वो सब भी नहीं लेना है, ठीक है। तो ये आप ले लेना, ये सस्ता भी और बढ़िया भी है, इसका साइज भी थोड़ा कंपेटेबल है उसकी, ये वाले जो इसकी साइज जो है ना छोटा सा साइज दिखता है। चलो तो हम लोग आगे बढ़ते हैं अब।
हाँ जी, तो इसीलिए यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम लोग, पावर एन कर रहे कर रहे कर रहे कर रहे कर रहे कर रहे, आगे बढ़ो आगे बढ़ो आगे बढ़ो। तो कैसे निकालो बताइए, फॉरवर्ड रेट कैसे निकालो हम लोग, हम लोग कैसे निकालेंगे बताइए? Spot rate multiply by one plus P I R का पावर एन ना, तो spot rate multiply by one plus I की पावर एन, तो वन प्लस आई कितना बताइए, एट परसेंट है, लेकिन वन ईयर बाद का निकालेंगे हम लोग तो सीधा लेंगे पॉइंट जीरो एट, एक साल बाद का आ गया, divided by one plus dollar का रेट लेंगे, कितना आ गया बताइए, four percent, one point zero four. तो ये जो वैल्यू आएगा ये वन ईयर बाद का आ जाएगा, ये आफ्टर वन ईयर का। अब पूछा था फोर ईयर बाद का, तो क्या करेंगे, सब कुछ सेम रख देंगे, पावर पे क्या कर देंगे फोर, ठीक है। अब कैलकुलेटर यूज वगैरह बाद में चेक करते रहेंगे। आइए अगला, on April first three month interest rate in UK and dollar are something and something. Dollar का रेट क्या है बताइए, थ्री पॉइंट फाइव, और यूके का रेट क्या है बताइए, seven point five per annum respectively. The UK pound per dollar spot rate is something. अब ध्यान से सुनना, फिलहाल तो हमें पर डॉलर ही दिख रहा है ये, है ना, पाउंड पर डॉलर के सेंस में ही ऐसा होगा, तो यही चलेगा। वैसे भी ज़्यादातर केस में जो है ना बेस करेंसी यही है आपके मैक्सिमम क्वेश्चन के अंदर, जहाँ सिंबल के साथ रेट कोट किया गया होगा। दो चार जगहों पे जहाँ पे आईएसओ कोड के साथ कोट किया गया वहाँ पे पहले करेंसी के साथ क्या मिलेगा आपको, वन। तो मैंने तो बोला ही है स्ट्रेंथ को पहला प्रायोरिटी देना है। बस दो चार करेंसी के अंदर जैसे सी एच एफ के अंदर कंफ्यूजन है तो उन सब चीज़ों का स्ट्रेंथ भूल जाएंगे, लेकिन उस क्वेश्चन में भी पहचानने के लिए रूपी और एन तो दे ही देगा, क्योंकि रूपी भी हमेशा वीक, एन भी हमेशा वीक। समझ में आ गया? तो वहां से पकड़ में आ जाएगा, टेंशन नहीं है कुछ। <clears throat> ये रेट दे दिया। What would be the forward rate of dollar for delivery on thirtieth June? हम अभी कहाँ पे हैं? फर्स्ट अप्रैल पे, अप्रैल के स्टार्टिंग में और जून के एंड की बात करें तो अप्रैल मई जून, थ्री मंथ की बात हो रही है। तो थ्री मंथ का अगर फॉरवर्ड रेट निकालना है तो क्या करेंगे, spot rate point seven five seven zero. ये मत सोचना कि अरे हो गया कर लेंगे, नो, कैलकुलेटर यूज करके आंसर तक पहुंचो और तब छोड़ो। एग्जाम जब आप रिवीजन भी करो ना, पढ़ो, तो अभी तो हम लोग सिर्फ कैलकुलेटर से कर रहे हैं, पढ़ते हुए टाइम लैंग्वेज कम करना और आंसर तक पहुंच के छोड़ना। एक बार अगर मान लीजिए इसमें मिस्टेक नहीं हुई तो दोबारा रिवीजन करने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक बार मिस्टेक हो गया तो उसको मार्क कर लेना कि आपने मिस्टेक क्या किया। मैं आपको बता दूं, इस प्रीमियम डिस्काउंट या फॉरवर्ड रेट निकालने में मिस्टेक एक ही काम करते हैं, ऊपर कौन सी इंटरेस्ट रेट रखे और नीचे कौन सी इंटरेस्ट रेट रखे, तो कम से कम लिखोगे तो कंफ्यूज मिस्टेक नहीं होगा ना। बताओ ऊपर कौन सी रेट रखूं मैं, <clears throat> जल्दी बता दो, गलत हो गई ना, ऊपर डॉलर नहीं जाएगा, ऊपर पाउंड जाएगा। कहाँ है ना, ये देखो आप, हमने केस कैसे लिखा है बताइए, पाउंड पर डॉलर है ना हमारा, पाउंड पर डॉलर, एक डॉलर का रेट है ये, ये है डॉलर नहीं, हाँ
एक बार सर पॉइंट सेवन बहुत बड़ा होता है।
स्ट्रांग होता है, बड़ा नहीं होता है। स्ट्रांग का क्वांटिटी कम होता है। मिस्टेक कर रही है आप। मुझे बताइए इसको लिखो, कैसे लिखोगे? Dollar one equal to pound zero point seven five seven zero. सीधा दिमाग नहीं चलाना है, लिख के दिमाग चलाना है, क्योंकि अभी एक्सपर्ट नहीं है, मिक्स हो जाएगा। समझ में आ गया? जैसे अभी मिक्स कर रहे हैं ना कि पाउंड तो क्या स्ट्रांग है तो ज़्यादा होना चाहिए, ज़्यादा क्या होना चाहिए? स्ट्रांग का क्वांटिटी कम होता है। समझ में आ गया बात? ये रेट क्या है बताइए, सही से लिखा है कि नहीं लिखा है? क्योंकि पाउंड देखो क्वांटिटी कम होता है, इसका मतलब बेस करेंसी कौन सी है बताइए? डॉलर। तो यहाँ बेस में क्या जाओगे? मैंने बोला ना आपको आईआरपीटी में मिस्टेक अगर हम करते हैं ना तो सिर्फ एक ही चीज का, जहाँ पे नीचे लेना है बेस डॉलर का तो वहाँ ले लेते हैं पाउंड, पाउंड लेना है तो डॉलर ले लेते हैं। इसलिए मैंने बोला है कैलकुलेशन करके आंसर तक पहुँच के छोड़ो आप, बाकी कुछ है ही नहीं, रेट पे ध्यान रखना है इसमें। <clears throat> वन प्लस किसका रेट लूँ नीचे? डॉलर का। डॉलर कितना रेट चल रहा है बताओ? थ्री पॉइंट फाइव, तो point zero three five multiply by कितने दिन बाद का निकाल रहा हूँ? थ्री मंथ का। तो हमें सिर्फ थ्री मंथ का लेना है यहाँ पे। कुछ लोग बोलेंगे रेट तो परिणाम नहीं है, है परिणाम ही होता है नॉर्मली, लिख के दिया भी है और होता भी परिणाम ही है। ऊपर क्या लूँ बताइए? Point zero seven five multiply by three divided by twelve, ठीक है यहाँ तक तो बस हो गए। अब इसको कैलकुलेशन करो। अब इस कैलकुलेशन में बहुत सारे लोग मिस्टेक करेगा, ठीक है। तो जो भी होता है आप कर लेना, इसको पहले मेमोरी में डाल लेना, ये निकाल के divided by memory recall multiply by इतना, ठीक है, निकालते रहिएगा। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर टू के डी पे। हाँ जी, <laughs> ये क्वेश्चन अभी रिसेंट में डाला है इंस्टीट्यूट ने। आ, मैं कोशिश करूँगा कि इसकी सॉल्यूशन जो है ना और भी डाल के दे देता। आपके प्रिंट नोट्स तो प्रिंट हो गई है, आगे के नोट्स में सोच रहा हूँ थोड़ा सा इम्प्रूव कर देता हूँ। <clears throat> नवंबर ट्वेंटी थ्री के आरटीपी में ये क्वेश्चन डाला है, देखो क्या बोल रहा है। पहले तो ये नवंबर 2000 के यानी कि 23 ईयर पहले के माफा में हुआ करता, पहले होते थे माफा, management accounting and financial analysis करके हुआ करता था, ठीक है। फिर उसके बाद SFM हुई, अब AFM हो गई। ओके जी, the following table shows interest rate for the United State dollar and French franc, ठीक है। The spot exchange rate is 7.5 franc per dollar, complete the missing entries. अब ये मिसिंग एंट्रीज तो थ्री मंथ का इंटरेस्ट रेट दिया है 11.5% और सिक्स मंथ का इंटरेस्ट रेट है 12.5%। मैंने बोला था ना पीरियड के बदलने से इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, ज़्यादा होता है। लंबा पीरियड इंटरेस्ट रेट बढ़ा, छोटा पीरियड इंटरेस्ट रेट छोटा, नॉर्मली ये मार्केट के रूल है।
तो एनुअल ही होगा ना ये, पर एनम होगा। अब यहाँ पे ये जो कंपाउंडेड एनुअली दिया है ना, ये नवंबर 2000 के जो सजेस्टेड थे उसके अंदर इसको ध्यान रखा था, लेकिन सीएमए वाले ने वो कंपाउंडिंग का ध्यान नहीं रखा। इवन CA वालों ने भी यहाँ पे कोई कंपाउंडिंग का ध्यान नहीं रखा। मतलब ये लाइन अब क्या है हमारे लिए, इररेलेवेंट। ऐसे समझ जाओ, अगर आपको लिखना हो तो आप लिख भी सकते हो। ये जो लाइन है ना आज के डेट पे इररेलेवेंट हो जाता है। क्यों हो जाता है मैं बता दूं आपको, क्योंकि कंपाउंडिंग का इंपैक्ट तब आता है जब पीरियड एक से ज्यादा होता है। थ्री मंथ में क्या कंपाउंडिंग का इंपैक्ट आएगा बताइएगा आप मुझे। नहीं समझे बात। एक चीज बताओ, हम कहते हैं कंपाउंडेड एनुअली है, मतलब वन ईयर बाद इंटरेस्ट किस पे ऐड होगा, प्रिंसिपल पे। ये होता है ना कंपाउंडेड एनुअली का मतलब। वन ईयर के बाद इंटरेस्ट किस पे ऐड होगा बताइए, प्रिंसिपल पे। अब आप मुझे बताओ, थ्री मंथ बाद का ही अमाउंट निकाल रहा हूं तो क्या होगा, थ्री मंथ का इंटरेस्ट ऐड हो जाएगा। इंटरेस्ट प्रिंसिपल पे ऐड नहीं होगा क्योंकि वो तो एक साल बाद होता, तो, तो सिंपल हो गया ना एक तरीके से। नहीं समझे बात। कंपाउंडेड एनुअली है, कहते हैं कि इंटरेस्ट प्रिंसिपल पे कब ऐड होगी, वन ईयर के बाद। और हमने बैंक में आज पैसे डाला और थ्री मंथ बाद ही विड्रॉ कर लिए, तो कंपाउंडिंग के क्या फर्क पड़ा, कुछ भी नहीं। थ्री मंथ का इंटरेस्ट मिल जाएगा मुझे सीधा सीधा सिंपल टर्म में। सिक्स मंथ बाद मैंने पैसे विड्रॉ कर लिया, कोई बात नहीं, सिक्स मंथ का इंटरेस्ट लूंगा, घर आ जाऊंगा, कोई कंपाउंडिंग की सवाल ही नहीं पैदा होगा। नाइन मंथ बाद मैंने पैसे लेके आ गए, कोई कंपाउंडिंग की सवाल ही नहीं पैदा होगा, इंटरेस्ट लूंगा, घर आ जाऊंगा। टू ईयर बाद पैसे लेके आ रहा हूँ, अब फर्क पड़ेगा क्योंकि वन ईयर बाद जो इंटरेस्ट होगा ना किसमें ऐड हो जाएगा, प्रिंसिपल पे। तो यही चीज झमेला था यहाँ पे कि भाई जब थ्री मंथ की मिसिंग एंट्री पूछ रही हो तो कंपाउंडिंग का क्या बात है। इसीलिए सीएमए इंस्टीट्यूट ने बोला अरे कंपाउंडिंग का कोई मतलब नहीं है, इग्नोर। क्यों? क्योंकि पीरियड हमारा थ्री मंथ में कंपाउंडिंग का क्या रेलिवेंस होगा, होगा ही नहीं। बट स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन सॉल्व किया था ना, सारा कैलकुलेशन करते थे एनुअल में और फिर जाके आते थे थ्री मंथ पे, तो थोड़ा सा रास्ता घुमा देता था। समझ में आ गया बात? अब कोई कंफ्यूजन नहीं है, तीन तीन आंसर दिए एमटीपी ने, सॉरी आरटीपी ने, नवंबर 23 के आरटीपी में तीन तीन आंसर दिया इसके लिए। कहते किसी भी रास्ते से जाओ, पहले के आंसर तो जो होता था वो तो होता ही था, और उसके बाद तीन और डाल दिया, यानी कि अब टोटल हमारे पास फोर आंसर हो गए इस क्वेश्चन का। किसी भी रास्ते से जाओ सबसे आंसर मिलेंगे, मार्क्स मिलेंगे। बोलेंगे कैसे? चलो देखो, सबसे पहली बात कहते क्या निकालना है आपको बताओ। मिसिंग एंट्री मतलब ये दो वैल्यू निकालना है आपको, सही है? ये दो वैल्यू निकालना है ना मैं, तो क्या क्या है दोनों वैल्यू बताओ। एक कहता है फॉरवर्ड रेट निकाल दो, तो फॉरवर्ड रेट निकालना नहीं आता है, कैसे आता है बताओ।
सीधा थ्री मंथ का रेट यूज कर देंगे। ये देखो कैसे, अब ये दे रखा है, कुछ रेट दे रखा है यहाँ पे, देखना इतना फ्रैंक पर डॉलर, पहले रेट लिख लेना, पर dollar, dollar one equal to franc कितना है बताइए, सेवन पॉइंट जीरो फाइव। अब इसी को एडजस्टमेंट करके फॉरवर्ड रेट निकालेंगे, मल्टीप्लाई बाई क्या करूँ बताइए, वन प्लस पी I R लूंगा। अब पहले जो ओरिजिनल सॉल्यूशन थे ना, इंस्टीट्यूट में तीन महीने का रेट नहीं यूज करता था, ठीक है, अभी कोई झमेला नहीं, आराम से थ्री मंथ का रेट यूज करो। कितने दिन का बताइए, पॉइंट किसका रेट लूँ ऊपर में, मैं फ्रैंक लूंगा क्योंकि डॉलर हमारा बेस में जाएगा, क्योंकि डॉलर बेस करेंसी है, तो यहाँ लूंगा मैं डॉलर का rate one plus point one nine five है क्या, नाइनटीन पॉइंट फाइव परसेंट है ना डॉलर का रेट। अच्छा डॉलर का वो वाले है, अच्छा इलेवन पॉइंट फाइव है डॉलर का, ठीक है, इलेवन फाइव आ जाएगा ये, मल्टीप्लाई बाई कितने महीने का टाइम है, थ्री डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, और ऊपर क्या लूँ बताइए, point one nine one nine five लेना पड़ेगा ना मैं, one nine five multiply by three divided by twelve, सही है, तो बस हो गया, जो भी आ जाएगा निकाल लेंगे हम लोग, ठीक है, कोई बात नहीं, हम निकालते रहना। ये आंसर थोड़ा सा डिफर करेगा इसमें से, इसके आंसर डिफर करेगा क्योंकि इसके थोड़ा सा अलग तरीके से निकाला हुआ, छोड़ो आप उसको, कोई बात नहीं। ये आप चाहो तो यहाँ पे आंसर कट कर लेना, ठीक है, ये जो लिखा हुआ है ना, ये सारे आंसर कट करके यहाँ पे लिख लो RTP provided three different solution, तो कोई बात नहीं, सब अलग अलग आ जाएगा, ठीक है, बुक पे लिख लेना उसको। ये दो दोनों आंसर को कट कर लो, थ्री मंथ वाले पे और सिक्स मंथ वाले पे भी कट कर लो, वन ईयर में तो कोई फर्क पड़ता ही नहीं है, सिक्स मंथ वाले इन दोनों को भी कट कर दो, आप अपने हिसाब से कुछ भी निकाल लेना, इन दोनों को भी कट कर लो और लिख लेना आरटीपी रिवाइज कर देना सीधा, revise with three different solution, RTP provided three different solution, revised है ये, रिवाइज सॉल्यूशन है ये, जिसमें इग्नोर क्या किया है बताइए, कंपाउंडिंग को। कहते हैं अरे थ्री मंथ में क्या कंपाउंडिंग की झमेला लेके बैठे हो भाई, समझ में आ गया बात। तो अब मुसीबत, एक मुसीबत जो था ना वो टल गया हमारा, इसमें था थोड़ा बहुत मुसीबत, तो इसमें भी थोड़ा सा टाइम लगता था, अब कोई टाइम ही नहीं लगेगा, खत्म हो गई कहानी। अब क्या करना है, निकल गया एक। अब दूसरा क्या पूछा है बताइए, फॉरवर्ड डिस्काउंट पर फ्रैंक। भाई हमारे पास बहुत सारे रास्ते हैं, किसी भी रास्ते से चले जाओ आप।
समझ में आ गया बात? एक रास्ता तो इंस्टीट्यूट ने नया नया जनरेट किया है, क्या पता है? दो बोथ कंट्री का interest rate differential is premium discount. वाह क्या बात है, मजा आ गया। <clears throat> अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन है वो। दोनों का डिफरेंस कितना है बताइए? 8%। इंस्टीट्यूट ने आंसर दिया 8%। वाह, ऐसे ऐसे आंसर देने लग जाए ना तो दिल खुश हो जाता है। क्यों पता है? क्योंकि बच्चे कुछ भी करके आए सबको मार्क्स मिलेंगे। देखो कैसे, मैं दिखा देता हूँ एक मिनट के लिए आपको। ताज़ा है तो बहुत सारे चीज़ इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट इंप्रूव इंप्रूव भी कर रहे हैं, तो थोड़ा खुशी होती है कि चलो कम से कम अब जो होगा ना बच्चे को कन्फ्यूजन थोड़ा कम होगा। देखो ध्यान से, सब कुछ सेम है। अच्छा चलो मैं दिखाता हूँ क्वेश्चन नंबर 8 की solution. Question number eight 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 three four five six seven eight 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 eight, ये देख लो नवंबर 23 है, 8, ये राइट, यही वाला क्वेश्चन है। ये देखो 3 मंथ की हम लोग मिसिंग एंट्री निकाल रहे हैं ना अभी, हम लोग किसके लिए निकाल रहे हैं अभी? 3 मंथ का मिसिंग एंट्री निकाल रहे हैं, ठीक है। उसने कुछ आंसर दिया, कर देते गए देते गए, देखो अल्टरनेटिवली, सॉरी ये रहा अल्टरनेटिवली, एक आंसर हो गए, अल्टरनेटिवली दो आंसर हो गए, और पहले तो निकाल के दिए थे, ये देखो एक आंसर ये था पहले का, मतलब अभी ओरिजिनल आंसर एक दे दिया, ये एक ही अल्टरनेटिव से दे दिया और एक ही अल्टरनेटिव से दिया। अब बताइए क्या किया होगा इस अल्टरनेटिव के अंदर, करेगा क्या? अब एक्यूरेट ही निकालेगा ना, तो निकालेगा तो वही जो आपने फॉरवर्ड रेट यूज किया है अभी, तो स्पॉट और फॉरवर्ड को डिफरेंस से निकाल लो। तो ये देखो एक बार स्पॉट फॉरवर्ड के डिफरेंस से जा रहा होगा, ये देखो कुछ फॉरवर्ड रेट निकाला, स्पॉट रेट निकाला, छोड़ो ना आंसर देखो ना, कौन इतना जाता है चेक करने, हमें क्यों चेक करना है। 8% एक आंसर आ रहा है, अगला आंसर देखो कितना दे रहा है, 7.4%। कितना बड़ा गैप है। अभी बच्चे को अगर इतना गैप आ जाए ना सॉल्यूशन के अंदर, तो बोलेगा कि हमें तो मार्क्स ही नहीं मिलेगा। कैसे बताओ? एक आंसर 7.4% डिस्काउंट देख रहे हो आप, और एक आंसर कितना बताओ, 8%। कितने की गैप है? 1% की गैप है। कभी खुद कॉन्फिडेंस आएगा अगर दो सॉल्यूशन इंस्टीट्यूट का ना हो तो? टीचर कितना भी बोल दे मानेगा ही नहीं, क्यों करे भरोसा टीचर पे? लेकिन ऐसे बोल दे तो आप भरोसा कर सकते हैं। तो ऐसे ऐसे सॉल्यूशन से कॉन्फिडेंस जनरेट होते हैं बच्चों को। अरे अप्रोक्सीमेट भी कैलकुलेट करे तब भी मार्क्स मिलेगा। समझ में आ गया बात? और ये ताज़ा है, अभी सबसे ताज़ा है, अभी इतना ताज़ा है कि हाथ डालेंगे तो क्या हो जाएगा बताइए, हाथ जल जाएगा, क्योंकि इसके आगे इसके अलावा कुछ अभी ताज़ा है ही नहीं ना हमारे पास। नवंबर 23 के बाद कुछ आया इंस्टीट्यूट का? नहीं आया ना। इसका मतलब रिसेंट, सबसे रिसेंट आरटीपी के अंदर इस तरीके से उन्होंने मॉडिफिकेशन किया है, ठीक है। तो अब बाद में तो भूल जाओगे आप अभी जो मैंने बोला है। अगर आपके रजिस्टर पे रहे तो कितना बढ़िया होता है ना। तो एक काम करता हूँ, इस रजिस्टर पे कुछ मैं, क्योंकि ये रजिस्टर बन चुका था तब उसके बाद आरटीपी आई थी, तो इसमें नहीं होगा इनकॉर्पोरेट ये, तो मैं यहाँ पे इनकॉर्पोरेट कर दे रहा हूँ। कितने नंबर क्वेश्चन है बताइए? ये है ना क्वेश्चन नंबर 2 का डी।
अच्छा फॉरवर्ड रेट तो शायद हमने निकाल दिया है ना, फॉरवर्ड रेट तो फिर ठीक है, इसमें तो कोई इशू ही नहीं। हाँ ये तो ठीक है, ये तो बिल्कुल सही है। पहले कितना हुआ करता था देखो, 7.17 होता था इंस्टीट्यूट का, लेकिन हमने कितना निकाल के दिया है 7.19, मतलब ठीक है, ये इसमें तो कोई इशू नहीं है। इंस्टीट्यूट ने भी ये निकाला होगा। देखो चलो आरटीपी में ताज़ा वाले पे चलते हैं। फॉरवर्ड रेट हमने कितना निकाला है बताओ, 7.19। देखो अब इंस्टीट्यूट का मैच हो गई। अब ये, ये सॉल्यूशन, मेरा जो सॉल्यूशन आपको रजिस्टर पे दिख रहा है, ये जुलाई में बनी हुई ये नोट्स है, ये समझ में आ गया, नवंबर में आई थी आरटीपी, बट मैं फिर भी क्या करता था, अरे चलो जो कंफर्टेबल है उसके हिसाब से चलो, तो मैं 7.19 दिया करते थे। बच्चे के सर आंसर नहीं मैच हुई, अरे छोड़ो ना आंसर को, अब बताओ अब तो आंसर मैच हो गई, ठीक है। अच्छा एक दूस इसमें तो यही आएगा, इसमें तो दूसरा के कोई मतलब नहीं। हाँ यहाँ पे है ना, क्या बात है, हाँ ठीक है कोई बात नहीं। यहाँ पे एनुअल के हिसाब से पहले दिया करता था, पहले कहते थे एनुअल है ना, तो एनुअल के हिसाब से दे दिया इंस्टीट्यूट ने, सीधा ये 6.69 दिया करते थे। और दूसरा मैंने बोला कि पीरियोडिक के हिसाब से दोगे तो भी आ जाएगा ये। In above two alternatives answers are different because of the compounding effect. Alternative one compounding NSR recommendation, prefer alternative one. This question asked in MTP also. In that suggested ICAI provided solution with three different. हाँ, ये कब ऐड कर दिया मैंने, नोट्स तो पहले बनी थी। अच्छा नोट्स बनी पहले थी, प्रिंट बाद में गई थी, तो जैसे आया तो मैंने नोट्स अपडेट कर दिया था। ओके ओके ठीक है ठीक है, ये कर दिया इनकॉर्पोरेट हमने, ठीक है। कि आरटीपी में एमटीपी लिखा हुआ है, आरटीपी में था नहीं ये तो, अच्छा गड़बड़ लिखा हुआ है, ये आरटीपी नहीं है, क्या है बताइए, एमटीपी नहीं है, ये क्या है बताइए, आरटीपी। हाँ ठीक है, नोट्स बन गई थी लेकिन क्लास वगैरह हो गया था, वो बाद में जब नोट्स प्रिंट करके भेजने लगे ना तो दिमाग में आया था कि अच्छा ये है, तो उसको मैंने बदल दिया था, ठीक है। तो ठीक है बस हो गया, और क्या करना है, कितना आ रहा है बताइए, आप सीधा कर लो ऐसे, ये वाले आपको ये दिमाग में आएगा ना, पहले 3 मंथ का निकालेंगे इंटरेस्ट रेट को डिफरेंशियल को यूज करके और उसमें multiply by 12 divide by 3 कर लेंगे, कितना परसेंट आ गया बताइए, 7.63। देखते हैं इंस्टीट्यूट का 7.63 कोई भी आंसर है कि नहीं है। 7.63 पहला आंसर दे दिया, दूसरा आंसर दे दिया, 7.63 नहीं निकाला, कहीं भी नहीं निकाला 7.63, क्यों? ये, ये किससे निकाला है, 1 ईयर फॉरवर्ड रेट से निकालेगा तो 7.04 जाएगा। ये फॉरवर्ड रेट आया था क्या, चेक करना, हमने निकाला था अभी, इसका रेट कितना आया था, सेवन पॉइंट जीरो फाइव था ना, तो क्या कर रहा है ये? अच्छा फ्रैंक का रेट कन्वर्ट कर रहा है, वाओ, ये वन फ्रैंक का रेट निकाल रहा है ये। ऐसे हम लोग बार बार नहीं कन्वर्ट करते थे कि रूपी का डिस्काउंट चाहिए तो रूपी का रेट निकाल लो, तो यहाँ किसका डिस्काउंट है बताइए? फ्रैंक का। तो कह रहे पहले रुको, पहले एक फ्रैंक का रेट निकालने दो, तो एक फ्रैंक का रेट निकालने जाओगे तो क्या होगा, फ्रैक्शन जाएगा ना फिर उधर, one divided by seven point zero five करोगे, फिर उसको यूज करके फिर फॉरवर्ड रेट निकालोगे, फिर उससे जाओगे, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। मैं तो कह रहा हूँ इस सॉल्यूशन को प्रीफर ही कर लो। इसको जो है ना, ये पहले ये ओरिजिनल सॉल्यूशन था पहले के सजेस्टेड में, स्टार्टिंग की जो सजेस्टेड था ना उसमें ये सॉल्यूशन थी। और मैं कहता हूँ कुछ मत करो, आप आराम से ये वाला करके चले आओ, ठीक है। यहाँ पे एक अल्टरनेटिव थ्री ऐड कर लेना, एक अल्टरनेटिव थ्री ऐड करना। यहाँ पे अल्टरनेटिव थ्री क्या है बताइए, बताओ जल्दी से। इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल सीधा, यानी कि डिस्काउंट ऑन फ्रैंक निकालना है ना हमें, डिस्काउंट ऑन फ्रैंक जो हो जाएगा ना सीधा आ जाएगा interest rate differential, interest rate differential जो कि कितना आ जाएगा बताओ, 19.5 है ना, नाइनटीन पॉइंट फाइव परसेंट माइनस कितना है 11.5 परसेंट, कितना आ गया बताइए, 8%। ये है आपका ताज़ा सॉल्यूशन आरटीपी नवंबर तेईस के मुताबिक। अब कुछ सीएमए के स्टूडेंट के दिमाग में आएगा कि हमारे इंस्टीट्यूट ने क्या करा है, सब ऐसे यही वाले किया है, ये वाले जो किया हुआ है ना, ये six seven point six three ऐसे निकाला हुआ है। ये जो प्रेफरेंस बोला हो ना, इसको कट कर दो, किसी को प्रेफर करने की जरूरत नहीं, जो दिमाग में आ जाए वो कर लो आप, ठीक है। ये लिखा है ना प्रीफर, इसको कट कर लो, कोई बात नहीं, चलता रहेगा। कुछ भी दिमाग में जो दिमाग में आए वो कर लो आप, क्यों प्रेफरेंस, जो आता है दिमाग में वो कर लो आप, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं किसके लिए बताओ, सिक्स मंथ के लिए। तो सिक्स मंथ का भी तो वही होगा ना, फिर कैसे करोगे बताओ। अब याद रखना, अब इसमें वो दे रखा है डिफरेंस, तो अब अगर आप इंटरेस्ट रेट डिफरेंशियल से अगर जाओगे तो फिर तो मुझे बताओ फ्रैंक डिस्काउंट पे है, तो फ्रैंक का इंटरेस्ट रेट क्या होगा बताइए, ज़्यादा कितना से ज़्यादा होगा, सिक्स पॉइंट थ्री परसेंट से, तो ये है four point twelve point two five, twelve point two five plus कर दो, कितना बताओ, सिक्स पॉइंट थ्री, यानी कि इसका मतलब एटीन पॉइंट फाइव फाइव आ जाएगा एक मेथड से। कौन सी मेथड, वो आसान वाले मेथड से एटीन पॉइंट, वो सबसे बढ़िया होता है। मैं तो कहता हूँ इंस्टीट्यूट ने इस मेथड को हर जगह प्रीफर करने लग जाए, कितना मजा आ जाएगा। सीधा रेट का डिफरेंस लो, वही प्रीमियम डिस्काउंट। देखते हैं।
हाँ तो कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे हम, कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे और यूज करेंगे अप्रॉक्सीमेट, उसमें क्या जाता है। देखते हैं इसमें सेकंड मेथड दिया है क्या, इसमें चेक करता है एक minute. R be the franc rate alternatively, एक दिया 18.27, अच्छा ऑल्टरनेटिवली दे रहा है ये आपको 19.17। तो भाई यहाँ पे क्यों नहीं यूज किया वो वाले है अप्रॉक्सीमेट, यहाँ भी कर लेते कितना मजा आता ना। यहाँ पे तीन अल्टरनेटिव नहीं दिया, यहाँ कितना दिया सिर्फ दो ही, चलो कोई बात नहीं, एक अल्टरनेटिव से आंसर आ जाएगा। लेकिन हम इसको तो बहुत ही अवॉइड ही करने की कोशिश करेंगे, ये अप्रॉक्सीमेट वाले जो है जो, यानी कि ये जो हमने लिख के तो दिया है कौन सी वाले, ये वाले, लेकिन इसको कोशिश क्या करेंगे हम लोग अवॉइड ही करके चले। ये वाले जो थर्ड अल्टरनेटिव है ना, इसको मत लेके जाना आप, क्योंकि हो सकता है इस आरटीपी में तो डाल दिया और हो सकता है ऐसा स्टेटमेंट ना दे, समझ में आ गया बात, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अप्रॉक्सीमेट है ना, तो इसको हम प्रीफर नहीं करते। सबसे बेस्ट है कौन सी वाले 7.63। और अगर आपको लगता है नहीं एनुअल सीधा ले लो, क्योंकि एनुअल निकालना है, एनुअल रेट का डिफरेंस लेकर निकाल ले तभी चल जाएगा, ठीक है, ओके। तो ये बात बन गई। हमने क्या किया यहाँ पे प्रीमियम डिस्काउंट दे रखा है, ठीक है, 6 मंथ का फॉरवर्ड रेट निकालने को बोला था, वो भी हमारा निकल के आ जाएगा, क्योंकि उसका प्रीमियम डिस्काउंट दे रखा है ना। ये 1 कहाँ से आ गया? हम्म, अच्छा इधर के माइनस इधर प्लस वन कर दिए, ठीक है, निकाल लिया। कितना आ गया बताइए? 19.8%। कुछ और भी रेट देना सकते हो, दे सकते हो, ठीक है। मुझे लगता है इसमें कुछ ज़्यादा है। अब ये एक साल वाले में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अच्छा ये मान लीजिए अगर ये नहीं निकालते तो कैसे निकालते आप लोग बताओ? निकालते ना, प्रीमियम दे रखा है तो दोनों कंट्री का इंटरेस्ट रेट का जो प्रोपोर्शन होता है उससे हम लोग ये निकालते हैं, तो प्रोपोर्शन को यूज करके एक मिसिंग, एक मिसिंग वैल्यू नहीं आ जाएगा। ये देखो एक चीज़ ध्यान रखना, जब भी अगर आप प्रोपोर्शन यूज करते हो ना तो डेसिमल में आता है ये आपका, तो पॉइंट जीरो सिक्स थ्री ये क्या है बताइए, डिस्काउंट। किसका डिस्काउंट है ये? फ्रैंक का। तो फ्रैंक का डिस्काउंट है तो फ्रैंक वाले रेट आता है बेस में, समझ में आ गया। तो वन प्लस वन प्लस क्या करें अब, एनुअल लेना चाहो कोई बात नहीं, पहले का ओरिजिनल क्वेश्चन में तो एनुअल ही था, क्योंकि ये एनुअल है, सीधा एनुअल रेट ले लो, समझ में आ गया बात। तो हमने बोला कि ठीक है आप मुझे बताइए एनुअल रेट लेना चाहोगे तो हमने अज्यूम कर लिया कि फ्रैंक का रेट कितना है बताइए, एफ नहीं मालूम क्योंकि फ्रैंक का रेट ही तो निकालना है आपको। और ऊपर में कौन जाएगा बताइए, वन प्लस डॉलर का रेट, डॉलर कितना है बताइए, point one two two five.
ठीक है, अब ये हो गया आपका रेट, और इसको में से माइनस क्या करेंगे बताइए, वन। अब निकाल लो, एफ आपका निकल के आ जाएगा। अब क्या होता है, अब ये जो हम एनुअल रेट यूज कर रहे हैं ना, तो आरटीपी में एनुअल रेट यूज नहीं किया उसने, तीन मेथड से सॉल्यूशन तो दिया है, लेकिन जैसे हमने अभी सीधा एनुअल रेट ले लिया ना, उसको यूज नहीं किया है, तो अभी भी बच्चे को कंफ्यूजन रहता है, क्या पता है मार्क्स मिलेगा नहीं मिलेगा। अरे भाई तीन मेथड दे रखा है, ये हमारा चौथा मेथड है, कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने एनुअल रेट यूज नहीं करा है ना उधर, उसने तीन महीने का रेट यूज करके गया हुआ है। हाँ तो ठीक है, थ्री मंथ का यूज, सॉरी थ्री मंथ नहीं, सिक्स मंथ, सिक्स मंथ का रेट यूज करके यहाँ पे सिक्स मंथ रेट यूज करें, यहाँ पे भी सिक्स मंथ रेट हो जाएगा। तो फिर यहाँ पे भी आपको क्या जाएगा बताइए, ये अगर सिक्स मंथ लोगे, ये सिक्स मंथ लोगे, तो फिर मल्टीप्लाई में क्या करना पड़ेगा आपको, ट्वेल्व बाई सिक्स जाएगा ना, तब जाके वो मैच होगी ना, क्योंकि ये तो एनुअल है और ये सिक्स मंथ का होगा ना आपका। तो ये इसमें फिर किससे मल्टीप्लाई करना होता, ट्वेल्व डिवाइड बाई सिक्स से, तब जाके ये बनेगा ना आपका। तो बात तो एक ही बनेगा, थोड़ा बहुत राउंडिंग आपका डिफरेंस जाता है, कोई इशू नहीं है। जैसे हमने कितना परसेंट निकाला है यहाँ पे, हमने निकाला है नाइनटीन पॉइंट एट परसेंट। अब देखो इंस्टीट्यूट ने थोड़ा सा अलग किया होगा, नाइनटीन पॉइंट यहाँ पे वन सेवन एक मेथड से निकाला है, ठीक है, दूसरा मेथड से नाइनटीन पॉइंट टू सेवन निकाला है, सॉरी एटीन पॉइंट टू सेवन, इतना ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं जाना चाहिए था। एटीन पॉइंट टू सेवन हमने कितना निकाला, नाइनटीन पॉइंट एट जीरो। अच्छा इसे निकालना है एक मिनट के लिए, ये रेट आपका आ चुका है ना फॉरवर्ड रेट। अच्छा फॉरवर्ड रेट हमारा कितना आ गया बताइए, सेवन पॉइंट थ्री। तो डॉलर का रेट है ना, और फ्रैंक पे निकालना है, तो स्पॉट माइनस फॉरवर्ड, स्पॉट कितना है बताना, देखो ना उधर क्वेश्चन में देखो ना फटाफट, spot minus forward divided by forward multiply by hundred, देखना स्पॉट रेट कितना है, ये आ जाएगा सिक्स मंथ का, क्योंकि ये सिक्स मंथ का रेट निकाला ना हमने। अच्छा सॉरी एक मिनट एक मिनट, ये तो हमने निकालने के बाद निकाला है ना, पहले रेट आ गई है, पहले रेट आया है कौन सी वाले नाइनटीन पॉइंट एट, तब जाके निकला है ना, तो, तो वही आएगा ना आपका। चलो करते रहना, कैसे भी करो आप, एनुअल रेट यूज कर ले, यहाँ पे इसने यूज करा होगा कितना परसेंट का रेट, हाँ सिक्स मंथ का रेट यूज किया है ना, ना सिक्स मंथ का रेट यूज किया है, ठीक है। तो सिक्स मंथ का यूज करेंगे तब जाएगा शायद एटीन पॉइंट टू सेवन, लेकिन फिर भी इतना बड़ा गैप तो नहीं जाना चाहिए, इतना बड़ा गैप क्यों जा रहा है?
एक काम करो, रुको मेरे को सेमी एनुअल निकालने दो, कहीं ऐसा तो नहीं कुछ मिस्टेक है उसके अंदर भी, इतना बड़ा गैप नहीं जाता है, कोई बात नहीं निकाल लेते हैं, कौन सी बड़ी बात है। क्वेश्चन नंबर टू डी का सिक्स मंथ वाले मिसिंग वैल्यू निकाल रहे हैं हम लोग, और हम लोग पीरियोडिक रेट निकाल के चल रहे हैं, ठीक है। आ, अब इसमें क्या कर रहे हैं बताइए, एनुअल रेट दे रखा है उसने minus zero point zero six three is equal to, हम लोग निकाल रहे हैं प्रीमियम डिस्काउंट, तो रेट चल रहेगा, फ्रैंक है तो नीचे जाएगा फ्रैंक, तो वन प्लस फ्रैंक का रेट ऊपर जाएगा वन प्लस, मैं पीरियोडिक ले लेता हूँ कोई बात नहीं, तो पीरियोडिक अगर ले लूँ तो ये बन जाएगा हमारा, आ, मेरे पास बुक ही नहीं है, मैं बुक मंगवाया ही नहीं, ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव ना, okay twelve point two five, twelve point two five कितने दिन का लेना पड़ेगा, सिक्स मंथ का, तो पॉइंट फाइव जीरो मैंने कर दिया। तो ये जो प्रीमियम डिस्काउंट आया है ना, इसको माइनस वन करके कितने दिन का है ये, सिक्स मंथ का। तो इसका मतलब इसको जब हम लोग अगर ट्वेल्व डिवाइडेड, रुको रुको अभी मत करो, ट्वेल्व डिवाइडेड सिक्स करता तब क्या बनता है, एनुअल के इक्वल, तो क्यों ना मैं इधर कर दूँ हाफ, एक ही बात हो गई ना, तो मैं इधर ही हाफ कर दूंगा ना, क्यों जाऊंगा इधर करने इतना, तो ये हो जाएगा मल्टीप्लाई बाई कितना बताइए, पॉइंट फाइव जीरो, तो इक्वल हो गया अब सही है। अब सिक्स मंथ का रेट यूज करके किया हमने अभी, ठीक है यहाँ तक, ओके। कितना आ रहा है बताइए, six point three divided by two, three point one five यानी कि पॉइंट जीरो थ्री फाइव, एक minute, point minus point zero three one five is equal to, ये कितना आ रहा है बताइए, point one two two five multiply by point five plus one, ये आ रहा होगा one point zero six one two five divided by one plus frank का रेट सिक्स मंथ का जाएगा, याद रखना आप, और माइनस हो गया वन, तो क्यों ना हम इधर ही प्लस कर दे, तो ये हो जाएगा प्लस वन, इतना बन जाएगा, है ना। तो इसमें से बन जाएगा हमारा one minus point zero three one five, ये कितना बन रहा है बताइए, point nine six eight five is equal to one point zero six one two five divided by one plus frank का रेट। तो मुझे बताओ वन प्लस फ्रैंक का रेट कितना बनेगा, इतना divided equal to multiply by one point zero six one two five, कितना आ रहा है बताइए, यार है one point zero nine five seven है ना। इसका मतलब फ्रैंक का रेट अगर निकाले तो one point zero nine five seven minus one कितना आ गया, पॉइंट जीरो नाइन फाइव सेवन, और ये तो सिक्स मंथ का है, तो एनुअल रेट क्या बनेगा बताइए, एनुअल रेट बनेगा point zero nine five seven, नहीं फाइव एट होता वो, फाइव एट।
Multiply by twelve divided by six, तो मल्टीप्लाई बाई टू, ये बन जाएगा आपका nineteen point one five percent. ये नहीं आ सकता है किसी भी केस में, मैं बोल रहा हूँ ना इतने बड़ा गैप नहीं जाएगा, ये कैलकुलेशन में मिस्टेक है इनका कहीं पे कुछ, एटीन पॉइंट इतना नहीं जाएगा, ठीक है, एटीन पॉइंट टू सेवन नहीं जा सकता। जब हमने पीरियोडिक रेट लिया है तब भी कितना जा रहा है ये नाइनटीन पॉइंट वन फाइव जा रहा है। जब हमने वो रेट लिया है कितना आया है बताइए, नाइनटीन पॉइंट एट जीरो था, अभी कितना आ रहा है, पहले हमने नाइनटीन पॉइंट एट निकाला था और अभी के कैलकुलेशन कह रहा है हमारा नाइनटीन पॉइंट वन फाइव होना चाहिए, ठीक है। इधर देखो कितना था, ये नहीं हो सकता, हाँ यहाँ पे ठीक है, यहाँ नाइनटीन पॉइंट वन सेवन है और हमने कितना निकाला है नाइनटीन पॉइंट वन फाइव, ये ठीक है, यानी कि पीरियोडिक रेट से ये वाले रेट आएगा, ठीक है। तो कुछ भी निकाल के तो सब चलेगा आपका। ये कैसे किया है पता नहीं, कौन सी पागलपंती कर रखा है, इतना बड़ा रेट के गैप कैसे जाएगा, क्या करा है स्पेस ने। आईआरबीटी थियरी कहता है सेवन पॉइंट जीरो फाइव क्या है बताइए, स्पॉट रेट किसका रेट था वो, डॉलर का, डॉलर का पर डॉलर था ना, तो बेस में क्या जाना चाहिए, डॉलर।
फ्रैंक पर डॉलर
डॉलर का रेट कितना दे रखा है, डॉलर का रेट है ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव, तो बेस में जाना चाहिए ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव, हाँ ठीक है ले रखा है इसने। One plus P I R of, तो वन प्लस पी I R आ गए, one plus P I R of franc is equal to franc two point seven five पर डॉलर, ये कहाँ से आया, सेवन पॉइंट टू फाइव कहाँ से लाया उसने, ये तो दिया ही नहीं है फॉरवर्ड रेट, कहाँ से लिया सेवन पॉइंट टू फाइव। अच्छा पहले इसको अप्लाई करके ये निकाल लिया क्या,
फॉरवर्ड डिस्काउंट
सेवन पॉइंट टू फाइव पहले निकाला होगा किससे,
तो वो तो पर फ्रैंक पर सेंट लिखा हुआ है ना।
फ्रैंक पर डॉलर ही तो है सेवन पॉइंट टू फाइव, ये फॉरवर्ड रेट होगा ये स्पॉट रेट होगा, यानी किसने पहले ये रेट निकाला है, फॉरवर्ड फ्रैंक पर डॉलर, यहाँ निकाला है सेवन पॉइंट टू एट और यूज क्या किया यहाँ पे सर, कहाँ अकॉर्डिंगली फॉरवर्ड रेट, अच्छा इसमें भी दो दो मेथड कर रखा है, हाथ है भाई, इसमें भी अलग कर रखा है कि एक ये भी रेट निकाल सकते हैं कोई, और कोई चाहे तो छः महीने का रेट ये भी निकाल सकता है, तो यहाँ पे डालने की वजह से क्या है, अच्छा उसने कैसे निकाला है कि इतना है और इतना ले लिया छः महीने के लिए और स्पॉट रेट ले, अच्छा वो कन्वर्जन करा हुआ है ना, राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस है ये, वो कन्वर्जन करा है किधर की तरफ, उल्टा करा है, वन डिवाइडेड बाई वो वाले रेट लिया है।
ये डॉट
तो भाई जब आपने एक फ्रैंक का रेट लिए हो यहाँ पे, तो यहाँ पे भी एक फ्रैंक का रेट ले लेते, फिर एक डॉलर क्यों ले रहे हो, इसीलिए सब गड़बड़ हो रहा है। ये एक बार रेट क्या यूज कर रहा है बताओ यहाँ पे, एक फ्रैंक का रेट, अगले बार क्या कर रहे हैं बताइए, एक डॉलर का ले रहे, और जब ये एक डॉलर का लेगा one divided by one point sorry one divided by seven point zero five करेगा तो देखो बारह डिजिट जा रही है, और बारह डिजिट में जाने के बाद यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, राउंडिंग ऑफ कर रहे हो थ्री डिजिट में। कितना बड़ा मिस वो हो रहा है राउंडिंग ऑफ, उस राउंडिंग ऑफ की वजह से इतना बड़ा गैप जाके सीधा eighteen point two eight two eight eighteen point two seven जा रहा है। भाई ये करेगा कौन, कौन सी नालायक होगा जो इतने सारे पहले एक को दूसरे में कन्वर्ट करेगा, फिर ये रेट निकालेगा वो रेट निकालेगा, बताओ। हाँ लेकिन ये कहना चाह रहा है कि किसी ने अगर कर लिया तो उसको भी मार्क्स मिलेंगे। समझ में आ गई बात? ओके जी, कहाँ पहुँचे हम लोग? अच्छा टाइम का तो पता ही नहीं चला, हद है भाई। ठीक है फिर तो ठीक है, आईआरपीटी तो खत्म हो गए ना, बचा है कुछ इसमें अब? नहीं, ये खत्म हो गए। हाँ बाकी जो है ना आप एक होमवर्क करना, इसको भी मत टच करना। अच्छा इसमें है नहीं वो, ठीक है कर सकते हो। बाकी जो वन पॉइंट ये सब जो है ना आसान, ये तो स्टार्ट होने से पहले ही खत्म हो जाता है। आज हमारा फोर्थ फिफ्थ लेक्चर हो गए ना, पाँच हो गए ना आज। मेरा प्लान था कि दस में ख़त्म करने का, मतलब नहीं होगा दस में ख़त्म। हम्म ग्यारह बारह में चला। नहीं फॉरेक्स तो है ही ऐसा ही, इसीलिए थोड़ा तसल्ली से करे। मुझे लग रहा है कि चलो एक दो एक्स्ट्रा भी लग जाएगा तो कोई बात नहीं। अच्छा आज पाँच में आ गए, नहीं ठीक है कोई नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। ठीक है जी।